Narration comes from the word narrate. What is narration? Narration noun है, narration word निकल के आया है नरेट करना। नरेट करना मतलब बताना अपनी बात को। नरेट का मतलब होता है to tell, to tell. Narration, narration has been coined from the word narrate. Narrate का मतलब होता है बताना, narration वर्ड, ठीक है, इसका मतलब है बताना। और हम चीज़ों को दो तरीके से बताते हैं, या तो चीज़ों को direct speech में बताते हैं या चीज़ों को indirect speech में बताते हैं। बताने का, बातों को बताने का दो तरीका होता है, एक होता है direct speech और एक होता है indirect speech. और direct speech हमेशा इन्वर्टेड कॉमास में होता है, इसको बोलते हैं ओपन इन्वर्टेड कॉमास और इसको बोलते हैं क्लोज इन्वर्टेड कॉमास। तो direct speech is always in inverted commas, और जब इन्वर्टेड कॉमास हट गया तो उसको indirect speech बोलते हैं। अब इसका मीनिंग बता रही हूँ, indirect speech जो होता है ना वो इन्वर्टेड कॉमास में नहीं होता। सबसे बड़ी पहचान यही है। थोड़ा एक्टिव पैसिव में तो मुश्किल भी होता है पता लगाना कौन सा सेंटेंस एक्टिव है कौन सा पैसिव है, बट direct इनडायरेक्ट में तो बहुत ईजी है। या तो वाक्य को direct से इनडायरेक्ट बनाना है या इनडायरेक्ट से direct बनाना है। अगर इन्वर्टेड कॉमास में है इसका मतलब है कि वो direct है, उसका इनडायरेक्ट बनाना है। अगर बगैर इन्वर्टेड कॉमास में क्वेश्चन आया है इसका मतलब है वो इनडायरेक्ट है, आपको उसका direct बनाना है। तो इनडायरेक्ट, इनडायरेक्टेड स्पीच ना नॉट इन इन्वर्टेड कॉमास, ये कभी भी इन्वर्टेड कॉमास में नहीं होता है, but direct speech inverted commas में होता है। अब ये तो एक छोटा सा मैंने आपको डिफरेंस बता दिया, बट एग्जैक्टली direct और इनडायरेक्ट होता क्या है, ठीक है, direct और इनडायरेक्ट एग्जैक्टली क्या होता है वो हम करेंगे। ओके, हाँ, क्या डिफरेंस है भाई देख लेना है। जैसे मैंने कहा, जैसे मैंने, आ, मैंने डायरेक्टली कोई आपसे बात कही, जैसे मैंने लिखा, आ, ही, ऐसा लिखा, ही सेड, ही सेड, ही ने कहा आई एम बिजी, तो ये direct speech में है ना, ठीक है। He said I am busy, ही ने डायरेक्टली अपने मुंह से खुद बोला कि मैं बिजी हूँ, ही ने कहा कि मैं बिजी हूँ, तो ही डायरेक्टली अपनी बातों को बोल रहा है और ये इन्वर्टेड कॉमास में भी है, इसका मतलब है कि ये direct speech में है, ठीक है। अब मैं, जैसे मैंने बोला, सपोज मैंने बोला कल मैं क्लास नहीं लूँगी, तो ये मैं डायरेक्टली बोल रही हूँ और मेरी बातों को, को कोई दूसरे शब्दों में बोल रहा है। जैसे आप, आप स्टूडेंट में से कोई एक बोल रहा है कि मैम ने कहा है ना कि कल वो क्लास नहीं लेंगी, तो वो तो इनडायरेक्ट हो गया। तो इनडायरेक्ट मतलब किसी स्पीकर के बातों को अपने शब्दों में बोलना। जब स्पीकर डायरेक्टली बोल रहा है तो वो direct speech में है, और स्पीकर की बातों को आप अपने शब्दों में बोल रहे हो तो वो indirect speech है। He said that he was busy. <coughs> <coughs> यहाँ ही ने कहा कि मैं बिजी हूँ, ठीक है, और यहाँ पे ही ने कहा था कि वो बिजी है, मतलब मैं ही की बातों को अपने शब्दों में बोल रही हूँ। तो ये हो गया आपका Indirect speech, ठीक है, Indirect speech हो गया। This is the basic difference between direct and indirect. When we quote the actual words of the speaker, that is in direct speech. When we quote the actual words of the speaker in our own words, जब हम वक्ता की बातों को, स्पीकर की बातों को अपने शब्दों में बोल रहे हैं, इसका मतलब है कि वो अपने शब्दों में बोल रहे हैं, इनडायरेक्ट है, ठीक है। और सिंपल सा चीज़ है ना, Direct speech इन्वर्टेड कॉमर्स में होता है और Indirect speech कभी भी इन्वर्टेड कॉमर्स में नहीं होता, ये बगैर इन्वर्टेड कॉमर्स होता है, ठीक है, बगैर इन्वर्टर्स। तो ये तो आपको पहले से भी पता है, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। narration वर्ड कहाँ से निकल के आया है? narration वर्ड का मतलब होता है नरेट करना। नरेट करना मतलब बताना, कहना। और हम अपनी बातों को ना दो तरीके से कहते हैं, टू वेज में अपनी बातों को कहते हैं। वही चीज़ मैंने एक लिखा, एक Direct speech में बोलते हैं अपनी बातों को और एक Indirect speech में। When we quote the actual words, वक्ता ने बात करते समय जिन जिन शब्दों का यूज किया एक्चुअल, तो वो हो गया हमारा Direct speech, और Direct speech इन्वर्टेड कॉमास में होता है। और जब हम किसी व्यक्ति की बातों को अपने शब्दों में बोल रहे हैं तो वो Indirect speech हो गया, ठीक है। और Indirect speech कभी भी इन्वर्टेड कॉमास में नहीं होता, बगैर इन्वर्टेड कॉमास होता है। अब जितने भी ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है ना, आप लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है कि आप लोग सब चीज़ ही को लिखते रहते हो, इसको लिखने की क्या ज़रूरत है, सिंपल सा पेन ड्राइव। ये थोड़ी ऐसा क्वेश्चन आएगा कि Direct speech क्या होता है, इनडायरेक्ट क्या होता है, पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, सब छापना शुरू कर दो। ये सब लिखने की क्या ज़रूरत है? ओके, छापना ये सब, ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने दिमाग में कुछ फिट, फिट करो ना। Direct speech इन्वर्टेड कॉमास में, Indirect speech बगैर इन्वर्टेड कॉमास है। Direct speech मतलब डायरेक्टली वक्ता बोल रहा है और ये वक्ता की बातों को आप अपने शब्दों में बोल रहे हो, इनडायरेक्ट है, ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। हम्म। आप देखते हो कि जितने भी हमारे नॉवेल्स वगैरह होते हैं ना, खास करके नॉवेल्स वगैरह, उपन्यास और ड्रामा में क्या होता है, ड्रामा में ना दो लोगों, ड्रामा में दो लोगों के बीच का डायलॉग होता है, तो जनरली हमारा ड्रामास Direct speech में होता है, Direct speech में होता है ड्रामास वगैरह। ओके, दो लोगों के बीच का वार्तालाप हो रहा है। और जितने भी हमारे नॉवेल्स वगैरह है जिसमें घटना हो चुकी है, हम कुछ report कर रहे हैं, तो वो Indirect speech में। खास करके न्यूज़पेपर में भी आप देखोगे, न्यूज़पेपर में भी जितने सेंटेंसेस दिए रहते हैं वो सब इनडायरेक्ट में ही हो गया। वो घटना हो चुकी है, ठीक है, वो घटना हो चुकी है और आप उसका रिपोर्टिंग कर रहे हो अपने शब्दों में, अपने शब्दों में। और कभी-कभी क्या होता है, हम्म, कभी कभी क्या आ, होता है कि कभी कभी न्यूज़पेपर में भी, जैसे मोदी जी या किसी लीडर ने कोई स्पीच दिया, किसी लीडर ने कोई स्पीच दिया और और वो कुछ कुछ वर्ड्स है ना उसको इन्वर्टेड कॉमास में डाल देते हैं, ठीक है। तो लीडर ने स्पीच देते समय डायरेक्टली वही वर्ड का, ठीक उसी शब्द का यूज़ किया था अपने भाषण में। तो कभी कभी कुछ वर्ड्स को डायरेक्टली उन्हीं के वर्ड्स होते हैं वो इन्वर्टेड कॉमास में डाल देते हैं। अदरवाइज नॉवेल्स और न्यूज़पेपर सारे रिपोर्टेड स्पीच में होते हैं। <coughs> ओके, चलो अब तो यहाँ तक सबको क्लियर है। अब मैंने आपको क्या बताया, एक्टिव्स। चलो लास्ट क्लास जब मैंने आपको पढ़ाया था, एक्टिव से पैसिव बनाते समय, एक्टिव से पैसिव बनाते समय, एक्टिव पैसिव कन्वर्जन में, एक्टिव पैसिव से बना, एक्टिव से पैसिव बनाते समय हमने टेंस में चेंज नहीं किया, no change of tense. Active अगर प्रेजेंट में था तो पैसिव भी प्रेजेंट, अगर एक्टिव पास्ट में था तो पैसिव भी पास्ट। एक्टिव पैसिव में कोई टेंस नहीं बदलता है, ठीक है, टेंस वगैरह नहीं बदलता है, ओके। लेकिन direct ना इनडायरेक्ट में narration में टेंस बदलता है, कभी कभी नहीं भी बदलता है, कभी कभी बदलता भी है। दो तीन दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है कि एक्टिव से पैसिव बनाते समय ना टेंस नहीं बदलेगा, और एक्टिव से पैसिव बनाते समय इन्वर्जन होता है। बता रही हूँ इन्वर्जन होता है। क्यों होता है? क्योंकि अगर एक्टिव में क्वेश्चन मार्क है, एक्टिव में क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क पैसिव बनाते समय क्वेश्चन मार्क हटता नहीं है, पैसिव में भी क्वेश्चन मार्क रहेगा, और जहां क्वेश्चन मार्क रहेगा वहां इन्वर्जन होगा, वहां इन्वर्जन होगा। लेकिन narration जब हम बनाते हैं ना, <coughs> direct indirect करते हैं, जब हम direct indirect करते हैं ना तो वहां पे इन्वर्जन क्यों नहीं मतलब नहीं होता है। अब मुझे बताओ कि क्यों नहीं होता है, क्यों नहीं होता है बताओ। अभी मैं टेंस की बात बाद में करूं। अब एक्टिव एक्टिव से पैसिव बनाते समय तो इन्वर्जन होता है। इन्वर्जन मतलब सब्जेक्ट से पहले वर्ब का आना, लेकिन इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क हटता ही नहीं है। बट direct से इनडायरेक्ट बनाने में ना, अगर direct में क्वेश्चन मार्क है तो उसका इनडायरेक्ट बनाते समय ना क्वेश्चन मार्क क्या में बदल जाएगा, फुल स्टॉप में। और जब ये फुल स्टॉप में बदल जाएगा तो इन्वर्जन नहीं होता, नहीं होता है। तो ये चीज़ याद रखना है। एक्टिव पैसिव में ना इंटरोगेटिव में इन्वर्जन होता है, बट direct अगर direct वाला क्वेश्चन में इन्वर्जन हो रहा है तो इनडायरेक्ट करते समय क्वेश्चन मार्क मत डालना, मत डालना, ठीक है। आपको ये थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा कि आखिर मैम आप यहाँ पे क्या बोलना चाह रहे हो। छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे देखो, he said He said what are you doing, ये direct indirect वाला सेंटेंस है। He said what are you doing, तो ये direct speech में है ना, ये direct speech में है कि तुम क्या कर रहे हो, direct speech में है। Direct speech में सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ गया और सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ गया है, इसका मतलब है इन्वर्जन हो रहा है। और हमें इन्वर्जन चाहिए भी, क्योंकि वाक्य में क्वेश्चन मार्क लगा है ना, क्वेश्चन मार्क लगा है, क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस में इन्वर्जन चाहिए, ठीक है। अब मैं इसका, अ, बनाती हूँ इनडायरेक्ट। ही आस्क्ड, ये सब पे ध्यान मत देना कि मैम सेड आस्क्ड में कैसे बदल गया, वो सब बाद में करना। He asked what was I doing, एक ऑप्शन में ये डालेंगे और एक ऑप्शन में डालेंगे ही आस्क्ड। ये करना ज़रूरी है क्योंकि बच्चे हमारे इसी में रॉन्ग कर देते हैं, व्हाट आई वॉज डूइंग। ये सब पे ध्यान मत देना कि मैम ये, अ, यू आई में कैसे बदल गया या ये आर मतलब कैसे कैसे बदला, ये सब हम बाद में करेंगे, ये सब हम बाद में करने वाले हैं। बस यहाँ पे ध्यान दो, दोनों ऑप्शन आएगा और आप दोनों में कंफ्यूज हो जाओगे, दोनों में क्या डिफरेंस दिख रहा है। यहाँ तक तो सेम है, यहाँ क्या हो रहा है कि सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है, सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है मतलब पहला वाला सेंटेंस में इन्वर्जन हो रहा है, और सेकंड सेंटेंस में सब्जेक्ट के बाद वर्ब आ रहा है, इन्वर्जन नहीं हो रहा है, इन्वर्जन नहीं हो रहा। तो ये चीज़ ध्यान रखना है ना कि direct में क्वेश्चन मार्क था और जहाँ क्वेश्चन मार्क रहेगा वहाँ इन्वर्जन होगा, लेकिन अब तो क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदल गया ना। Direct से इनडायरेक्ट बनाते समय सारे पंचुएशन मार्क्स हट जाते हैं, जैसे ये कॉमा बदल गया, कॉमा हट गया, ये क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदल गया, और जहाँ फुल स्टॉप आएगा वहाँ इन्वर्जन नहीं होगा, इसलिए पहला वाला नहीं होगा, ये, ये होगा, ये होगा। ही आस्क्ड, पहले मुझे बताओ is it clear, is it clear मैं क्या बताना चाह रही हूँ? अभी मैंने सिर्फ इन्वर्जन पे ध्यान दिया, अभी तो हमें डिटेल में करना है। जब भी क्वेश्चन direct में हो ना, direct में पंचुएशन मार्क रहेगा क्वेश्चन मार्क, बट इनडायरेक्ट बनाते समय ना क्वेश्चन मार्क हटेगा, फुल स्टॉप आ जाएगा, फुल स्टॉप वाला सेंटेंस में इन्वर्जन नहीं होगा, तो इसको मत चुनो, इसको रखना, ठीक है। He, he asked what I, what I was doing, ठीक है। तो direct indirect में इन्वर्जन नहीं करना। लेकिन अगर, अगर ये वॉइस आ गया, वॉइस में मैंने, मैंने वॉइस में पढ़ाया था आपको who wrote the book, who wrote the book, और एक ऑप्शन में मैंने वॉइस में आपको पढ़ाया भी था, क्योंकि ये सब जगह पे ना आप लोग रॉन्ग कर देते हो, यही सब जगह पे फंस के सिली मिस्टेक्स कर देते हो। By whom the book was written, by whom the book was written, और एक ऑप्शन में आएगा बाय हुम, ये तो एक्टिव पैसिव का है, by whom was the book written, ओके, इन्वर्जन, यही गीता, यही चीज़ तो मैं बताना चाह रही थी। इन्वर्जन इसलिए नहीं हुआ ना क्योंकि क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदल गया, और जब फुल स्टॉप आ जाएगा तो इन्वर्जन नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये एक्टिव पैसिव है ना, यही चीज़ मैं बार बार बता रही हूँ। एक्टिव से पैसिव बनाते समय अगर क्वेश्चन एक्टिव पैसिव में ना, अगर एक्टिव में क्वेश्चन मार्क है तो एक्टिव पैसिव में पंचुएशन मार्क्स हटते नहीं है। अगर एक्टिव में क्वेश्चन मार्क है तो पैसिव में भी क्वेश्चन मार्क हटेगा नहीं, रहेगा। और जहाँ क्वेश्चन मार्क रहेगा वहाँ इन्वर्जन तो चाहिए ही चाहिए, सब्जेक्ट से पहले वर्ब चाहिए। ये इन्वर्जन हो रहा है इसलिए ये करेक्ट है, ये रॉन्ग, ये रॉन्ग है। By whom was the book written, but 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 narration में आप देख रहे थे, narration में क्या हो रहा था कि अगर direct में क्वेश्चन मार्क था तो जहाँ क्वेश्चन मार्क रहेगा वहाँ तो इन्वर्जन होगा, लेकिन direct से जब हम इनडायरेक्ट बना रहे थे तो क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदल जा रहा था, और फुल स्टॉप में बदलेगा तो इन्वर्जन नहीं होगा, नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे तो क्वेश्चन मार्क नहीं हट रहा है ना, एक्टिव से पैसिव बनाते समय रह जा रहा है, ठीक है। चलो ये भी होगा, हाँ, by whom the book was written नहीं होगा, by whom was the book written, ठीक है। पढ़ाते वक्त इंक्वायरी नंबर मांग रहे हैं, इंक्वायरी नंबर देखो हर जगह आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे अवेलेबल है, अवेलेबल है। पढ़ते वक्त ये सब ड्रामा थोड़ी किया जाता है। ओके चलो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहीं पे आप लोग ऑप्शन जब आ जाता है ना रॉन्ग कर देते हैं, और ये दोनों तो सेम लग रहा है, कौन सा करे, एक में हो रहा है इन्वर्जन, एक में नहीं हो रहा। देखो वाक्य में क्वेश्चन मार्क है तो इन्वर्जन कर दो, फुल स्टॉप है तो इन्वर्जन मत करो, मत करो, ठीक है। हाँ तो अब मुझे हाँ, एक्टिव से पैसिव बनाते समय हमारा टेंस बदल जाता है, सॉरी एक्टिव से पैसिव बनाते समय टेंस नहीं बदलता है, बट narration में कभी बदलता भी है कभी नहीं बदलता है। अभी मैं आपको इजी सेंटेंस दे रही हूँ, पहले ना हम इजी इजी वाला कुछ कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं, इजी इजी वाला। जैसे मैंने लिखा ही सेड, ही सेड, ठीक है, I am unwell. दूसरा सेंटेंस है, इजी इजी वाला करेंगे फिर मैं आपको ऑप्शंस के साथ प्रैक्टिस करेंगे। ही सेड या he says I am unwell, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे ना ज़्यादा टेंस नहीं बदल रही हूँ, सबको सिंपल में रख रही हूँ, बट यहाँ पे प्रेजेंट कंटिन्यूअस भी हो सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट कुछ भी हो सकता है, वो सब हम नेक्स्ट स्टेप पे करेंगे। तीसरा, he will say I am unwell. कब टेंस बदलेगा कब नहीं बदलेगा। <coughs> <coughs> नेक्स्ट देखना, यहाँ पे क्या डिफरेंस है, यहाँ सब सेम है ना। I am unwell, I am unwell, I am unwell. जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर है ना उसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड स्पीच। और जो इन्वर्टेड कॉमास के बा-, बाहर है उसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। वर्ब को किस टेंस में रिपोर्ट कर रहे हैं, किस टेंस में किस वर्ब का यूज़ कर रहे हैं, टेंस क्या है, ठीक है। तो अब सेंटेंस देखना, ये वाला जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होता है ना उसको रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। अब सब सेंटेंस का रिपोर्टेड स्पीच सेम है, सब सेंटेंस का रिपोर्टेड स्पीच सेम है, ओनली डिफरेंस क्या है रिपोर्टिंग वर्ब में। यहाँ तो सब में unwell, I am unwell, unwell, सब सेंटेंस का रिपोर्टिंग वर्ब अलग है। इसका रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है, इसका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में, इसका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में। तो मैं ये डायरेक्टली बोल दूँ ना कि direct से इनडायरेक्ट बनाते समय टेंस बदलता है, टेंस बदलता है, बट कब? When the reporting verb is in past tense, when the reporting verb is in present tense और the reporting verb is in future tense, the tense of the sentence will not change. The rest of the things will change, but the tense of the sentence will not change. The tense of the sentence will change only on the condition when the reporting verb is in past tense. ठीक है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में रहे और फ्यूचर में रहे तो सेंटेंस का टेंस नहीं बदलता है। तो एक्टिव direct से इनडायरेक्ट बनाते समय ना आपको थोड़ा सा अपना ध्यान देना है। जैसे जब आप एक्टिव पैसिव बनाते हो तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट पे ध्यान देते हो, direct indirect बनाते समय ना आपको थोड़ा सा अपने रिपोर्टिंग वर्ब पे ध्यान देना है। कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं, फ्लो फ्लो में टेंस बदल देते हैं, ये नहीं देखते हैं कि अरे ये तो प्रेजेंट है, ये तो फ्यूचर है, यहाँ तो टेंस नहीं बदलना चाहिए। ठीक है, चलो अब हम इसका टेंस बदलते हैं, मतलब इसका direct से इनडायरेक्ट बनाते हैं। <clears throat> अब देखो क्या है, he said, यहाँ भी लगाएँगे he said. और direct से इनडायरेक्ट बनाते समय सारे कॉमाज और मतलब सारे पंचुएशन मार्क्स हट जाएँगे। देखो ये हट जाएगा पंचुएशन, ये ओपन इन्वर्टेड क्लोज भी हट जाएगा। और जब कॉमा हटेगा ना उसके बदले डैट आता है। Direct से इनडायरेक्ट बनाते समय जब कॉमा हटाते हैं तो हम डैट कंजंक्शन का यूज करते हैं। He said that, he said that. और I am unwell तो प्रेजेंट टेंस है, और चूँकि ये सेंटेंस पास्ट में जा रहा है ना तो यहाँ टेंस बदलेगा। ही इज अनवेल मत करना, ही वॉज कर देना, टेंस बदलना। अभी मैं इजी इजी सेंटेंस दे रही हूँ, ऑप्शन के साथ फिर लेंदी वाला दूँ। He was unwell, he was unwell, he was unwell. ठीक है, तो यहाँ पे टेंस बदला। क्यों बदला टेंस? ये I am unwell present tense past में क्यों बदल गया? क्योंकि रिपोर्टिंग वो प्रेजेंट में। लेकिन यहाँ आप क्या करोगे, ये देखो he says है तो सेज ही रखना, सेड मत करना। He says, आप क्या करोगे, he says कॉमा के जगह दैट लगा दो, he says that. <coughs> <coughs> ये सब हम नेक्स्ट स्टेप में करेंगे ना कि मैम आई ही में कैसे बदला, ये सब हम नेक्स्ट स्टेप में करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या करोगे, फ्लो फ्लो में ना यहाँ भी वॉज लगा दोगे, बट यहाँ वॉज नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे वॉज नहीं होगा क्योंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट में जा रहा है ना, तो ही वॉज अनवेल नहीं होगा, ही इज, ये पास्ट में जा रहा था इसलिए वॉज अनवेल लगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला आ जाओ, नेक्स्ट वाले में भी टेंस नहीं बदलेगा, ही विल से, इसके साथ तो छेड़छाड़ करनी ही नहीं है। रिपोर्टिंग वर्ब के साथ ना कोई टेंस वगैरह नहीं बदलोगे, जैसा में है वैसे ही रहने देना। जैसे he will say, he will say लिखा है तो अभी ही विल से लगा, कॉमा के जगह दैट। अब, अब हमारे स्टूडेंट्स ये भी कर सकते हैं, he will say that he will be unwell लगा देंगे। अब देखोगे ना कि यहाँ भी विल है तो यहाँ भी विल लगा दोगे, नहीं, विल कैसे लगा दोगे, क्योंकि यहाँ का रिपोर्टिंग फ्यूचर में जा रहा है और फ्यूचर में भी टेंस नहीं बदलेगा। I am unwell तो प्रेजेंट है, अगर विल लगा दोगे तो वो तो फ्यूचर में बदल जाएगा, तो ही विल से डैट, यहाँ भी टेंस नहीं बदलेगा, अनवेल अनवेल अनवेल। चलिए फटाफट लिखिए इसको, ये बेसिक है। वॉइस का तो मैराथन डाल दिया है नीलेश, वॉइस का तो मैराथन कल ही गया है और preposition का भी मैराथन गया है। आप देखो अच्छे से, आप अच्छे से चेक करिए, आपको मिल जाएगा। लिख लिया इसको। तो यहाँ पर हमने क्या सीखा कि सेंटेंस का टेंस <clears throat> सेंटेंस का टेंस तभी चेंज होगा जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है, जब रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है, जब रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में है, सारा चीज़ चेंज हो रहा है, ठीक है। दैट और ही सब लग रहा है बट सेंटेंस का टेंस नहीं बदल रहा है, नहीं बदल रहा, नहीं बदल रहा, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला, ये तो बेसिक था, अभी हम धीरे धीरे और आगे बढ़ेंगे। कभी कभी क्या होता है ना, ऐसा भी लिख देंगे, ये देखो आ, ऐसा भी उल्टा करके भी लिख देंगे, I am busy. कभी कभी रिपोर्टेड स्पीच को पहले डाल देते हैं और वर्ब को बाद में डाल देते हैं। I am busy he said, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, चाहे he said शुरू में रहे, ठीक है, he said वाला शुरू में रहे या he said बाद में रहे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कभी कभी ना रिपोर्टिंग वर्ब बाद में होता है, रिपोर्टेड स्पीच पहले होता है, बट उससे कोई फर्क नहीं है। He said that लगा दो, he said that he was busy, ठीक है, यस, सेम ही है, सेम ही है। ओके, अब अब दूसरा वाला, अब हम इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट डालेंगे। कभी कभी सेड टोल्ड में बदल जाता है ना। अगर ये सेंटेंस ऐसा रहता, he said, थोड़ा जल्दी जल्दी लिखिए, he said to me, he said to me लिख देती I am, I am busy, और फिर ऐसा लिखती मैं, he says to me I am busy, He will say to me, वहाँ पे मैंने सिर्फ सेड सेड से डाला था, बट यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट डाल दिया था। He will say to me, कोई मतलब कोई खास बदलाव नहीं है, बट आई एम बिजी। देखो इसमें आपको क्या करना था ना, इसको मैं जल्दी कर रही हूँ। यहाँ पे सब्जेक्ट ने पिछला वाला जितना भी सेंटेंस दिया था ना, किसी में ऑब्जेक्ट नहीं था, किसी में ऑब्जेक्ट नहीं था, बट यहाँ सब्जेक्ट ने ऑब्जेक्ट से बोला। ओके, सब्जेक्ट ने किसी से कहा कि मैं बिजी हूँ, तो जब भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट आ गया ना तो सेड टोल्ड में बदल जाएगा। पास्ट है, और टोल्ड के साथ सेड के साथ <clears throat> सेड के साथ टू लगाना, बट टोल्ड के साथ टू मत लगाना। ही टोल्ड मी दैट, अब टेंस बदल दो, ही वॉज बिजी। बस मुझे नेक्स्ट स्टेप में बताना था ना कि कोई भी ऑब्जेक्ट आ गया तो सेड टोल्ड में बदल जाएगा। अब सेज है तो सेज तो टोल्ड में नहीं करोगे ना, पास्ट है तो पास्ट में रखोगे, बट ये तो प्रेजेंट है। ही टेल्स, टेल्स करोगे, टेल्स के साथ भी टू मत लगाना। He tells me that he is busy, he is busy. और नीचे और यहाँ इसका he will, he will tell लगा देना से के जगह, ही विल टू मत लगाना, he will tell me that, यहाँ भी टेंस मत लगाना, he is busy. Next step में मैंने बताया कि जब भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट आ गया तो सेड टोल्ड में बदल जाएगा, सेज टेल्स में बदल जाएगा, और will say will tell में बदल जाएगा, और सेड के साथ टू लगता है, टोल्ड के साथ टू मत लगाना, टोल्ड के साथ टू नहीं लगाना। ये तो इजी था। कभी कभी ऑब्जेक्ट को ना रिपोर्टेड स्पीच के अंदर ले लेते हैं। यहाँ तो हमारा ऑब्जेक्ट बाहर है ना, मी बाहर है, ऑब्जेक्ट बाहर है, यहाँ भी ऑब्जेक्ट बाहर है, यहाँ भी ऑब्जेक्ट है, बट कभी कभी रिपोर्टेड स्पीच में भी डाल लेते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं। वो तीन साहब टेल्स नहीं आएगा, टेल आएगा, प्रेजेंट में है तो टेल आएगा, टेल्स टेल्स। और विल मॉडल वर्ब है, और मॉडल वर्ब के साथ वी वन लगा। चलो एक ये भी हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप, जैसे मैंने लिखा he said, he said Ram I am unwell. अब मेरे को बताओ यहाँ पे कौन अनवेल है, किसकी तबीयत खराब है, किसकी तबीयत खराब है जरा बताना। मॉडल वर्ब वी वन लेता है, ही है तो says, he will say. Phrasal verb ना, जब तक आपका फ्रेजल वर्ब का क्लास नहीं हो रहा है थर्सडे फ्राइडे, मैं अपने स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मैंने आपको कौन सा करवाया है, कॉल वाला और पुट वाला करवाया है ना, काइंडली उसका रिविजन करते रहिए, रिविजन करते रहिए, क्योंकि बीच बीच में मैं उसी से बेस्ड टेलीग्राम पे क्वेश्चंस डालूंगी, और I will be looking forward ना कि एक भी आपका क्वेश्चन गलत ना हो। इतना हाँ ही बीमार है, राम बीमार नहीं है। अगर राम बीमार होता ना तो ऐसा लिखा होता, Ram is unwell, Ram is unwell, unwell, हाँ <laughs> ये की तबीयत खराब है।
हम मैं ऐसा भी लिख सकती थी, ही सेड टू राम, मैं ऐसा भी लिखती ही सेड टू राम, ठीक है, आई एम अनवेल, ठीक है। तो यहाँ तो इजी है, राम सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट ने किससे कहा, ऑब्जेक्ट से, तो यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया, he told Ram that he was unwell. लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, कभी-कभी क्या होता है कि ऑब्जेक्ट को रिपोर्टेड स्पीच के अंदर ही डाल देते हैं, इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बोला तो अल्टीमेटली राम को संबोधित करते हुए बोला ना, ही सेड, सेड होगा या टोल्ड होगा, उसने यहाँ पे ऑब्जेक्ट बाहर नहीं है, इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर आ गया, बट कहा तो राम को ही ना, इसलिए ही टोल्ड राम। टोल्ड लगा देना, सेड मत लगाना, टोल्ड, टोल्ड लगा देना, टोल्ड। ही, वहाँ गलती से हो सकता है मैंने लिख दिया हो सेड, बट टोल्ड लगाना। He told Ram that he was, tense बदलेगा, रिपोर्टेड पास्ट में जा रहा है, he was unwell, unwell, unwell. अभी तो, अभी तो देख रहे हो मैं इतना छोटे छोटे सिर्फ सेंटेंस प्रेजेंट में डाल रही हूँ, लेकिन आपका वाक्य present continuous, present perfect, past perfect, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। फोन, जिसको भी कोई बैच के बाद देखो, एक बार मैं लिख दे रही हूँ, हाँ, बार बार कमेंट बॉक्स में कमेंट मत करना, इस नंबर पे कॉल कर लेना, उनको सब पता है, मेरे को भी नहीं पता होता है कब कब क्या क्या बैचेज आ रहे हैं, ये सब बता देते हैं। Double nine five eight three five eight three two four, ठीक है, ये, ये नंबर है, ये आपको हेल्प करेंगे। आप कोई भी कमेंट बॉक्स में कुछ भी कमेंट नहीं करेगा एडमिशन से रिलेटेड, क्योंकि एडमिशन से रिलेटेड बातें मैं लास्ट में करती हूँ। हो गया ये, इतना दूर क्लियर है। अभी तो मैंने आपको बताया कि जब भी हमारा सेंटेंस रिपो, हाँ, जब भी हमारा रिपोर्टेड स्पीच पास्ट में हो तो हमारा टेंस बदलेगा, ठीक है। जब भी रिपोर्टेड स्पीच पास्ट में हो तो टेंस बदल, बदलेगा। बट कभी-कभी वाक्य में कोई यूनिवर्सल ट्रूथ आ गया, पॉइंट टू बी नोटेड, जब भी हमारे वाक्य में कोई यूनिवर्सल ट्रूथ आ गया, यूनिवर्सल ट्रूथ, ये तो मैंने आपको टेंस में पढ़ा ही दिया है। जब भी कोई जनरल स्टेटमेंट आ गया, जब भी कोई प्रोवर्ब वगैरह आ गया, कहावत वगैरह, ठीक है, प्रोवर्ब वगैरह आ गया, तो उस केस में ना टेंस मत बदलना, चाहे हमारा रिपोर्टेड स्पीच पास्ट टेंस में ही क्यों ना हो। सेड को टोल्ड में बदला है मैंने, टोल्ड में बदला है। <clears throat> He said, he said the sun, the sun rises in the east, या ऐसा लगा दिया सिंपल सा। The teacher, the teacher said to the students honesty is the best policy.
देखो आपके दिमाग में आएगा ना, ठीक है, आपके दिमाग में आएगा अरे ये तो पास्ट टेंस है, चलो टेंस बदल दिया जाए, क्योंकि अभी तक जो भी पास्ट टेंस आ रहा था ना, ये भी पास्ट है, ये भी पास्ट है, और हमने तो पढ़ा है कि जब भी वाक्य पास्ट टेंस में आ जाए ना तो टेंस बदलना है, बट यहाँ पे टेंस नहीं बदलेंगे, यहाँ पे टेंस नहीं बदलेंगे। सन का ईस्ट में राइज करना है, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। टीचर का ये कहना कि honesty is the best policy, ये एक कहावत है, एक जनरल स्टेटमेंट है जिसको पहले भी लोग मानते थे, अभी भी मानते हैं, आगे भी मानेंगे, तो नहीं आएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, ही सेड that, ठीक है, और पूरा उतार दो द सन। अब राइज का पास्ट टेंस राइज रोज होता है, बट नहीं करना है क्योंकि ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक है, उसका टेंस नहीं बदलेगा। अब जो आप बोलोगे कि ऑनेस्टी का मैम इज तो प्रेजेंट है, चलो इसको वॉज में कर देते हैं, honesty is the best policy, नहीं होगा, ये एक जनरल कहावत है, बात है। द टीचर ने स्टूडेंट से बोला तो यहाँ पे टोल्ड हो जाएगा, the teacher told the students that, पूरा उतार दो, ऑनेस्टी उतार दो, वॉज मत करना, इसके जगह ऑनेस्टी इज, टेंस नहीं बदलना, टेंस नहीं बदलना, ऑनेस्टी को वॉज नहीं करना, टेंस नहीं बदलना। <clears throat> चलिए नेक्स्ट। और सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी करते जाना है। अभी धीरे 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 हम लोग अपनी लेवल को बढ़ाते जाएंगे, आगे बढ़ा जाए। <clears throat> हो गया इतना दूर। ये अभी तक हमने वही बेसिक पढ़ा है जो आपको ना स्लाइड में जो मैंने लिखा था वही पढ़ाया है, ठीक है। अब आ जाओ चेंज ऑफ प्रोनाउंस, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में अभी बहुत सारा है, बहुत सारा, अभी हम स्टेप वाइज जा रहे हैं। अभी तक हमने फर्स्ट स्टेप में क्या पढ़ा कि कहाँ टेंस बदलेगा कहाँ नहीं बदलेगा, पास्ट में बदलेगा और टेंस प्रेजेंट है और फ्यूचर में नहीं बदलेगा। अभी तक आपने ये सीखा कि direct indirect बनाते समय ना अपने रिपोर्टिंग वर्ब पे ज़्यादा ध्यान देना है, बट कभी-कभी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होता है फिर भी टेंस नहीं बदलता है, कब? जब यूनिवर्सल ट्रूथ वगैरह है। अब हम करते हैं चेंज ऑफ प्रोनाउंस। ये प्रोनाउन जैसे मैंने लिखा आई एम बिजी, <clears throat> जैसे मैंने लिखा है ही सेड, अभी लिखना कुछ भी नहीं, he said to me you are unwell, तो मैंने इसको लिखा he told me that I was unwell. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ना कि ये यू, ये यू आखिर आई में कैसे बदल गया, यही सब चीज़ अभी हम सीखने वाले हैं, ठीक है। <coughs> चेंज ऑफ प्रोनाउंस कैसे कैसे होगा, कमेंट से ज़्यादा बातों को सुनेंगे।
चेंज ऑफ प्रोनाउंस, कैसे कैसे हमारे प्रोनाउंस चेंज हो रहे हैं, या प्रोनाउंस या नाउन्स भी लिख लो, change of nouns and pronouns. एक छोटा सा रूल आपने अपने जूनियर क्लास में भी पढ़ा होगा, जूनियर क्लास में भी पढ़ा होगा, ये सन वाला S O N, S O N, S के आगे वन, ओ के आगे टू और एन के आगे थ्री। छोटे से ट्रिक है याद करने का। अब आप बोलोगे कि मैम ये एस क्या है, ये एस, एस डिनोट्स सब्जेक्ट, ठीक है, ये जो एस है ये सब्जेक्ट के लिए है, और ओ क्या है, ओ इज फॉर ऑब्जेक्ट, और एन को नाउन मत बना लेना, N is no change, N no change है, ठीक है। और आप बोलोगे कि ये वन क्या है, वन इज फर्स्ट पर्सन, ये जो मैंने वन लिखा है ना, वन, अरे वन लिखा है फर्स्ट पर्सन के लिए, और टू किसके लिए लिखा है, सेकेंड पर्सन। पहले इसको लिखिए फिर मुझे इसको रब करना होगा। और थ्री है थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन में कौन आता है, जो बोल रहा है वो फर्स्ट पर्सन है, जो सुन रहा है वो थर्ड पर्सन है, और जिसके बारे में बात की जा रही है वो थर्ड पर्सन है। अभी मैं बोल रही हूँ, मैं फर्स्ट पर्सन हूँ, आप लोग सुन रहे हो, आप सेकंड पर्सन हो, और हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में, वो थर्ड पर्सन है। जैसे फर्स्ट पर्सन में क्या आता है, फर्स्ट पर्सन में आई, मैं, हम, आई का आई सिंगुलर है और वी प्लूरल है। और सेकेंड पर्सन में आप लोग हो, यू हो, यू। तो यहाँ थोड़ा बता देना होगा, हर बच्चे को वैसे पता ही है कि आई सिंगुलर होता है और यू, सॉरी वी प्लूरल होता है। तो दोनों फर्स्ट ही पर्सन, दोनों फर्स्ट ही पर्सन है, बट एक सिंगुलर है और प्लूरल है। सेकेंड पर्सन में यू हो, ठीक है, और यू सिंगुलर भी होता है और यू प्लूरल भी होता है। सेंटेंस में देखना है इसको किस तरह से यूज़ किया गया। यू स्टडी, आप पढ़ो, यू ऑल स्टडी, आप सभी पढ़ो, तो यू सिंगुलर प्लूरल दोनों होता है। और थर्ड पर्सन में कौन आ जाएगा, थर्ड पर्सन में जिसके बारे में आई और यू मिल के जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो थर्ड पर्सन है। थर्ड पर्सन वार्तालाप में शामिल नहीं। ही, शी, दे, इट, और जितने भी राम श्याम है ना, राम श्याम वैसे ना प्रोनाउन तो नहीं है, राम श्याम नाउन है, बट राम श्याम ये सब भी किसी का नाम भी थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन। हाँ, it, she, it, it, they, she, Ram Shyam सब थर्ड पर्सन। जितने भी गॉड भी थर्ड पर्सन है। मेरे को इंग्लिश कम समझ में आती है ना, तो क्या करना है, पढ़ना है। कोई चीज़ कम समझ में आती है तो पढ़ना ही है।
<laughs> लिख लिया सबने? ये एस सब्जेक्ट है और अब अब आप बोलोगे कि मैम एस के नीचे वन क्यों लिखा, इसके नीचे ये क्यों लिखा, ये क्यों लिखा, ये पढ़ेंगे पहले तो ये सब है। आज एक बजे भी क्लास है, हाँ एक बजे भी क्लास है। अन अकेडमी, मैंने लिंक ना अनअकैडमी का इंद्रधनुष पे, अनअकैडमी के इंद्रधनुष पे मैंने आ, ग्रा, ग्रामर का सीरीज शुरू किया हुआ। जिन बच्चों को नहीं पता है बता देती हूँ कि ग्रामर का practice series, complete practice batch for grammar, ठीक है, that is free for all my student, सबके लिए फ्री। चलो ये तो लिख लिया होगा, यहाँ लिख के बता, कंप्लीट अनअकैडमी फ्री है, दिस इज फ्री। कौन सा चैनल है? अनअकैडमी इंद्रधनुष, ये तो आप लोगों को पता ही है, अनअकैडमी इंद्रधनुष चैनल है, ये आप फ्री है। यहाँ पे मैंने complete complete batch of practice batch, complete practice batch for grammar है, ग्रामर का कंप्लीट प्रैक्टिस बैच चलेगा। और ये कब कब चलेगा? मंडे को, आज मंडे है ना, मंडे को चलेगा और वेंसडे को चलेगा, हफ्ते में दो दिन चलेगा, मंडे और वेंसडे। और ये चलेगा एक से दो, ठीक है। तो आज एक से दो क्लास भी एक से दो चलेगा। और जिन बच्चों को स्पॉटिंग एरर्स में दिक्कत आती है, जिन बच्चों को सेंटेंस अरेंजमेंट, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में दिक्कत आती है, ओके, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में या एरर में दिक्कत आती है, इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसका लिंक मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है, ओके, टेलीग्राम पे इसका लिंक मैंने डाल दिया, आप जुड़ जाना एक बजे। आज मैं सेंटेंस अरेंज इंप्रूवमेंट करवाने वाली, ठीक है, इंप्रूवमेंट। हाँ, तो अब मुझे ये बताना था कि मैम इसके नीचे आपने वन और ये क्यों लिखा। ये रूल क्या बताता है? ये रूल बताता है first person according to subject, second person according to object और थर्ड पर्सन में नो चेंज। अब लिखते जाओ, पहले लिखो इसको फर्स्ट पर्सन। आपको लगेगा ना ये फर्स्ट पर्सन किसको मान रहे हैं, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट किसको मान रहे हैं, पहले आप इसको लिखिए। First person according to, first person किसके अकॉर्डिंग जाएगा? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सेकेंड पर्सन जाएगा ऑब्जेक्ट के according, second person according to object. और थर्ड पर्सन में तो कोई चेंज नहीं, थर्ड पर्सन में नो चेंज। लिखो इसको आप, अब इसी पे सारा चेंज ऑफ प्रोनाउंस बेस्ड लिख लिया है। अब चलो मैं इसको स्टेप बाय स्टेप करवा के ना क्लास को ख़त्म करती हूँ फिर। अरे एक चीज़ बता विकास, सेंटेंस इंप्रूवमेंट सेट करने के लिए दिया था, हो गया।
नोट कर लिया है ना, ए टू जेड सारा आप लोग ढूंढ नहीं पा रहे हो शिवम यादव, सारा चीज़ ना बहुत सिस्टमेटिक वे में अरेंज्ड है, सिस्टमेटिक वे में अरेंज्ड है सब चीज़, आप लोग ढूंढ नहीं पाते हो। प्लेलिस्ट में जाओ, सारा ग्रामर का बैच अरेंज्ड है, आप लोग के कन्वीनियंस के लिए सब अरेंज किया गया। हाँ, अब चेंज इन प्रोनाउन साइड में कहीं पे इसको लिख लो, साइड में एस ओ एन लिख लीजिए, ये वाला लिखा रहेगा, याद रहेगा, ठीक है। सेंटेंस लिख रही हूँ मैं, the man said to his wife, you are kind. छोटा छोटा सेंटेंस देख रही हूँ। द टीचर, द स्टूडेंट्स, पहले तो एक स्टूडेंट रखती हूँ। The student said to the teacher, I am fine. तीसरा, the students, the students said, the student said we are busy. पहले इतना लिखिए, अभी बहुत सारा एग्जाम्पल्स, पहले इसको लिखते जाइए। पूरा ए टू जेड इतना आपको ग्रामर मिल रहा है, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि ये सब सिर्फ पढ़ने से थोड़ी एरर्स बनेगा, प्रैक्टिस भी करना है। चलो अब, अब जो S O N one two three है ना, थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। ये, ये क्या, ये जो इन्वर्टेड कॉमर्स के बाहर है ना, इसको मैं मान रही हूँ ये वाला सब्जेक्ट। मैन ने किसको बोला? अपनी वाइफ से बोला, तो उसकी वाइफ ऑब्जेक्ट है। तो ये जो, ये जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की बात हो रही है ना, जो इन्वर्टेड कॉमर्स के बाहर है, और ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन ना, ये इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर। ये जो यू है कौन सा पर्सन है? यू जो है सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन। चलो अब इसको स्टार्ट किया जाए। अब इसका टेंस बदलेगा। टेंस इसलिए बदलेगा क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में जा रहा है ना, पास्ट में जा रहा है, टेंस बदलेगा। और सब्जेक्ट ने ऑब्जेक्ट से कहा तो सेड क्या में बदलेगा? टोल्ड। टोल्ड के साथ टू मत लगाना, द मैन टोल्ड टू मत लगाना, the man told his wife that, that that that. अब ये देखो, ये जो यू है, <clears throat> ये जो यू है कौन सा पर्सन है? You is second person, second person. और रूल क्या बताता है कि second person according to object, second person according to object. और इसका ऑब्जेक्ट कौन है? इसका ऑब्जेक्ट इज वाइफ, वाइफ है तो वाइफ के लिए क्या लगाओगे? शी लगाओगे ना, शी लगा दोगे। इज वाइफ है, इज नहीं देख रहे वाइफ को, she was unwell, क्योंकि सेकंड पर्सन है ना, सेकंड पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग नहीं जाएगा, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के। शी, शी, शी वाज, अच्छा अनवेल नहीं, <laughs> she was kind, she was kind. तो ध्यान रखना है, the man told his wife, और थोड़ा समझो ना, the man said to his wife, the man said to his wife, यहाँ हम ही नहीं लगा सकते। मैन ने अपने लिए नहीं बोला, मैन ने अपनी वाइफ से बोला, मैन ने अपनी वाइफ से बोला कि तुम काइंड हो, तुम काइंड हो, तुम काइंड हो, मतलब काइंड उसकी वाइफ है ना, तो शी लगाएँगे, शी। अगर, अगर मैम ने, मैं, इस मैन ने ऐसा बोला होता ना कि the man said to his wife I am kind, I am kind बोला होता, इसका मतलब है कि मैन ने अपने लिए बोला होता, और जब अपने लिए बोला होता तब हम यहाँ पे ही लगाते, बट यहाँ मैन ने अपनी वाइफ से बोला, मतलब काइंड उसकी wife, kind, the man told his wife that she was kind. The student said to the teacher, इसका भी टेंस बदलेगा, द स्टूडेंट, द स्टूडेंट, uh, टोल्ड होगा क्योंकि स्टूडेंट सब्जेक्ट है, टीचर ऑब्जेक्ट है। द स्टूडेंट टोल्ड द टीचर, हाँ, दैट। अब स्टूडेंट ने किससे बोला, टीचर से बोला। स्टूडेंट ने टीचर से बोला कि मैं फाइन हूँ, मतलब फाइन टीचर नहीं है, वो अपने लिए बोला, अपने लिए बोला। तो ये आई कौन सा पर्सन है, आई फर्स्ट पर्सन है, और first person according to subject, और सब्जेक्ट कौन सा है, स्टूडेंट है, और स्टूडेंट में गर्ल भी आते हैं, बॉय भी आते हैं, मेल फीमेल क्लियर नहीं हो तो हम मेल को ही मानते हैं। ही वॉज फाइन, मतलब फाइन टीचर नहीं थी, फाइन स्टूडेंट था। ओके, लिख लिया ये द स्टूडेंट, हाँ I am fine. Student teacher में मेल फीमेल क्लियर नहीं हो रहा है तो हम ही को मान लेते हैं, ठीक है। स्टूडेंट ने अपने लिए बोला मैं फाइन हूँ। अब यहाँ पे एक स्टूडेंट था, यहाँ पे तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो मैं क्या लिखूंगी, the student said, the student said that, that बहुत सारे स्टूडेंट्स मिलके बोल रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स मिलके बोल रहे हैं ना कि हम सब बिजी हैं, मतलब प्लूरल है, तो ये वी कौन सा पर्सन है, वी फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन है, और first person according to subject, और सब्जेक्ट प्लूरल है, तो फिर से स्टूडेंट्स ना रिपीट हो तो हम स्टूडेंट्स प्लूरल है, इसके लिए दे वर बिजी लगा, दे के साथ वर, टेंस बदले, मेल को प्रायोरिटी दे देते हैं, हाँ फीमेल प्रेजेंट नहीं है तो मेल को प्रायोरिटी दे देना, ठीक है, दे लगा देना। अगर, अगर, अ, एक चीज़ और मुझे बताना था, अगर एक स्टूडेंट भी रहता ना, यहाँ तो स्टूडेंट्स मैंने, यहाँ तो स्टूडेंट्स को प्लूरल रखा था, लेकिन अगर ऐसा भी वाक्य रहता, द स्टूडेंट, एक ही स्टूडेंट भी रहता, the student said we are busy, तो यहाँ तो मैंने बहुत सारा स्टूडेंट्स लगाया था ना, लेकिन एक स्टूडेंट भी बोलता ना, जैसे स्टूडेंट ने कहा कि हम सब बिजी है, हम सब बिजी है, इसका मतलब ये स्टूडेंट भी उसी में शामिल है, तो इसका भी वही बनता, the student said, the student said that. अब ये वी क्या है, वी फर्स्ट पर्सन है, और रूल क्या बताता है, रूल बताता है कि first person according to subject, तो first person according to subject. आप बोलोगे कि ma'am first person according to subject, तो यहाँ तो एक ही स्टूडेंट है, यहाँ तो चलो बहुत सारा था तो आपने इसके लिए दे लगा दिया, लेकिन ठीक है फर्स्ट पर्सन हमारा ये फर्स्ट पर्सन प्लूरल है, तो हमें कुछ प्लूरल ही चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट ने बोला कि हम सब बिजी है, इसका मतलब एक स्टूडेंट ही वो बिजी नहीं है, उसके साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ भी सिंगुलर होता है ना, बट ये तो प्लूरल था, इसका भी दे लगा, दे वर बिजी। ठीक है, चलो मुझे बताओ। हाँ, अब मेरे ना क्लास की टाइम हो रही है, एक बजे से क्लास है, तो अभी इसके बारे में ना मेरे को बहुत और डिटेल में पढ़ाना है। अच्छा, <laughs> द टीचर टोल्ड द, अच्छा गलती से लिख दिया था मैंने, द स्टूडेंट टोल्ड द टीचर, अरे ये समझ जाना है ना कि मैम ने गलती से लिख दिया होगा, इतना तो अपने से समझ ही लेना है कि मैम सेकंड वाला गलत है, the student said to the teacher की जगह the student told the teacher, ये समझ जाना, इतने दूर क्लियर है, ये समझ जाना। एग्जाम्पल दो वाला ना, हाँ एग्जाम्पल दो वाला फर्स्ट पर्सन अकॉर्डिंग। अब चलो, कल मैंने आपको पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था, हाँ, कल मैं आपको वो पढ़ा रही थी ना, एस ओ एन वाला रूल पढ़ाया था, ठीक है, ये पढ़ाया था एस ओ एन, ठीक है, और लिखा था one two three, first person according to subject, second person according to object, और थर्ड पर्सन में नो चेंज, थर्ड पर्सन में नो चेंज, ठीक है। नेक्स्ट वाला देखो, यहाँ पे देखो, he said I am busy, he, he ने किसको बोला, अपने आप को, ही ने कहा कि मैं बिजी हूँ, इसका मतलब बिजी खुद ही था ना, ये क्या है, फर्स्ट पर्सन, और first person according to subject, तो ही हो जाएगा। यहाँ पे लिख दिया मैंने, he said that he was busy, I am busy simple present है, पास्ट में बदल जाए। उसी तरह he said to me I am right but you are wrong, उसने मुझसे कहा कि मैं राइट हूँ और तुम रॉन्ग हो, मतलब राइट मैं हूँ रॉन्ग तुम हो। तो यहाँ पे देखो ये फर्स्ट पर्सन है, ही, ही सेड, ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट ने किससे बोला, ही ने मी से बोला ना, तो जब भी ऑब्जेक्ट आ गया तो टोल्ड में बदल जाएगा, ही टोल्ड मी, इतना दूर तो करेक्ट है, कॉमा के जगह दैट आ गया। अब ये आई कौन सा पर्सन है, आई फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, तो मैंने यहाँ पे सब्जेक्ट लगा दिया, ही वॉज राइट बट ये यू कौन सा पर्सन है, यू सेकेंड पर्सन है, और second person according to object, तो मी ही बन जाएगा I, I was wrong, I was wrong. आपसे पढ़कर स्टेनोग्राफर पास कर लिया है तो अमन बहुत अच्छी बात है, लेकिन अभी स्टेनोग्राफर का तो अभी स्टेनो शॉर्ट हैंड टाइपिंग तो बचा है ना, अभी तो ये सब बचा है, बहुत खुश नहीं होना है। बहुत सारे बच्चों ने स्टेनो निकाला है, किसी ने ग्रुप सी निकाला है, ग्रुप डी निकाला है, किसी ने दोनों निकाल लिया है, ठीक है। लेकिन अभी तो असली खेल बचा है, <laughs> वो भी निकल जाएगा, वो भी निकल जाएगा। स्टेनोग्राफर हो गया है ना। तो चलो, he said to me that I am right but you are wrong. तो he told me that he was right, मैं राइट था, वो राइट था और तुम रॉन्ग थे। अब देखो, he said to me, ही हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, सब्जेक्ट ने वर्ब, सॉरी ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट ने ऑब्जेक्ट से बोला, तो ही टोल्ड मी तक तो सही है, डैट। अब ये ही थर्ड पर्सन है और आपने क्या पढ़ा है कि थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं होगा, कोई चेंज नहीं होगा, तो ही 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 रह जाएगा। He was is handsome, was handsome हो जाएगा, इज हैंडसम वॉज हैंडसम में बदल जाएगा, ठीक है। तो कल हमने ये किया था, अब हमें करना क्या है? हाँ, अब असली कहानी यहाँ से शुरू है। देखो यहाँ पे देखो, ध्यान से सुनना, वो सब तो इजी था। ये ही क्या है, शी क्या है, शी सब्जेक्ट है। शी ने किससे कहा? मेरे से कहा, शी ने मेरे से कहा। बट यहाँ ना शी ने सिर्फ कहा, ठीक है, she said to me, she said to me you are guilty. She ने, शी ने मेरे से कहा कि मैं गिल्टी हूँ। यू आर गिल्टी मतलब शी ने कहा कि तुम गिल्टी हो, इसका मतलब है मुझे गिल्टी बोला है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, बट यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। अब ध्यान देना यहाँ पे, शी सेड टू मी, तो यहाँ पे हो गया शी टोल्ड मी, ठीक है, शी टोल्ड मी दैट। और यू कौन सा पर्सन है? यू सेकेंड पर्सन है, second person according to object, object में मी है तो आई हो जाएगा, ठीक है। कंजंक्शन के बाद एक सब्जेक्ट चाहिए ना, ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए। आई वॉज गिल्टी, यहाँ तक तो सही था, बट, बट यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। She said you are guilty, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? देखो जब कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है ना, शी सेड, ठीक है, जब कोई यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट था, ये यू सेकेंड पर्सन है ना, यू सेकेंड पर्सन है और second person according to object, तो यहाँ तो ऑब्जेक्ट था बट यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। जब ऑब्जेक्ट नहीं है ना तो हम आई को मान लेते हैं, आई को मान लेते हैं। कई बार आई के जगह हम ही को भी मान लेते हैं, बट प्रायोरिटी हम आई को देते हैं। अंडरस्टूड है, सामने वाले को बोला है। She told me that I was guilty, यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट था तो कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन वाक्य में जब कोई ऑब्जेक्ट ना हो ना तो आई को मान लें, आई को। अभी इस पर रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें करेंगे, हाँ इसको लिख लेना है। अब यहाँ पे देखो, she said you all are, यहाँ तो यू सिंगुलर था, यहाँ भी यू सिंगुलर था, बट यहाँ का यू प्लूरल है, यहाँ का यू प्लूरल है। उसने कहा कि आप सभी गिल्टी हो, आप सभी दोषी हो, मतलब दोषी कोई एक व्यक्ति नहीं है, बहुत सारे लोग दोषी है, सी ने कहा। तो she said होगा, दैट लगा दिया। अब यू तो सेकेंड पर्सन है, second person according to object, but object में कुछ नहीं है तो आई मान लेंगे। जैसे यहाँ पे आई माना था, लेकिन यहाँ पे आई इसलिए माना था ना क्योंकि यू सिंगुलर था, बट यहाँ का यू तो प्लूरल है, तो हम आई नहीं करेंगे, हम वी करेंगे, वी। हम्म, अच्छा यहाँ वाला ना सेट सही नहीं किया, अरे She said you all are, एक मिनट एक मिनट रुक जाना। ये वाला जो है ना, इसको इसको मत देखना, इसको मत देखना, ये इसका दोनों तरीके से बन सकता है। हम आई भी लगा सकते हैं, ही भी लगा सकते हैं, ठीक है। जब कोई ऑब्जेक्ट ना हो ना, जब कोई ऑब्जेक्ट नहीं हो तो हम आई को भी मान सकते हैं, ही को भी मान सकते हैं, बट हम प्रायोरिटी आई को ही देते हैं, प्रायोरिटी आई को ही देंगे, ठीक है। ये तो हो गया, शायद ना सेटिंग सही नहीं था, उसको हटा दो। यहाँ पे देखो, you all are guilty, you all are guilty, ठीक है। तो यहाँ तो ये प्लूरल है ना, और second person according to object, object में क्या मानते हैं, आई और ही मानते हैं, या तो आई मानते हैं या तो ही मानते हैं, लेकिन ये तो प्लूरल है तो आई का प्लूरल मैंने वी कर दिया, वी ऑल वर गिल्टी, और यहाँ ही का प्लूरल ही मानते हैं तो उसको प्लूरल कर दिया, प्लूरल। अभी ए टू जेड grammar का बैच चल रहा है, कई बच्चे नए आते हैं, मैम अभी आप क्या पढ़ा रहे हो? अभी मैं ए टू जेड grammar का बैच पढ़ा रही हूँ, ठीक है, जिसमें मैंने नाउन पढ़ा दिया है, कंजंक्शन पढ़ा दिया है, preposition पढ़ा दिया है, वर्ब पढ़ा दिया है, टेंस पढ़ा दिया है और वॉइस पढ़ा दिया है। इतने सारे chapters A to Z grammar में पढ़ा दिया है। अभी मैं आपको narration पढ़ा रही हूँ, तो जो क्लास छूट गया है उसको देख लीजिएगा, रिकॉर्डेड देख लीजिए। प्रायोरिटी आई और वी को ही देते हैं। अभी मुझे एक दो, एक दो चीज़ और बताना है, हाँ, थोड़ा सा और भी डिटेल में करवाना है, इतना तो लिख लिया होगा। अब देखो यहाँ पे सेंटेंस देखना, ये वाला एग्जाम्पल को ना बहुत ध्यान से नोट करना, इसने जगह ही नहीं दिया आज ना, एक मिनट, ये वाला एग्जाम्पल को थोड़ा ध्यान से नोट करना। मैंने लिखा she said, यहाँ पर नोट डाल के लिखो, ऑब्जेक्ट हो तो कोई बात ही नहीं है। She said, ठीक है, she said you are guilty, she said you are guilty, ठीक है, शी ने कहा कि आप गिल्टी हो, तो हम इसमें क्या मान रहे थे, हम लोग इसमें क्या लिख रहे थे, she said that, ठीक है, she said that, you second person है, second person according to object, अगर वाक्य में ऑब्जेक्ट ना हो ना तो हम क्या लगा लेंगे, आई लगा लेंगे या ही भी लगा लेते हैं। He she said that I was guilty, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, और इसका और ये भी है she said that he was guilty, ठीक है, he was guilty. ध्यान से इसको सुनना, जब भी सेंटेंस में कोई ऑब्जेक्ट ना हो तो या तो या तो हम क्या करते हैं, आई को मान लेते हैं ऑब्जेक्ट, या तो ही को मान लेते हैं, दोनों करेक्ट, दोनों करेक्ट है। यहाँ शी जो है किसी और को बोल रही है कि अब वो गिल्टी है, ठीक है, शी ने कहा कि I was guilty, या दोनों करेक्ट है, दोनों करेक्ट है, लेकिन हम प्रायोरिटी जनरली आई को देते हैं। लेकिन लेकिन यहाँ तो अभी दोनों सही है, लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा आ गया, देखो यहाँ पे शी ने किसी और के लिए बोला, लेकिन एक मिनट, अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाता He said, ये क्वेश्चन ऐसा रहता, he said you are guilty, और यहाँ पे मैं ही लगाती, और यहाँ पे भी मैं ही लगाती, ठीक है, और यहाँ पे ही सेड that, ठीक है, आई वॉज गिल्टी। पिछला वाला सेंटेंस में जब शी ने कहा था, शी, जब शी का जिक्र था तो वहाँ आई भी करेक्ट था और ही भी करेक्ट था, बट यहाँ पर अगर ऐसा आ गया, अब यहाँ पर ऐसा आ गया और आप बोलोगे कि मैम दोनों तो करेक्ट है, इस केस में ना, इस केस में हमें इसको चुनना पड़ेगा, हम ही को नहीं चुनेंगे, क्योंकि इस सेंटेंस का ना दो मतलब निकल रहा है। He said that he was guilty, इसका एक मतलब निकल रहा है ना कि हो सकता है कि ही अपने आप को बोल रहा है। अगर ये सेंटेंस ऐसा रहता, ये देखो, he said, he said I am guilty, he said I am guilty, तो इसका क्या बनता, इसका ऐसा बनता ना, he said that he was guilty, he said that he was guilty, क्योंकि आई फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject. तो यहाँ तो पता चल गया कि he was guilty में ही अपने आप को बोल रहा है, तो इस सेंटेंस का भी ना दो मतलब निकल रहा है। हो सकता है कि ही अपने आप को बोल रहा है, क्योंकि अगर आई भी रहता ना तो हम ही लगाते, he was guilty. हो सकता है कि ही अपने आप को बोल रहा है और हो सकता है कि ही किसी थर्ड पर्सन को बोल रहा है, कि ही ने कहा कि वो गिल्टी है, किसी थर्ड पर्सन को भी बोल सकता है, तो दोनों मीनिंग निकल रहा है। हो सकता है ही अपने आप को भी बोल रहा है, लेकिन यहाँ अंडरस्टूड है कि ही अपने आप को नहीं बोल रहा है ना, ही किसी और को बोल रहा है, बट ये वाला देंगे ना तो लगेगा कि ही अपने आप को बोल रहा है, इसलिए इसको लगाए, इसको लगाए, ही सेड that. तो ये चीज को याद रखना। अगर ही अपने आप को भी बोला रहता ना, he said I am guilty, ही ने अपने आप को भी बोला रहता तो आंसर यही होता, मतलब ऐसे ही निकलता, he said that he was guilty. और यहाँ पे अभी हमने बोला कि कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो ही को भी मान लेंगे। अगर ही को मानेंगे ना तो एक मतलब ये भी निकलेगा कि ही अपने आप को बोल रहा है, बट ही अपने आप को नहीं बोल रहा है, ही किसी और को बोल रहा है, इसलिए हम आई ले लेंगे। आई ले लेंगे तो क्लियर हो गया कि ही किसी और को बोल रहा है, बट यहाँ तो एक लगेगा कि ही अपने आप को बोल रहा है। So this should be the option, ठीक है। A to Z sixty rules को मैं ना और भी अच्छा बना रही हूँ। जब आप लोगों ने A to Z, A to sixty important rules फोड़ दिया मैंने जीडी का, अच्छा आज जीडी का पेपर था शायद, हाँ। वोकैब के लिए ए टू जेड वोकैब आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया गया। फ्रेजल वर्ब थर्सडे और फ्राइडे होगा, होगा एडवर्ब का क्लास भी होगा। ओके, तो याद रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखना है कि जब भी ऐसा आ गया ना तो आई वाले को प्रायोरिटी देना, ही को दोगे तो लगेगा ही खुद को बोल रहा है, ठीक है। <laughs> केवीएस का बैच चल रहा है। चलो हमने प्रोनाउंस वाला बहुत डिटेल में कर लिया, ठीक है, प्रोनाउंस वाला डिटेल में कर लिया, कैसे कैसे प्रोनाउन चेंज होता है। अब और एक चीज याद रखना है, direct से इनडायरेक्ट बनाते समय ना कुछ वर्ड्स भी चेंज होते हैं, लेकिन ये वर्ड्स तभी चेंज होगा जब हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ध्यान रखना, पास्ट में रहेगा, पास्ट में रहेगा, पास्ट में रहेगा। क्या क्या वर्ड्स चेंज होगा जब हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में रहे, ये सब ना this that में बदलेगा, ठीक है, दिस का प्लूरल दीज, दीज दोज में बदलेगा। बट कब, ये सब चेंजेस ध्यान रखना है, ये सब चेंजेस तब होगा ना जब reporting verb is in past. अगर प्रेजेंट में है तो ये सब चेंजेस नहीं होगा, दिस दिस ही रह जाएगा, ठीक है। नाउ बदलेगा देन में, हियर बदलेगा देर में, अगो बदलेगा बिफोर में, थोड़ा याद रखना है। दस सो में, हेंस आप से, देंस मतलब तब से, टुडे बदलेगा डैट डे में, टू नाइट बदलेगा डैट नाइट में। इसको लिख लीजिएगा, इनफ है, इनफ है। ओके, हाँ लिख लिया है। टुडे डैट डे में, टू नाइट डैट नाइट में, this, that, these, those, now, then, here, there, ago, before, thus, so, hence, thence, today, that day, tonight, that night, ठीक है, ये सब में बदलेगा। और येस्टरडे क्या में बदलेगा? देखो कई बार ऑप्शंस देखना है ना, कई बार ऑप्शंस में ना येस्टरडे द डे दैट नहीं है, द डे बिफोर भी आ जाता है, बट जनरली येस्टरडे बदलता है प्रीवियस डे में, ठीक है। जनरली हमारा येस्टरडे बदलेगा प्रीवियस डे में, लेकिन कभी-कभी द डे बिफोर में भी आ जाता है। टुमारो क्या में बदलेगा? नेक्स्ट डे में, टुमारो नेक्स्ट डे में बदलेगा। और लास्ट नाइट क्या में बदलेगा? ये छोड़ो, यहाँ पे लिखो लास्ट नाइट बदलेगा द प्रीवियस नाइट। हम प्रीवियस नाइट को प्रायोरिटी देते हैं, द प्रीवियस नाइट या द नाइट बिफोर भी हो सकता है ऑप्शन में। जैसे येस्टरडे में किया है ना, येस्टरडे में द डे बिफोर है, वैसे ही last night the night before. वैसे मेन आपको ऑप्शन में ज्यादा प्रीवियस नाइट और प्रीवियस डे ही रहता है। नेक्स्ट डे क्या में बदलता है? देखो देखो टुमारो बदलता है नेक्स्ट डे, और नेक्स्ट डे बदलता है following day, following day, following day. लेकिन कभी-कभी आप देखोगे ना, इन्होंने टुमारो को भी फॉलोइंग डे में ही डाल देता है। वैसे, वैसे टुमारो बदलता है, tomorrow changes to next day, ठीक है, टुमारो नेक्स्ट डे में बदलता है और नेक्स्ट डे बदलता है फॉलोइंग डे में। इसलिए बता रही हूँ ताकि कंफ्यूज ना हो। कभी-कभी ये क्या करते हैं ना, टुमारो का, टुमारो का नेक्स्ट डे क्या ना करके फॉलोइंग डे कर देते हैं, वो भी करेक्ट है। अगर कोई ऑप्शन में टुमारो का नेक्स्ट डे नहीं दिया है, फॉलोइंग डे भी दिया है, दैट इज ऑल्सो करेक्ट। हाँ, previous night, yesterday, previous day, ठीक है, tomorrow next day, next day previous day में, नेक्स्ट डे फॉलोइंग डे में बदलता है, बट कभी-कभी टुमारो को भी फॉलोइंग डे में ही डाल देते हैं। तो this will change only on the conditions, this words will change only on the condition when the reporting verb is in past tense. When the reporting verb is in present tense, the words will not change. Adverb का क्लास होगा ना, एडवर्ब का बारी बारी से होगा। देखो, the boy said I am glad to be here this evening, तो ठीक है, the boy said that, the boy said that. I कौन सा पर्सन है? आई फर्स्ट पर्सन है, और first person according to subject, boy के लिए मैंने ही लगा दिया, बार बार बॉय रिपीट ना हो, नाउन रिपीट ना हो, उसके बदले प्रोनाउन लगा दिया। I, he was glad, I am glad बदल गया, प्रेजेंट बदल गया पास्ट में, टू बी सही है, हियर बदल गया देर में, और दिस बदल गया दैट में।
दिस बदल गया दैट में। I am glad to be there, I was glad to, he was glad to be there that evening. Will would में बदल जाता है, मे माइट में बदल जाता है, ठीक है। She said I will go to Delhi next week. She said that, ये फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, she हो गया, और विल का पास्ट टेंस वुड हो गया, मॉडल वर्ब के साथ V one. She will go to Delhi next week, क्या में बदलेगा? नेक्स्ट वीक बदल गया following week, following week, following, ठीक है। आ, इसका देखो, इसका आप हड़बड़ी में क्या करोगे, the man says to him, हड़बड़ी में क्या करोगे, द मैन टेल्स हिम, यहाँ विल को वुड में बदल दोगे, यहाँ दिस को दैट में बदल दोगे, बट ऐसा करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ का रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है। अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है ना, तब मत बदलना दिस को दैट में। रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में रहेगा ना, तभी हियर देयर में बदलेगा, दिस दैट में बदलेगा, नेक्स्ट डे फॉलोइंग डे में बदलेगा। बट यहाँ का reporting verb is in present tense, ठीक है। तो द मैन टेल्स हिम, सब्जेक्ट ने ऑब्जेक्ट से बोला, the man tells him that, I first, बाकी सारा चीज बदलना, आई फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, man ने ही लगा दिया। यहाँ विल को वुड मत करना, ठीक है, आ, यहाँ पे द मत रखो, और यहाँ दिस को दैट मत करना, दिस को दैट नहीं करोगे क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है, कोई भी चीज नहीं बदलेगा। He would do this work. चलो ये भी हो गया। अभी मैं हाँ थोड़ा सा और बता दूं, फिर पीछे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। अब देखो, अभी तक तो हम लोग बहुत बेसिक पढ़ रहे थे, बेसिक पढ़ रहे थे, और, और आप देख रहे देख रहे थे हर, हर रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर वाला टे, टेंस मैंने सिंपल प्रेजेंट रखा था और सिंपल प्रेजेंट को पास्ट में बदलते जा रही थी। बट ऐसा ज़रूरी नहीं है ना कि हर समय प्रेजेंट ही आए, बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। ओके, हर मतलब अलग अलग टेंस में होगा। याद रखना है कि अगर हमारे reporting, reported speech inverted commas के अंदर वाला वाक्य का टेंस सिंपल प्रेजेंट में है तो वो क्या में बदलेगा, सिंपल पास्ट में। ये कब होगा? जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगा। जब रिपोर्टिंग वर्ब पहला दिन ही पढ़ा दिया था, जब रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है तो कोई चेंजेस नहीं होने वाले, ठीक है। लेकिन अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है ना, तो रिपोर्टेड स्पीच के अंदर वाला जो सेंटेंस का टेंस सिंपल पास्ट में बदलेगा। Simple present, simple past, present continuous past continuous में बदलता है, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदलता है। कुछ नहीं करना है, सिर्फ सिंपल प्रेजेंट का जो इज एम आर है ना, सिंपल प्रेजेंट का इज एम आर है, उसको क्या में बदल देना, वॉज वर में। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का is am are plus I N G है ना, उसको क्या में कर देना, वॉज या वर प्लस आई एन जी।
उसमें कर देना। प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब क्या है? हैज या हैव प्लस वी थ्री, तो पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस वी थ्री कर देना। और present perfect continuous past perfect continuous में बदलेगा। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का मतलब क्या है? Has have plus been plus I N G. अब इसको हैज हैव की जगह कर देना had plus been plus I N G. Easy, अभी तो क्वेश्चंस करवाऊंगी, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट में इज एम आर को वॉज वर में बदल दो, प्रेजेंट कंटिन्यूअस पास्ट कंटिन्यूअस में बदलेगा, is am are I N G was were plus I N G. Present perfect past perfect में बदल जाएगा। पास्ट परफेक्ट का मतलब ये हैज हैव था वी थ्री, ये हैड प्लस वी थ्री, ठीक है। अभी हम क्वेश्चंस करेंगे, ये पहले मुझे बता लेने दीजिए। कुछ तो वैसे ही परेशान रहते हैं, पता नहीं क्या परेशानी रहता है पढ़ते समय। बिगिनर का बैच चाहिए था सबको, असली डेडिकेशन ना पेड बैचेस में ही होते हैं, ठीक है। असली डेडिकेशन ना पेड बैचेस में ही होते हैं, यहाँ तो सब बातचीत में बिजी है। तो ये हो गया, अब आ जाओ। अब अगर हमारा हमारा अभी तो हमने प्रेजेंट वाला किया, अगर हमारा वाक्य सिंपल पास्ट में हो तो वो क्या में बदल जाएगा? पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट मतलब हैड प्लस वी, ठीक है। अगर हमारा वाक्य, अच्छा यहाँ पे गलत हो गया, अगर हमारा वाक्य पास्ट कंटिन्यूअस में हो, ठीक है, पास्ट कंटिन्यूअस क्या में बदलेगा? Past perfect continuous, past perfect continuous. और पास्ट परफेक्ट में है ना तो कोई चेंजेस नहीं होगा, वो भी पास्ट परफेक्ट ही रह जाएगा। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में भी है तो वो भी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस ही रह जाएगा, सेम सेम। हमको बस ध्यान रहो। अभी अभी simple present, simple past, present continuous, past continuous, present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous, और सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में, और past continuous past perfect continuous में, और इन दोनों का कुछ बदलने के लिए बचा ही नहीं। ये पास्ट परफेक्ट है, past perfect, past perfect continuous है, past perfect continuous, no change, no change. चलो अब अभी मैंने जितना भी पढ़ाया ना इस पे बेस्ड क्वेश्चंस करवा देती हूँ। फ्रेजल वर्ब की क्लास थर्सडे और फ्राइडे होने वाली, नो चेंज। अभी हमने जितना भी पढ़ा ना आम, उस पर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। देखो मैंने आपको बोला था ना कि टीचर के लिए ना ऑप्शंस लिखना पॉसिबल नहीं है, इसलिए टीचर छोटे छोटे सेंटेंसेस दे के आप, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली प्रैक्टिस तो इससे हो। हम्म, बताओ आंसर बताओ। The chairman of the selection committee said, chairman ने बोला, प्रैक्टिस तो लेंदी सेंटेंस में होगा ना। We shall finalise the rest of our team after we have selected the skipper. एक चीज मुझे बताना है, जब मैंने आपको वो पढ़ाया था ना, क्या पढ़ाया था, कहाँ पे जगह बना, हम्म, अब मुझे बताओ कि शैल का पास्ट कब होता है, शैल का पास्ट क्या होता है?
मेरे को बताना शैल का पास्ट, शैल का पास्ट क्या होता है? जब कंटेंट में मैंने कोई भेदभाव नहीं किया है, सेम पढ़ा रही हूँ, तो आपको सिलेक्शन में भी कोई भेदभाव नहीं करना है। क्लास में डेकोरम, सीरियसनेस भी मेंटेन करना है। शैल का पास्ट याद रखना, शैल का पास्ट शुड भी हो सकता है और शैल का पास्ट वुड भी होता है, दोनों होता है, ठीक है। शुड वगैरह जनरली एडवाइस वगैरह में कर देते हैं, दोनों होता है। शैल का पास्ट हमेशा शुड ही नहीं होता है। <laughs> अगर शैल का पास्ट, शैल का पास्ट अगर शुड होता तो यहाँ पे ऑप्शन देखो, अगर शैल का पास्ट शुड होता तो यहाँ पे ऑप्शन वुड क्यों रहता? सारे ऑप्शन में, सारे ऑप्शन में वुड दिया है, शैल का पास्ट वुड भी होता है। सारे शुड तो एक जगह भी नहीं है, वुड है, वुड है। ये मैंने आपको मॉडल वर्ब में बहुत डिटेल में पढ़ा दिया है, देख लेना क्लास। चलो द चेयरमैन ऑफ द, अब अब पहले तो हमें चेक करना है, हमें क्या चेक करना है कि हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है ना, हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, इसका मतलब है कि टेंस बदलेगा, टेंस बदलेगा। और यहाँ हैव सेलेक्टेड है, हैव सेलेक्टेड तो प्रेजेंट परफेक्ट है और प्रेजेंट परफेक्ट तो पास्ट परफेक्ट में बदलना चाहिए, बट यहाँ भी हैव सेलेक्टेड छोड़ दिया, गलत है, ये गलत है। यहाँ भी हैव सेलेक्टेड छोड़ दिया है, गलत है। यहाँ भी सेलेक्टेड कर दिया, ये तो सिंपल पास्ट कर दिया, ये भी गलत। Answer is 4। The pilot said please don't panic but tighten your seat belts. डरो मत, अपने अपने सीट बेल्ट बांध लो। फटाफट अपने ऑप्शंस देखिए, अपने the the passenger told to the, मेरे को क्या दिख रहा है, मेरे को यहाँ टोल्ड दिख रहा है पैसेंजर ने, देखो अंडरस्टूड है। अब बोलोगे कि मैम यहाँ तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, तो ऑब्जेक्ट कहाँ से डाल दिया? अंडरस्टूड है, ऑब्जेक्ट नहीं भी है ना, अंडरस्टूड है कि पैसेंजर को ही बोला है, ठीक है, पैसेंजर्स को ही बोला है, अपने से भी डाल दिया, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहला ऑप्शन छाट लो, टोल्ड के साथ टू नहीं होता है, ये तो हट गया। दूसरा, दूसरा देखो, the pilot told the passengers not to panic but tighten their seat belts. देख लो, टू नॉट यहाँ पे दिख रहा है ना, मेरे को दिख रहा है यहाँ पे, हम्म, हम्म, मेरे को यहाँ पे टू नॉट पैनिक दिख रहा है, टू नॉट पैनिक, और यहाँ पे दिख रहा है नॉट टू पैनिक। और मेरे को एक और क्या चीज दिख रहा है, मेरे को दिख रहा है, हाँ, यहाँ पे दिख रहा है योर सीट बेल्ट्स, यहाँ पे देयर सीट बेल्ट्स और their seat belts. Your seat belts भी नहीं होगा ना, होगा, but tighten your seat belts. Your seat belts मतलब किसके सीट बेल्ट, पैसेंजर के, तो योर देयर में बदलेगा ना, योर सीट बेल्ट्स मतलब देयर सीट बेल्ट्स में बदलेगा, तो ये भी हट गया, ये भी हट गया। अब बताओ, अब क्या डिफरेंस दिख रहा है यहाँ पे? हाँ, टू नॉट पैनिक नहीं होगा, नॉट टू पैनिक होगा, नॉट टू। इन्फिनेटिव को स्प्लिट नहीं करना है, इन्फिनेटिव होने के लिए ना टू के तुरंत बाद वी वन चाहिए, बट यहाँ तो बीच में नॉट लगा। Answer is fourth, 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 fourth.
The pilot told the passengers not to panic but to tighten their seat belts. और यहाँ तो इंस्टेड इंस्टेड भी अपने से लगा दिया, ठीक है। Next, I shall remain here and the tailor won't be able to find me, said she. I shall remain here and the tailor won't be able to find me. इसको देखो, जब भी एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस आते हैं ना, मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चंस आते हैं, तो ऑप्शंस को देखिए। यहाँ शुड लगाया, यहाँ शुड लगाया, यहाँ वुड लगाया, यहाँ कुड लगाया। गलती से भी शैल का पास्ट टेंस कुड तो होता ही नहीं है, तो ये तो वैसे ही हट गया। शैल का पास्ट टेंस या तो शुड होता है या तो वुड होता है, बट यहाँ एडवाइस वगैरह देने वाला सेंस नहीं आ रहा है ना, तो शुड मत लगाना। She should remain मतलब उसको वहाँ रहना चाहिए, but she said that she would remain and the tailor won't be able to find her. और ये देखो, ये शी कौन सा पर्सन है, हाँ, and the tailor won't be able to find me, ये मी फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, she नहीं रहना चाहिए, हर रहना चाहिए। यहाँ तो वैसे ही गड़बड़ कर दी। हाँ, यहाँ शुड नहीं होगा, शुड तो she should remain, she should remain मतलब उसको वहाँ रहना चाहिए, और she would remain मतलब वो वहाँ रहेगी। यहाँ पे शैल का पास्ट वुड हो। He said to me you are getting lazy day by day, you are getting lazy day by day. उसने मुझसे कहा, ये देखो, you are getting lazy, you are getting lazy क्या है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, और प्रेजेंट कंटिन्यूअस क्या में बदलेगा, पास्ट कंटिन्यूअस में। देखो यहाँ तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस ही छोड़ दिया, यहाँ तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस कर दिया, और यहाँ you second person है, second person according to object, object में मी है, इसी का आई बनेगा, यू नहीं I. Next, the prime minister said at a meeting there is no need of a working president for the party now. अच्छा क्वेश्चन है, आंसर बताइए, जैसा क्वेश्चन जैसा ऑप्शन वैसा आंसर। और सेशंस अच्छे लगे तो लाइक भी करते जाना है, इंटरेस्ट में तो आते हो A to Z, A to Z, और जैसे ए टू जेड का शुरू होता है ना, उसके बाद सब थक जाते हो। लेंदी दिख रहा है, the prime minister told a meeting, the prime minister said at a meeting, the prime minister told a meeting. अब मेरे को क्या क्या दिख रहा है, prime minister told a meeting, prime minister said at a meeting, the prime minister told a meeting और the prime minister addressed a meeting. मेरे को ये लिख रहा है, मेरे को ये दिख रहा है। और दूसरा ये जो नाव है, ठीक है, ये नाव क्या में बदलेगा, नाव तो then में बदलेगा ना, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है। और प्राइम मिनिस्टर मीटिंग को नहीं बोलेंगे, जैसे you told me, आप मुझे कुछ बोल सकते हो, बट प्राइम मिनिस्टर मीटिंग को थोड़ी बोलोगे, टोल्ड अ मीटिंग नहीं होगा। अगर ऐसा रहता है ना, prime minister told a meeting नहीं होता, the prime minister told at a meeting, ठीक है, मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर ने बोला, मीटिंग को नहीं बोला। तो यहाँ तो वैसे भी एट भी लगना चाहिए था और नाउ देन में लगना चाहिए था, ये तो वैसे ही हट गया। और ये भी हट गया ना, the prime minister told a meeting नहीं होगा, टोल्ड एट अ मीटिंग, ये भी हट गया। हाँ, अब आपके पास दो ऑप्शन बचा। The prime minister said at a meeting that there was no need of a working president then, that there was no need of a working president for the party then. हाँ, हम एड्रेस कर सकते हैं, ठीक है, मीटिंग को संबोधित कर सकते हैं। आप बोलोगे मैम ये वर्ड कहाँ से आ गया, ये भी करेक्ट हो सकता था। प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग में कहा और यहाँ प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग को संबोधित किया। एड्रेस के साथ एड्रेस्ड एट अ मीटिंग लगाने की जरूरत नहीं है, आप मीटिंग को संबोधित कर सकते हो, तो ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे for the party, for the party then, लेकिन यहाँ पे ना इन्होंने for the party of a working president, ये फॉर द पार्टी हटा दिया और यहाँ पे रखा, यही हो। अगर, अगर फॉर द पार्टी इसमें भी लगा होता ना तो ये भी करेक्ट हो जाता, ये भी करेक्ट हो जाता। ओके, कभी-कभी हम क्या करते हैं, सेंटेंस को सेंस को, सेंटेंस के सेंस को ध्यान में रखते हुए टोल्ड और, अ, सेड को एड्रेस में भी बदल सकते हो, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मीटिंग को संबोधित कर सकते हैं। अगर फॉर द पार्टी यहाँ रहता तो ये भी सही होता। I said to her, all your faults will be pardoned if you confess them. अगर आप अपनी सारी गलती स्वीकार कर लोगे ना, सारी गलती माफ हो जाएगी। फटाफट बोलते जाइए आंसर, क्लास को अब खत्म करेंगे हम, टाइम लगेगा, अगर हड़बड़ी में नहीं पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है थोड़ा तो टाइम देना होगा। I told her, I told her, मेरे को क्या दिख रहा है, ऑल हर, हाँ मेरे को ये दिख रहा है कि विल है, विल तो वुड में बदलेगा ना क्योंकि ये पास्ट में है, तो विल तो वुड में बदलेगा, विल विल छोड़ दिया। अपना दो ऑप्शंस को हटा लो ना। If she, I told her that all her faults would have to be pardoned, would have कहाँ से लगा दिया, सिंपली विल है तो विल को वुड में करो ना, डी नहीं है, डी नहीं है, would have to be, have to अपने से लगा दिया। The queen said to her son you must go to the forest, ठीक है, you must go to the forest and remain. School level में ऐसा वाला नहीं आता है, स्कूल में ना एक्टिव से पैसिव बनाने के लिए खुद से लिख के आता है, एग्जाम्स में ऑप्शंस के साथ आता है। The queen said to her son you must go to the forest, जाओ फॉरेस्ट जाओ और वहाँ तब तक रहना ना जब तक तुम्हारे फादर तुम्हें कॉल यू, अ, बुलाते नहीं। हम अपने ऑप्शंस को छांट लेंगे, अपने ऑप्शंस को कैसे छाटेंगे, ये हमारा पास्ट टेंस है तो कॉल्स नहीं रहेगा ना, कॉल्ड होना चाहिए, तो ये ऑप्शन को तो हटा ही दो। हाँ ये ऑप्शन को तो हटा ही दो। दूसरा, दूसरा मेरे को क्या दिख रहा है, मेरे को दिख रहा है यहाँ पे ही और यहाँ पे दिख रहा है यू। ये यू कौन सा पर्सन है, यू सेकेंड पर्सन है, second person according to object, तो यहाँ पे ही होना चाहिए था ना, ये भी हट गया। अपने ऑप्शंस को जितना ज़्यादा कम करोगे उतना इजीली आंसर पे पहुंच जाओगे। हाँ, the queen told her son to go to the forest and remained there. अब देखो यहाँ पे यहाँ पे रिमेन है और यहाँ पे रिमेन्ड है। अब ये एंड से जुड़ा है, एंड से जुड़ा है और कंजंक्शन सबसे वफादार टॉपिक होता है। जब ये we to है ना, ये we to, अब देखो कि ये रिमेन किससे जुड़ रहा है, ये रिमेन गो से जुड़ रहा है, बट ये तो वी वन है कि वहां जाओ और वहां रहो, ये तो वी वन है, तो एंड रहता तो यहाँ भी तो वी वन होना चाहिए, बट यहाँ तो we to कर दिया, तो ये सही है ना। कहाँ चला गया, हाँ ये वी वन ठीक है, और एंड से जुड़ा है ये भी वी वन, तो आंसर यही second second second. Socrates said virtue is its own reward. ये तो एक कहावत है, जल्दी जल्दी बिना जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तो कुछ समझ में नहीं आएगा, जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे समझ में नहीं आएगा, इसलिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। जब कुछ चीज़ पढ़ो उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस कर लीजिए। और ये जो ना आप लोग इतना हड़बड़ी कर रहे हो ना, ये बैच बार बार आने वाला नहीं है, ये यूट्यूब पे एक परमानेंट बैच रहेगा, ए टू जेड वोकैब की तरह ए टू जेड ग्रामर। तो इसको ना आप लोग चाहोगे मैम जल्दी जल्दी करवा दीजिए, नहीं, ये डिटेल में होगा। हम्म, क्या होगा, that virtue is its own reward. Tense नहीं बदलोगे ना, टेंस नहीं बदलना, टेंस बदल दिया है और इसको तो छेड़छाड़ करनी ही नहीं है। इन्होंने पास्ट में बोला है ना, बट इन्होंने प्रेजेंट रख दिया। He said it used to be a lovely quiet street. हाँ अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे, ये एक बहुत सुंदर शांत सड़क हुआ करता था, ये एक बहुत सुंदर शांत सड़क हुआ करता था। आंसर बताना, एक दो, एक दो याद। ही इंक्वायर्ड, इंक्वायर्ड का मतलब है पूछताछ करना, और वेदर में डाउट है, यहाँ ये सब होगा ही नहीं, हमें that, that चाहिए ना, वेदर तो लगाएंगे ही, वेदर हम प्रश्नवाचक सेंटेंस में लगाए। और यहाँ पे इट है और इट थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं होगा, तो देर तो रखोगे नहीं, इट रखो। चलो बताओ। अरे नहीं, देयर यूज टू बी कहाँ से लगा दोगे, इट, इट को सबका आंसर थर्ड ही है। यस वन और टू। अब ये आपके दिमाग में आएगा ना, आपके दिमाग में आएगा मैम ये यूज टू तो पास्ट टेंस है। सबसे पहले, सबसे पहले ये क्वेश्चन गलत इसलिए है, ये वाला जो आप लगा रहे हो ना ये गलत है, ये गलत है, गलत है, गलत है। फर्स्ट वाला ही आंसर होगा। क्यों? ये यूज्ड पास्ट टेंस बता रहा है, तो आपके दिमाग में आएगा ना कि अगर ये पास्ट टेंस बता रहा है तो, अ, सिंपल पास्ट, सिंपल पास्ट तो पास्ट परफेक्ट में बदलना चाहिए ना, हैड प्लस वी थ्री लगाओ, पास्ट परफेक्ट में बदलोगे ना, यही सोचोगे कि ये सिंपल पास्ट है तो इसको पास्ट परफेक्ट बना दे, हैड प्लस वी थ्री लगा दिया। ये यूज टू कभी भी वी थ्री का काम थोड़ी कर रहा है, यूज टू वी थ्री का काम थोड़ी करेगा यहाँ पे। ओके, यूज टू जो होता है ना, या तो ये वाक्य में मॉडल का काम करता है, या तो ये एडजेक्टिव का काम करता है, या तो पैसिव में वी थ्री का काम करता है। तो यहाँ जो यूज टू था ना, सेकंड वाला गड़बड़ इसलिए भी है कि यहाँ यूज टू मॉडल वर्ब था, यहाँ यूज टू मॉडल वर्ब था, मॉडल वर्ब है तो आपको भी इसको मॉडल ही रखना है। अब आपने इसको मॉडल नहीं रखा, मॉडल होने के लिए तो ऑक्सिलरी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपने हैड लगा दिया तो गलत है। और ये एक फैक्ट है, ठीक है, कि ये एक बहुत श-, शांत सड़क हुआ करता था, तो एक जनरल बात कही जा रही है उस सड़क के बारे में, फैक्ट कहा जा रहा है, तो इसका टेंस मत बदलना, टेंस मत बदलना, कोई चेंज नहीं होगा। Anil said Ali deserve the prize, क्योंकि अभी मैंने जितना भी आपको पढ़ाया है ना, जब तक सेंटेंस नहीं बनाओगे नहीं समझ में आएगा। अली डिजर्व्ड, सिंपल पास्ट है, तो क्या में बदलेगा? पास्ट परफेक्ट में, सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में बदलेगा। आई वार्न्ड हर, हाँ अब देखो अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक हम direct से indirect कर रहे थे, लेकिन इन्होंने क्या किया है ना, सेंटेंस को indirect में दे दिया है, उल्टा भी आ सकता है। अब आपको direct में बदलना है, direct में बदलना। ही I warned her that I could no longer tolerate her coming late. मैंने उसको वार्न किया कि मैं, मुझे तुम्हारा देर आना मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। Direct बनाना है, उल्टा भी कर सकते हैं। मेरे को यहाँ पे ही दिख रहा है, ठीक है, मेरे को यहाँ पे आई दिख रहा है, आई दिख रहा है, यू दिख रहा है। अब इसके बेसिस पे तो मैं आधा ऑप्शन छांट लूँगी, आधा ऑप्शन छांट लूँगी। और मेरे को और क्या क्या दिख रहा है, मेरे को यहाँ पे माई कमिंग दिख रहा है, योर कमिंग दिख रहा है, हर कमिंग दिख रहा है, शी कमिंग दिख रहा है। इसके बेसिस पे ऑप्शन छांट लोगे आप। ये देखो, ये आई, यहाँ पे आई लगा है, आई लगा है, इसका मतलब है, आ, इसका मतलब है ना, ये यहाँ से करके देखो, ये यू सेकेंड पर्सन है और second person according to object, तो यहाँ पे मैं शी लगाती, अगर ये ऑप्शन होता ना तो यहाँ पे शी आता, बट ये होगा नहीं। यहाँ पे देखो आई फर्स्ट पर्सन है और first person according to subject I, इसका मतलब है ये हो सकता है, यहाँ भी आई लगा, ये हो सकता है, ठीक है। और ये ही तो थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन में तो चेंज नहीं होगा ना, तो यहाँ भी ही ही रहता है, ये भी हट गया, ये भी हट गया, दो तो हट गया है, ठीक है, दो हट गया है, ठीक है। अब, अब हम देखते हैं, या तो आई होगा ना, आई फर्स्ट पर्सन है, first, first person according to subject यहाँ भी आई है, first person according to subject यहाँ भी आई है। अब डिफरेंस क्या में है, आपको मैंने जब जीरंड पढ़ाया था, आ, ये जीरंड है, आपको मैंने जब जीरंड पढ़ाया था आपको याद होगा वर्ब चैप्टर में कि जीरंड के पहले कोई भी प्रोनाउन आया उसका केस ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, बट she तो सब्जेक्टिव है, हमें तो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए ना। शी कमिंग नहीं, योर कमिंग। और ये जो हर कमिंग है ना, ये जो हर कमिंग, ठीक है, आई कैन, कहाँ चला गया, हाँ, योर कमिंग, तुम्हारा आना, योर, योर सेकेंड पर्सन है, योर कमिंग ही तो जाके हर कमिंग में बदलेगा, इस बेसिस पे भी छाट सकते हो। तो answer is, um, second, second, third नहीं होगा, शी कमिंग नहीं है, I can not tolerate her coming late, she coming late नहीं होगा, पॉजेसिव आए, बी आंसर होगा।
I said to my mother, I'll certainly take you to Bangalore this week. It's a game of practice. Whenever you prepare for any competitive exams, na, irrespective of the fact how many times you have covered the syllabus. Okay, if you are preparing for any exam, okay, जितना भी बार आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। Even if you have taken coaching from 3 to 4 teachers, but, um, if you haven't done any practice and all ना, तो you will land yourself in the position from where you started. Okay, next वाला देखो। Uh, I said to my mother, I will certainly. Will would में बदलेगा, चलो बदल दिए would में, would में, would में, would. अब मेरे को क्या दिख रहा है, I first person है और first person according to subject, तो I रहना चाहिए ना, यहाँ पे ही डाल दिया, I रहना चाहिए था, यहाँ भी she डाल दिया, तो या तो सेकंड होगा या तो फोर्थ होगा। I told to my mother नहीं होगा, I told my mother I would that I would certainly take her, told के साथ टू नहीं होगा, बी हो गया। मैंने, मैंने narration का ना, आप narration का इस चैनल पे जाओगे, मैंने narration का और वॉइस का कुछ ऑसम क्वेश्चंस करवाया है, उसको भी जाके देख लीजिएगा। अब बार-बार एक ही चीज़ करवाना टाइम वेस्ट है, ठीक है। आप जाइए इस चैनल पे, मैंने कुछ ऑप्शन बेस्ड वाले आंसर टाइप वाला क्वेश्चंस करवाया, कुछ ऑसम क्वेश्चंस करवाया है जो थोड़ा सा रूल से हट कर है, जो थोड़ा ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर डिसाइड करने वाला है, दोनों का देख लीजिएगा, ठीक है। वॉइस चैप्टर का भी देख लीजिएगा, narration का भी ऑसम क्वेश्चन टाइप करिएगा ना मेरे चैनल पे जाके, some awesome questions of voice वहाँ भी मिल जाएगा, सम ऑसम क्वेश्चंस ऑफ narration वहाँ बहुत पहले करवाया है, उसको भी कर लीजिएगा, वो थोड़ा सा हटके है, अब उसको रिपीट करना टाइम वेस्ट है। The prime minister said no one would be allowed to disturb the peace, किसी को अलाउ नहीं किया जाएगा शांति डिस्टर्ब करने के लिए, सब प्रैक्टिस करना। अभी narration खत्म थोड़ी हुआ है, अभी तो narration का बस एक हिस्सा पढ़ा है, अभी तो narration 2-3 दिन और चले। हाँ बताओ, the prime minister said we, uh, we would, we no one will disturb the peace, no one can, can, can लेती ना, ये indirect है, इसका direct बनाना। जब कैन लेती तो यहाँ पे कुड आता ना, बट यहाँ तो कुड है नहीं, ये तो हट गया। और विल का ही वुड होता है ना, और शैल का भी वुड होता है, शैल का भी वुड हो जाता है और विल का भी वुड हो जाता है, ये तो रहेगा नहीं, ये भी हट गया, दो ही बचा। The prime minister said we shall not allow anyone to disturb the peace, no one will disturb the peace. हाँ यहाँ पे क्या किया है ना, वुड भी हमारे ऑप्शन में अलाउड वगैरह है, किसी को अलाउ नहीं किया जाएगा शांति को भंग करने के लिए, और नो वन विल डिस्टर्ब तो मतलब कोई नहीं करेगा। यहाँ बोला जा रहा है कोई अलाउ नहीं करेगा, अलाउ वर्ड डालोगे ना तभी तो जाके यहाँ पे ये हो।
कहाँ चला गया? वी शैल नॉट अलाउ, ये वन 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 होगा, सी नहीं होगा। सी में अलाउ वर्ड कहाँ है? कहीं है नहीं ना, यहाँ पे है। आ, मैंने आपको लास्ट क्लास आ, हम लोगों ने कुछ प्रैक्टिस भी किया था, ठीक है। लास्ट क्लास हमने क्या प्रैक्टिस किया था कि सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में बदलता है, present perfect past, present continuous past पर कंटिन्यूअस में बदलता है, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदलता है, और present continuous present perfect continuous past perfect continuous में बदलता है। वो सब कर लिया था। आज हम अलग अलग करेंगे, ठीक है। आज हम करेंगे direct indirect of interrogative sentences, ठीक है। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस किसको बोलते हैं? Interrogative sentences are the sentences ending with a question mark. प्रश्नवाचक सेंटेंस का direct indirect करने वाले हैं, ओके। हाँ देख रही हूँ मैं, मैं सोचा ना तो बहुत दिनों से क्लोज टेस्ट PQRS नहीं करवाया, वेंसडे को उसका सीरीज कर दूँ। तो इंटर इंटरोगेटिव सेंटेंस अभी तक आपने देखा कि direct से indirect बनाते समय हम कौन सा कंजंक्शन लगा रहे थे? दैट, ठीक है। Direct से indirect बनाते समय हम दैट कंजंक्शन का यूज कर रहे थे, बट इंटरोगेटिव सेंटेंस में ना, प्रश्नवाचक सेंटेंस में दैट का यूज नहीं होगा, ठीक है। दैट का यूज नहीं होगा। प्रश्नवाचक सेंटेंस में ना वही डब्ल्यू एच वर्ड कंजंक्शन का काम कर जाता है, इसलिए हम दैट का यूज नहीं करते हैं। लेकिन लेकिन एक दो चीज याद रखना कि ये जो इंटरोगेटिव सेंटेंस होता है ना, ये व्हाट डब्ल्यू एच फैमिली से भी स्टार्ट हो सकता है। डब्ल्यू एच फैमिली में क्या आता है? What are you doing, how are you, अरे what are you doing, how are you, where are you going, why haven't you completed the work, ठीक है, वेयर, ये तो डब्ल्यू एच फैमिली हो गया। हमारा जो प्रश्नवाचक सेंटेंस है ना, इसका रेंज बहुत बड़ा है। ये what how when से भी शुरू हो सकता है, ये हैज हैव से भी प्रश्नवाचक शुरू हो सकता है। Have you done the work, has he completed the work, has have had से भी शुरू हो सकता है। Did he help you, do they help you, will you help me, would I have a glass of water. तो हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस का बहुत बड़ा फैमिली है। एक इंटरो प्रश्नवाचक में एक, एक दो फैमिलीज होते हैं। एक तो डब्ल्यू एच फैमिली होता है, ठीक है, जो हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस है ना, उसका दो फैमिली होता है। एक होता है डब्ल्यू एच फैमिली, प्रश्नवाचक सेंटेंस में देख लेना है कि प्रश्नवाचक सेंटेंस कौन सा फैमिली का। एक डब्ल्यू एच फैमिली होता है और एक होता है yes no family. Yes no family क्या होता है मैं बता रही हूँ। ये जो डब्ल्यू एच फैमिली वाला इंटरोगेटिव सेंटेंस कौन सा होता है? जो व्हाट व्हेन हाउ से स्टार्ट हो। ये डब्ल्यू एच फैमिली में दैट कंजंक्शन यूज नहीं होता है, और दैट तो इस यस नो फैमिली में भी नहीं होता है, but but W H family में ना नो कंजंक्शन, हम डब्ल्यू एच फैमिली में कोई कंजंक्शन का यूज करते ही नहीं। जितने भी डब्ल्यू एच फैमिली वाले इंटरोगेटिव सेंटेंसेस है उसमें कोई कंजंक्शन यूज नहीं होगा, ना दैट यूज होगा ना कुछ भी, क्योंकि यही डब्ल्यू एच वर्ड, ठीक है, यही डब्ल्यू एच वर्ड कंजंक्शन का काम कर जाता है, इसलिए दोबारा कोई कंजंक्शन लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन यस नो फैमिली किसको बोलते हैं? जैसे मैंने बोला व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या कर रहे हो, तो आप मुझे कोई ना कोई जवाब दोगे ना, ma'am I am studying, I am teaching, I am sleeping, कुछ भी हो सकता है। लेकिन यस नो फैमिली किसको बोलते हैं? जैसे मैंने बोला विल यू हेल्प मी, आपका जवाब ना में भी आ सकता है, आपका जवाब हाँ में भी आ सकता है। Did you complete the work, आप यस भी बोल सकते हो, नो भी बोल सकते हो, तो इसीलिए इसको यस नो फैमिली बोलते हैं। Shall I help you, will you help me, had you completed the work, ठीक है, कैन आई हेल्प यू, तो ये सब यस नो वाला है। यस नो वाला में जवाब हाँ में भी आ सकता है, ना में भी आ सकता है। इसका मतलब है जवाब हाँ में भी आ, में भी आ सकता है, ना में भी आ सकता है। इसका मतलब है कि आपके जवाब में डाउट है, और जहाँ भी डाउट आ गया ना तो हम कौन सा कंजंक्शन यूज करते हैं, इफ या वेदर का, इफ या वेदर, इफ या वेदर। तो ये डब्ल्यू एच फैमिली में, डब्ल्यू एच फैमिली में तो डैट भी नहीं यूज होता है, इनफैक्ट डब्ल्यू एच फैमिली में कोई कंजंक्शन का यूज नहीं होता है। लेकिन यस नो फैमिली में ना डैट तो यूज नहीं होता है, बट सिंस यहाँ पे डाउट आ रहा है तो हम इफ और वेदर का यूज कर सकते हैं, इफ और वेदर यूज हो सकता है। ओके, एग्जाम जब तक एग्जाम्पल्स नहीं करोगे ना ऑप्शंस को एलिमिनेट नहीं कर पाओगे। ओके, तो ये तो इतना तो समझ में आ गया हो, ठीक है। इंटरोगेटिव सेंटेंस का दो फैमिली है, डब्ल्यू एच और यस नो। इसको यस नो क्यों बोलते हैं? क्योंकि जवाब हाँ में भी आ सकता है, ना में भी आ सकता है, और जवाब हाँ में भी आए ना में भी आए मतलब डाउट है, और डाउट के लिए इफ और वेदर। बट डब्ल्यू एच फैमिली में डैट भी नहीं लगेगा, कोई कंजंक्शन क्यों नहीं लगेगा डब्ल्यू एच फैमिली में? क्योंकि ये डब्ल्यू एच वर्ड कंजंक्शन का काम करेगा, तो यहाँ तो करेंगे ही नहीं। इनफैक्ट डैट तो किसी में नहीं लगेगा, लेकिन डब्ल्यू एच में कुछ भी नहीं लगेगा, बट यहाँ पे इफ और वेदर लगेगा, ठीक है। यही यही मैंने आपको बताया था। अब आ जाओ कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। चलो पहला क्वेश्चन, और इन्वर्जन का ध्यान रखना। अगर सेंटेंस में सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क है तो ये क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदलेगा, इन्वर्जन नहीं होगा। चलो सेंटेंस बताना। आपको बताया था ना पहला दिन, direct से indirect बनाते समय, direct से indirect बनाते समय क्वेश्चन मार्क हट जाता है, और क्वेश्चन मार्क हट जाएगा, फुल स्टॉप आ जाएगा, तो इन्वर्जन नहीं होगा। नहीं नहीं लिखना नहीं है यार, लिखना नहीं है, सब चीज़ लिखते ही रहोगे तो समझोगे कैसे।
चलो क्वेश्चन बताओ। The policeman said to him, हाँ, और एक चीज मुझे और बताना था, एक चीज मुझे और बना, बताना था, पहले ये देख लो, ये देख लो। He said to me, he said, वाला इजी वाला करवा देती। He said to me what are you doing, पहले इसको छोटा सा एक करवा देती। He said to me what are you doing, he क्या है? सब्जेक्ट, और ये क्या है? ऑब्जेक्ट। यहाँ पे ना पूछने का सेंस आ रहा है, ही ने कहा नहीं, ही ने पूछा, तो इंटरोगेटिव सेंटेंस में सेड क्या में बदल जाता है? उसने मेरे से पूछा ना व्हाट आर यू डूइंग, जैसे नॉर्मल सेंटेंस में सेड तो टोल्ड में बदल रहा था, बट इंटरोगेटिव सेंटेंस में, अ, सेड आस्क्ड में बदलेगा, और आस्क्ड के साथ टू मत लगाना, ऐसा लगा के दे देंगे ही आस्क्ड टू मी नहीं होगा, ही आस्क्ड मी। और ये कौन सा फैमिली है? ये डब्ल्यू एच फैमिली है, और डब्ल्यू एच फैमिली में दैट कंजंक्शन का काम नहीं करेगा, क्योंकि यही वाला डब्ल्यू एच कंजंक्शन का काम करेगा। ओके, ही आस्क्ड मी व्हाट, ये यू कौन सा पर्सन है? You second person, second person according to object, object में मी है, आई हो जाएगा। व्हाट एक ऑप्शन में देंगे व्हाट वाज आई डूइंग, ठीक है, और एक ऑप्शन में देंगे he asked me what I was doing. अब दोनों सेंटेंस में आपको क्या डिफरेंस दिख रहा है? ठीक है, दोनों सेंटेंस में डिफरेंस दिख रहा है कि यहाँ सब्जेक्ट के बाद वर्ब आ रहा है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आ रहा है, इसका मतलब है नो इन्वर्जन, यहाँ इन्वर्जन नहीं हो रहा है, और यहाँ सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है तो यहाँ पे इन्वर्जन हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे इन्वर्जन हो रहा है। अब चूँकि, चूँकि जो क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन पूछा गया है उसमें क्वेश्चन मार्क है, और क्वेश्चन मार्क सेंटेंस में तो इन्वर्जन चाहिए ना, सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है, क्वेश्चन मार्क सेंटेंस में तो इन्वर्जन चाहिए, बट एक्टिव से डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय ना यहाँ पे तो क्वेश्चन मार्क था, इन्वर्जन चाहिए, बट अब तो ये फुल स्टॉप में बदल गया, और फुल स्टॉप वाले सेंटेंस में इन्वर्जन नहीं चाहिए, इसलिए ये गलत हो गया, ये करेक्ट, ये करेक्ट है, ठीक है। हाँ, व्हाट वाज आई डूइंग मत करिएगा, व्हाट आई वाज डूइंग, ये सब चीज़ ध्यान रखना है। सिंस यहाँ क्वेश्चन मार्क फुल स्टॉप में बदल गया और फुल स्टॉप वाले सेंटेंस में इन्वर्जन नहीं होता है, यहाँ तो क्वेश्चन मार्क था, यहाँ इन्वर्जन होगा, ठीक है, we don't need any inversion. Okay, चलो एक और करवा देते हो। ये तो यस नो, ये तो डब्ल्यू एच फैमिली है ना, अब ये, न, कुछ, ये तो डब्ल्यू एच फैमिली है, कुछ यस नो फैमिली भी कर लेते हैं। दैट कब लगता है आशुतोष, मैंने बताया है ना, नॉर्मल असर्टिव सेंटेंसेस में दैट लगता है, अफर्मेटिव सेंटेंसेस, असर्टिव स्टेटमेंट्स में दैट लगता है। यहाँ तो पूछ रहा है, अगर ये ऐसा रहता, वैसे तो सेड आस्क्ड में बदलता है, प्रश्नवाचक सेंटेंस में सेड आस्क्ड में बदलता है, बट कभी-कभी सेंटेंस का, अ, सेंस भी देखना होता है। <clears throat> मैंने लिखा the policeman, the policeman said where do you live. अच्छा इसको अलग से करूँ। <clears throat> He said, He said to his friend, will you help me? उसने अपने फ्रेंड से पूछा कि क्या मेरी आप हेल्प करोगे, विल यू हेल्प मी। ठीक है, ये कैसा क्वेश्चन है, क्या आप मेरी हेल्प करोगे? फ्रेंड का जवाब हाँ में भी आ सकता है, ना में भी आ सकता है। इसका मतलब है कि ये येस नो वाला क्वेश्चन है, और येस नो वाले क्वेश्चन में इफ और वेदर आता है, इफ और वेदर आता है। <clears throat> तो क्या होगा इसका? He said to his friend, उसने ही आस्क्ड हिज फ्रेंड, आस्क के साथ टू मत लगाना, ही आस्क्ड हिज फ्रेंड, ठीक है, इफ लगा दो या वेदर लगा दो। इफ, ये यू कौन सा पर्सन है? यू फर्स्ट, सेकंड पर्सन है, second person according to object, friend है, फ्रेंड में मेल फीमेल दोनों आ सकते हैं, मेल को मानते हैं। He asked his friend if he will, क्या में बदल जाएगा? वुड, ही वुड हेल्प, ठीक है, वुड के साथ वी वन लगाना, और मी फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, help him, him, him. A few, the few सब पढ़ा दिया है, थोड़ा सा चैनल पे जाके सर्च करो ना, अ फ्यू द फ्यू सब पढ़ चुके हो, थोड़ा सा टाइम दो, चैनल पे जाओ, आपको सब पता चलेगा। narration कल तक में मुझे लग रहा है ना ख़त्म हो जाना चाहिए। वेदर भी लगा सकते हो, इफ भी लगा सकते हो, दोनों सही है। अगर ऐसा रह, दोनों, दोनों करेक्ट है। He asked his friend, he asked his friend whether, whether he would help him, both of them are correct. अगर ये भी सही है, ये भी सही है, इफ भी सही है, वेदर भी सही है, लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा आता, ही आस्क्ड हिज फ्रेंड, ठीक है, इफ रहता या वेदर रहता, whether he would help him और नॉट। चलो बताओ आप किसको लगाते? वैसे तो दोनों सही है। ही आस्क्ड हिज फ्रेंड, अगर डाउट आ रहा है तो आप इफ भी लगा सकते हो, वेदर भी लगा सकते हो, बट आगे जाके और नॉट आ गया ना, हेल्प करोगे या नहीं करोगे, आगे जाके और नॉट आ गया तो इफ के साथ और नॉट नहीं लगता, तब हमें तो वेदर ही लगाना, वेदर वेदर। नेक्स्ट चलो, कभी कहाँ the policeman said to him, कभी कभी क्या होता है ना, यहाँ तो सेड लगाया है, लेकिन कभी कभी ऑप्शन में ना सेड की जगह अगर इंक्वायर्ड भी लगा दिया तो वो भी गलत नहीं है, द पुलिसमैन इंक्वायर्ड, ठीक है। आप बोलोगे कि मैम अभी तो आपने बोला है कि प्रश्नवाचक सेंटेंस में आप, अम, सेड लगाना, लेकिन यहाँ पूछताछ का सेंस जा रहा है ना, पुलिसमैन ने पूछताछ की कि तुम कहाँ रहते हो, तो चलो यहाँ तो ऑप्शन में सेड है, लेकिन अगर इंक्वायर्ड भी रहता तो वो भी गलत नहीं होता, पूछताछ के सेंस में इंक्वायर्ड भी लगा सकते, ठीक है। चलो मुझे बताओ, द पुलिसमैन आस्क्ड, पुलिसमैन ने पूछा वेयर डू यू लिव, तो पुलिसमैन आस्क्ड हिम वेयर, दोनों सेंटेंस में क्या डिफरेंस दिख रहा है? यहाँ सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है, सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है मतलब इन्वर्जन हो रहा है, लेकिन ये तो फुल स्टॉप सेंटेंस है ना, इन्वर्जन नहीं चाहिए। अब ही डिड लिव भी पास्ट है, ठीक है, और पास्ट टेंस है, सिंपल पास्ट, और ही लिव्ड भी पास्ट है। अब आप बोलोगे मैम दोनों तो पास्ट है और ये तो हम कर सकते हैं, पहला वाला को तो आपने इन्वर्जन के बेसिस पे छाट दिया, बट सेकंड वाला में तो इन्वर्जन नहीं हो रहा है, सब्जेक्ट के बाद वो अब आ रहा है, तो हम तो इसको ले सकते थे, बट फिर भी आंसर थर्ड है। क्यों क्यों थर्ड वाला आंसर है? जब मैंने आपको वर्ब चैप्टर पढ़ाया था ना, वहाँ पे पढ़ाया था कि डू डज डिड का, डू डज डिड का यूज ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में हम कब करते हैं, या तो सेंटेंस पॉजिटिव हो, या तो सेंटेंस, या तो सेंटेंस नेगेटिव हो, या तो इंटरोगेटिव हो। डू डज डिड का आपको याद होगा, डू डज डिड का यूज सेंटेंस में या तो सेंटेंस नेगेटिव हो या तो इंटरोगेटिव हो, प्रश्नवाचक हो। बट ये सेंटेंस प्रश्नवाचक नहीं है, ये तो फुल स्टॉप है, ना ही ये नेगेटिव है, तो यहाँ डिड का यूज नहीं होगा और ये पास्ट टेंस में चला। Lived, lived, where he lived, where he lived हो जाएगा, वेयर ही डिड लिव भी नहीं होगा, where he lived. The villager said will you listen to such a man. चलो देखो यहाँ भी वही है। द विलेजर आस्क्ड, हाँ क्या आप ऐसी मैन की बात सुनोगे, तो वुड हैव लिसेंड नहीं होगा ना, सिंपली विल को वुड कर दो, हैव लगाने की जरूरत नहीं है, और वुड के साथ we. He said Ravi why are you sounding so depressed today. Thursday Friday तो फ्रेजल वर्ब है। रवि, यहाँ रवि क्या है, मैंने आपको फर्स्ट डे बताया था ना कि कभी कभी ऑब्जेक्ट को इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर ले लेते हैं, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर ही ले लेते हैं। ही रवि से पूछा, he asked Ravi, he asked Ravi, और टोल्ड नहीं होगा ना, उसने रवि को कहा नहीं, उसने रवि से पूछा, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। चलो बताओ। और कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड के पहले दैट कंजंक्शन नहीं आता है, क्योंकि वही डब्ल्यू एच वर्ड तो कंजंक्शन का काम कर जाता है, फिर से दैट क्यों लगाओगे। और ये कौन सा फैमिली है, ये डब्ल्यू एच फैमिली है। डब्ल्यू एच फैमिली में इफ और वेदर भी नहीं आता है, ठीक है, डब्ल्यू एच में इफ और वेदर भी नहीं आता है, इसमें ये डब्ल्यू एच कंजंक्शन का काम कर जाएगा, ये होगा, ठीक है। अब बताओ, दो, दो तो हट गया, और यहाँ पे इन्वर्जन हो रहा है ना, सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है, बट ये तो फुल स्टॉप वाला सेंटेंस है, इन्वर्जन नहीं चाहिए, सो द आंसर इज दिस। और टुडे क्या में बदला है, that day. Next, he asked me what time will the sun set tomorrow. जो भी पढ़ा है उस पर बेस्ड सेंटेंसेस कर लीजिए। He asked me what time will the sun set tomorrow. Tomorrow क्या में बदलेगा, टुमारो नेक्स्ट डे में बदलेगा। सेंटेंस पास्ट में जा रहा है तो टुमारो नेक्स्ट डे में बदलेगा, टुमारो को टुमारो छोड़ दिया, ठीक है। He asked me what time, और विल है ना, विल वुड में बदलेगा, इसको तो प्रेजेंट छोड़ दिया। He asked me what time the sun would set. Inversion का खेल है सारा, जब भी इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाओगे ना तो देख लेना इन्वर्जन के बेसिस पे ऑप्शन को एलिमिनेट कर लेना। सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है, इन्वर्जन हो रहा है, बट नहीं चाहिए फुल स्टॉप वाला sentence. He asked me what time the sun would set. Very good. Tinu, where have you been all these days? कहाँ प्रिंसिपल ने, कभी कभी ना, कभी कभी ऑप्शन में पहले से ही आस्क्ड लगा रहता है, आस्क्ड लगा है तो आप भी छोड़ देना आस्क्ड ही। उसने टीनू से पूछा, टीनू हमारे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है।
देख लो पहले तो ऑप्शन फटाफट फटाफट, उतना टाइम भी नहीं लेना है। फ्रेजल वर्ब का मैंने चार क्लास ले लिया है, थर्सडे को पांचवा क्लास होगा। ये देखो सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है, इन्वर्जन नहीं चाहिए, फुल स्टॉप सेंटेंस है। सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ रहा है, इन्वर्जन नहीं चाहिए, फुल स्टॉप सेंटेंस है। और ये क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट फिर से प्रेजेंट परफेक्ट नहीं रहेगा ना, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदलेगा और these days those days में बदलेगा। Option A. Have you finished your assignment? Have you finished your assignment Meenu said her brother. Have you finished your assignment Meenu said her brother. Meenu के ब्रदर ने मीनू के मीनू से पूछा और मीनू के ब्रदर ने उससे पूछा कि क्या आपने असाइनमेंट फिनिश कर लिया है। और हैव कैसा क्वेश्चन है, यस नो फैमिली है, यस नो फैमिली। और यस नो फैमिली में क्या आएगा, इफ, इफ और इफ तो लगा ही है। फिर ऑप्शंस देख लो, आस्क मीनू इफ, और, और ये कौन सा है, यू, यू सेकेंड पर्सन है, ठीक है, यू सेकेंड पर्सन है, second person according to object, object में मीनू है, तो इफ यू हैव नहीं होगा ना। और दूसरा पास्ट टेंस है तो हैव को हैड में बदलना चाहिए था ना, ये तो वैसे ही हट गया। अब देखो यहाँ भी हैव हैड में बदलेगा, ये हट गया। और उसने सेड टू मीनू नहीं कहा, मीनू से पूछा, मीनू से पूछा। Question mark, what are you doing here she asked me, what are you doing here she asked me. She, कौन सा फैमिली है, डब्ल्यू एच फैमिली है, ठीक है, W H family. She asked what I was doing here, she asked what was I, हाँ हाँ। कभी कभी ना, कभी कभी क्या होता है ना आ, कि सेड तो, अच्छा आंसर बताओ इसका, पहले आंसर बता दो। इडियम्स एंड फ्रेजेस का बुक ना, काइंडली काइंडली कॉल, ठीक है, call call in this, call at this number double nine, he will help you to purchase the book of idiom, double nine five eight three five eight three two four, ठीक है, double nine five eight three five eight three two four. This is Saurabh, will help you to know the process for the purchase of the book. हाँ, अब आप मुझे बोलोगे कि मैम सेड तो आस्ड, आस्ड, आस्ड है ना, तो आस्ड रहना चाहिए, ठीक है, आस्ड रहना चाहिए। ये तो होगा नहीं, I am doing नहीं होगा, इसको तो प्रेजेंट ही छोड़ दिया, ठीक है। और यहाँ पे ना सेंटेंस पास्ट में जा रहा है तो इसको प्रेजेंट कर दिया, ये दो तो होगा नहीं, ये, ये दो तो हाँ फोर्थ ही होगा, क्योंकि I was doing here, here क्या में बदलना चाहिए, हियर तो देर में बदलना चाहिए, what I was doing there, there में, यहाँ तो देर में रखा है, बट कभी कभी ना she wanted to know भी डाल सकते थे। She wanted to know मतलब वो जानना चाहती थी कि मैं वहाँ क्या कर रहा था, तो जानना चाहती थी वही सेंस है ना, ये यहाँ पूछ, she asked, ये पूछ के भी तो वो जानना ही चाह रही है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर डिसाइड करें। The manager said well what can I do for you.
ये तो हटा दीजिए। क्या बात है, कमेंट्स रुक गए। ऑप्शंस को एलिमिनेट करिए। The manager wondered what he could do for him, the manager asked what he could do for him. Answer बताना है। हाँ, the manager wondered, well well what can I do for you. Answer ठीक से बताना है। डू फॉर मी कहाँ से है, मी कहाँ पे लगा है। The manager wanted to know what he could do for him, the manager wondered, wanted to know कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। फॉर मी, मी कहाँ कर रहे हो, फॉर हिम तो हर जगह लगा है, फॉर हिम तो सब जगह लगा है। The manager wanted to know, B the manager wondered what he could do for him, wondered surprise था, द मैनेजर वाज सरप्राइज्ड। अच्छे से ऑप्शंस देखिए और मुझे आंसर बताइए। सही है, सही है, सी होगा, सी होगा, सी आंसर दे रहे हैं, सी आंसर सही दे रहे हैं। हाँ, the manager wanted to know, well बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, सही है। नेक्स्ट, अब आ जाओ इंपेरेटिव सेंटेंसेस, ठीक है। इंपेरेटिव सेंटेंसेस, मैनेजर जानना चाहता था बताइए क्या कर सकता हूँ आपके लिए। इंपेरेटिव सेंटेंस में याद रखना, अम, यहाँ तो स्पेस ही नहीं दिया। इंटरोगेटिव सेंटेंस हमने कर लिया, ठीक है। इंपेरेटिव सेंटेंस करते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंसेस का मतलब वो सेंटेंसेस होता है ना जो ऑर्डर हो जिसमें, और रिक्वेस्ट वाला हो, सजेशन वाला हो, वो सारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस, ठीक है। सारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस है, ऑर्डर, रिक्वेस्ट, सजेशन वाला, ठीक है, ओके। तो कभी-कभी ऑर्डर वाला सेंटेंस है ना, तो वहाँ सेड बदल जाएगा ऑर्डर में, सेड बदल जाएगा रिक्वेस्ट में, रिक्वेस्ट में, कहीं सजेशन में, बता रही हूँ। देखो इसका कैसे आएगा, पहले छोटा सा एग्जाम्पल दे देती हूँ, उसके बाद साथ में करेंगे narration एंड ऑल ना। इस बार जितने भी आपके narration आए हुए हैं प्री में, हम लोग कर लेंगे उसको। और ऑसम वाला इस सम, मैंने इस चैनल पे सम ऑसम क्वेश्चंस पढ़ाया है, some awesome, awesome questions of narration, उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। Some awesome questions of voice भी पढ़ाया। ऑसम का मतलब क्या है? मतलब जो थोड़ा सा रूल से हट के है, मतलब जो थोड़ा ऑप्शन बेस्ड है, जहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं, वो भी देख लेना, ठीक है। अम, नेक्स्ट मैं बताती हूँ ये वाला, इसे मैंने लिखा he said, he said to me go there, he said to me go there. ये क्या है? He said to me go there is a order, order. उसने मुझे कहा कि जाने के लिए, तो यहाँ सेड बदल जाएगा ऑर्डर्ड में, he ordered me, he ordered me. अब आप मुझे बोलोगे क्या कि मैम यहाँ डैट लगाइए, मैं यहाँ पे एक मिनट बताती हूँ, मैं यहाँ पे डैट नहीं लगा सकती। क्यों नहीं डैट लगा सकती है? ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, ठीक है, और ये कंजंक्शन है, कंजंक्शन है, और कंजंक्शन तो क्लॉज को क्लॉज से जोड़ता है ना, तो मेरे को यहाँ भी तो सब्जेक्ट और वर्ब चाहिए, कंजंक्शन का काम होता है सब्जेक्ट वर्ब को, सब्जेक्ट वर्ब मतलब क्लॉज, और ये भी क्लॉज है। कंजंक्शन का काम होता है क्लॉज को क्लॉज से जोड़ना। तो यहाँ मैं दैट नहीं लगा सकती है, क्यों? क्योंकि मेरे पास कोई सब्जेक्ट है ही नहीं, मेरे पास कोई सब्जेक्ट नहीं है। गो वर्ब है और देयर एडवर्ब है, वर्ब की विशेषता बताने वाले एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। तो यहाँ पे मेरे पास कोई सब्जेक्ट है ही नहीं, तो मैं दैट कंजंक्शन लगा ही नहीं सकती, क्योंकि कंजंक्शन लगाने के लिए मेरे को सब्जेक्ट वर्ब लाना होगा, बट मैं यहाँ कुछ बदल उदल सकती नहीं, तो मैं यहाँ पे दैट नहीं लगाऊंगी, मैं यहाँ इन्फिनेटिव से जोड़ दूंगी। He ordered me to go there, ठीक है, he ordered me to go there, okay. That नहीं लगा सकती, किसी व्यक्ति को ऑर्डर किया जा रहा है, हाँ, he ordered me to go there, ठीक है। यहाँ पे दैट मत लगाना, दैट लगाऊंगी तो मेरे को सब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी और मेरे को यहाँ पे कोई सब्जेक्ट वगैरह दिख नहीं रहा है। एक ऐसा वाला भी आएगा। और एक आपको क्या परेशान करेंगे, हम्म, यहाँ पे ये हटा देंगे, ठीक है। यहाँ पे ही सेड सिंपली लिख देंगे ही सेड गो देयर, ठीक है, ऐसा लगा के दे देंगे। ही ऑब्जेक्ट नहीं लगाएंगे, पिछले वाला में तो मैंने ऑब्जेक्ट लगाया था, यहाँ पे था ही सेड गो देयर, और एक ऑप्शन में लिख देंगे he ordered, he ordered to go there, एक ऑप्शन में लगाएंगे। और दूसरे ऑप्शन, पिछले वाले सेंटेंस में मैंने ऑब्जेक्ट रखा था तो वहाँ कंफ्यूजन नहीं था, आपने ऑब्जेक्ट लगा लिया था, बट यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं रखा है, he ordered them to go there. अब मुझे बताओ कौन सा करेक्ट है। कभी कभी ना वाक्य में ऑब्जेक्ट नहीं रखते, अब बताओ कौन सा करेक्ट है। और सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो सेशंस को लाइक भी कर देना है। अब A to Z grammar batch को ख़त्म करना है और फिर प्रैक्टिस सीरीज स्टार्ट करेंगे हम, क्योंकि सिर्फ पढ़ने से नहीं होगा ना, बैच तो सब खत्म कर लेते हो, असली खेल तो प्रैक्टिस का। सेशंस अच्छे लग रहे हैं, लाइक भी कर देना है। ऐसा भी आया हुआ है, यस वेदांत, उसीलिए हाँ, तो आपको लगेगा ना, आपको लगेगा अरे क्वेश्चन में तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ही सेड टू देम होता तब तो हम ये लगाते हैं ना, लेकिन फिर भी, फिर भी देम नहीं लगा है, फिर भी हम इसी को टिक करेंगे। क्यों? क्योंकि नहीं नहीं हाँ, आप, आप पहला वाला टिक करके आ जाओगे <laughs> क्योंकि आपको लगेगा ना कि कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो आप पहला वाला टिक करके आ जाओगे। मैंने आपको इन्फिनेटिव चैप्टर में पढ़ाया था, ओके, वर्ब जब पढ़ाया था तो मैंने आपको बड़ा पढ़ाया था कि ऑर्डर वर्ड अपने साथ डायरेक्टली इन्फिनेटिव नहीं लेता है, ऑर्डर वर्ड अपने साथ एक ऑब्जेक्ट लेता है और फिर इन्फिनेटिव लेता है, क्योंकि अंडरस्टूड है कि आप किसी और को ऑर्डर कर रहे हो कोई काम करने के लिए, you are ordering someone else, so first it will take an object and then it will take an infinitive. This rule already we have done, ठीक है, already we have done this rule when we were doing infinitives, and at that time I told you कि I will be repeating this when I will do narration. ठीक है, उस समय बताया था ना ये रूल हम लोग जब narration करेंगे तब करेंगे।
ठीक है, तो वाई वाई मत करो, ऑर्डर वर्ड अपने साथ डायरेक्टली इन्फिनेटिव नहीं लेता। Order is a transitive verb, order किसी और को कर रहे हो तो ऑर्डर ट्रांजिटिव वर्ब है, एक ऑब्जेक्ट लेगा उसके बाद इन्फिनेटिव। तो इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि you don't have, irrespective of the fact whether you have an object in the sentence और not, but whenever we'll decide the option ना, तो we'll always choose the option which has an object. Yeah, order word will, uh, uh, directly not take an, uh, infinitive. First it will take an object and then an infinitive. चाहे क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट हो चाहे नहीं, कुछ भी आ सकता है। देम के जगह ना he ordered her, he ordered Ram, Shyam, he ordered us, कुछ भी एक ऑब्जेक्ट रहेगा नाउन या प्रोनाउन के रूप में, फिर इन्फिनिटिव, कुछ भी आ सकता है। देम के जगह पे दे कहाँ से लगा देंगे, दे गो देयर कहाँ से लगा देंगे, ऑब्जेक्टिव केस चाहिए ना। एक ये हो गया। हम चलो क्वेश्चंस देखते हैं, क्वेश्चन से ही ज़्यादा हो पाएगा। Indirect narration of imperative sentences, please don't go away she said. चलो इसमें प्लीज लगा दिया है, प्लीज लगा दिया तो आपको पता चल गया ना, रिक्वेस्ट कर रहा है, मिन्नत कर रहा है, प्लीज से पता चल रहा है रिक्वेस्ट कर रहा है, request. She said to, she said to please her not to go away. अरे please. She begged that I not go away, she begged me not to go. कौन सा होगा? डी होगा। हाँ, उसने मेरे से मिन्नत किया, ठीक है, मेरे से मिन्नत किया कि नहीं जाओ, इन्फिनेटिव लगा के जोड़ा है, इन्फिनेटिव लगा, ठीक है, ये हट गया। शी टोल्ड मी नहीं, कहा नहीं, उसने मिन्नत किया ना, रिक्वेस्ट किया, request. He said to them don't make a noise. अच्छा, डोंट वाला भी एक कर लेते हैं, एक मिनट। जैसे मैंने लिखा he said, he said to her, ये वाला भी देख लो, डोंट गो देयर, ठीक है, he said to her don't go there. और फिर उसने लिखा he ordered her, he ordered her not to go there. और एक ऑप्शन में लिखा he ordered her, he ordered her to not go there, ठीक है, ऐसा भी ऑप्शन आ सकता है, ऐसा भी ऑप्शन आ सकता है, ही ऑर्डर्ड हर, ये लिख दे रही, he ordered her not to go there, he ordered her, नहीं ऑर्डर्ड नहीं, he forbade her not to go there. ये सब आपको ऑप्शंस कंफ्यूज करने वाले आ सकते। और तीसरा he forbade her to go there. नहीं नहीं, पहला दोनों सही नहीं है, दोनों में से एक चुनना है, दोनों में से एक चुनना है।
पहला वाला, पहला वाला में डिफरेंस क्या दिख रहा है? पहला वाला में टू नॉट गो नहीं होगा। मैंने बोला था ना इन्फिनेटिव को स्प्लिट नहीं करना है। यहाँ ना टू यहाँ लगा दिया, वी वन लगा दिया, बीच में नॉट ले आया, तो पहला वाला में ये करेक्ट है, नॉट टू गो होगा, ठीक है, ये गलत है, ये गलत। अब देखो he ordered her, he ordered her to go away, ये तो सही है, लेकिन ये जो फॉरबेड का मतलब वो भी होता है ऑर्डर करना, ये जो फॉरबिड वर्ड होता है ना, ये फॉरबिड वर्ड या फॉरबेड वर्ड ये अपने आप में नेगेटिव होता है, तो इसके साथ फिर से नेगेटिव मत लगाना, तो ये गलत है। और नीचे वाला सही है, नीचे वाला सही है, ठीक है, दोनों का मतलब सेम ही है। यहाँ पे ऑर्डर वर्ड के साथ हम नॉट लगा सकते हैं, ठीक है, कभी-कभी ऑर्डर की जगह वो फॉरबेड भी लगा देंगे, लेकिन ऑप्शन में क्या करेंगे ना, फॉरबेड के साथ नॉट लगा देंगे, बट फॉरबेड तो अपने आप में नेगेटिव वर्ड है, उसके साथ नॉट मत लगाना, इसलिए ये सही है। ऑर्डर्ड वर्ड के साथ नॉट लगा सकते हो, फॉरबेड के साथ नहीं लगाना, दोनों सही, ऐसा भी आ सकता है। ओके चलो अब practice. He said to them, don't make a noise. He told them that, that तो नहीं लगाएंगे ना, दैट क्यों नहीं लगाएंगे? क्योंकि दैट कंजंक्शन है और कंजंक्शन के बाद एक सब्जेक्ट और वर्ब चाहिए ना, यहाँ तो सब्जेक्ट मिसिंग है। जनरली इंपेरेटिव सेंटेंस में हम इन्फिनेटिव का यूज कर लेते हैं, इन्फिनेटिव। तो चलो बताओ, he, uh, he asked them not to make a noise, he said them, said के साथ टू लगता है, लेकिन यहाँ टू नहीं लगाया, ये भी हटा और ये भी हटा। अब देखो, he told them not to make a noise, he asked them. और एक चीज़ और याद रखना, <laughs> एक चीज़ और याद रखना, ये जो आस्क्ड का मतलब होता है ना, एक आस्क्ड का मतलब होता है पूछना, asked, I asked you a question, और एक आस्क्ड का मतलब कहना भी होता है। एक आस्क्ड का मतलब ना किसी से कुछ कहना, थोड़ा सा पोलाइट वे में किसी से कुछ कहा जा रहा है ना, तो आप बोलोगे मैम आस्क्ड का मतलब भी तो कहना है और टोल्ड का मतलब भी तो किसी से कुछ कहना, बट आस्क्ड थोड़ा सा पोलाइट सेंस में। हम्म, तो आप मुझे बताओ, ये भी आ सकता है, he told them not to make noise और he asked them not to make a noise. सबसे पहले, सबसे पहले ना अ नॉइज है, अ नॉइज, ये सब भी ध्यान रखना है कि हमारे सेंटेंस का आर्टिकल को हटाना नहीं है। अ नॉइज है तो आप भी अ नॉइज रखो, आंसर ये। और आस्क्ड भी हो सकता है। अब आप बोलोगे कि मैम आस्क का मतलब तो पूछना होता है, लेकिन एक आस्क्ड का मतलब टोल्ड के सेंस में भी जाता है। टोल्ड, उसने पोलाइटली बोला कि हल्ला मत करिए, तो आप बोलोगे मैम ये भी हो सकता था, ये भी हो सकता था, आस्क्ड का मतलब भी टोल्ड होता है, ये भी हो सकता था, बट यहाँ पे अ लगा रहता था, अ, अ लगा रहता, अ नॉइस, अ नॉइस। तो you have to see your articles as well. Imperative करके ना आजकल, आज मैं इंपेरेटिव खत्म कर देती हूँ, उसके बाद tomorrow will be doing exclamatory और ऑप्टेटिव, उसके बाद will be done with narration. कल दो ही बचा रहेगा।
My mother said please go to the shop, the my mother told me to please. जब सेंटेंस में प्लीज लगा हुआ है ना, प्लीज लगा हुआ है तो फिर से प्लीज मत लगाओगे, क्योंकि टू प्लीज, एक प्लीज का मतलब है किसी को खुश करना, किसी को सेटिस्फाई करना। तो यहाँ टू प्लीज को ना वी वन लेके टू प्लीज सेटिस्फाई करने के, प्लीज से पता चल रहा है ना, सिर्फ सेंटेंस का मूड बताया जा रहा है कि उसने रिक्वेस्ट किया, ठीक है, रिक्वेस्ट किया। और यहाँ तो टू बी गोइंग कर दिया, रिक्वेस्टेड मी गोइंग नहीं, रिक्वेस्टेड मी, रिक्वेस्टेड वर्ड कभी भी जीरंड नहीं लेता है। रिक्वेस्टेड वर्ड ना यहाँ पे कहाँ चल गया, हाँ यहाँ पे रिक्वेस्टेड वर्ड के साथ जीरंड लगा है और यहाँ रिक्वेस्ट के साथ इन्फिनेटिव लगाया है। जीरंड हम तब लगाते हैं ना जो एक्टिविटी हो रहा है, ठीक है, जो एक्टिविटी हो रहा है, बट यहाँ मदर ने रिक्वेस्ट किया जाने के लिए, अभी वो गया नहीं है, अभी वो गया नहीं है, जाने के लिए रिक्वेस्ट किया, तो यहाँ एक्शन इनकम्प्लीट है, इनकम्प्लीटेड एक्शन के लिए इन्फिनेटिव लगाते हैं, रिक्वेस्ट के लिए, सजेशन के लिए, एडवाइस के लिए इन्फिनेटिव लगा। Mohan said to his friend, हाँ let me go home now. चलो अब मुझे बताओ, ये अच्छा क्वेश्चन है। मोहन रिक्वेस्ट, मोहन ने बोला कि मेरे को जाने दिया जाए, मेरे को अलाउ मतलब घर जाने दिया जाए। ये मैंने आपको ऐसा वाला वॉइस में भी पढ़ाया था। Requested his friend, requested his friend, requested his friend, told his friend नहीं होगा ना, और ये तो है टू गो हिज नहीं होगा, गो होम। और यहाँ तो अच्छा नाउ हटा दिया है ना, एक मिनट एक मिनट, ये वाला देन ना, टी एच ई एन, यहाँ पे देन देन लगा दिया, ठीक है, सब में देन लगा दिया मैंने, सब में देन लगा दिया। अब आंसर बताओ, नाउ देन में बदलता है ना, मी यहाँ पे आ गया। <laughs> मोहन रिक्वेस्टेड हिज फ्रेंड, ये दोनों तो होगा नहीं, requested his friend to go home then, Mohan requested his friend, Mohan ने फ्रेंड को रिक्वेस्ट किया कि तुम जाओ, यहाँ मोहन ने रिक्वेस्ट फ्रेंड को रिक्वेस्ट किया ना कि मुझे जाने दिया जाए, यहाँ तो लग रहा है Mohan requested his friend, Mohan ने अपने दोस्त को बोला कि जाओ जाओ, दोस्त को नहीं जाना है, मोहन को खुद जाना है, ये दो हट गया। अब आंसर बताओ, Mohan requested his friend let him go home then, Mohan requested his friend that he might be allowed to go home. अब सेंटेंस देखो, अब आप क्या करोगे ना, हाँ आपको मैंने क्या बोला है, आपको मैंने क्या बोला है कि या तो इन्फिनेटिव से जोड़ सकते हो, ये भी हो सकता था, ये आंसर भी हो सकता था, Mohan requested his friend to let होता तो ये कहाँ से हो जाएगा, Mohan requested his friend let him go home, ये तो अभी भी लग रहा है ना कि direct में ही है। इन्फिनेटिव लगाओगे तो टू लगाओगे ना, लेट वर्ब है, इन्फिनेटिव से जोड़ना है तो टू लगना चाहिए था, टू लगना चाहिए था। Mohan requested his friend to let him, to लगना चाहिए था, बट यहाँ टू नहीं है, यहाँ पे टू नहीं, अल्टीमेटली आंसर यही है। और फिर मुझे बोलोगे कि मैम अभी तो आपने इंपेरेटिव सेंटेंस में बोला ना कि डैट नहीं लगाते हैं, बट ये इम्पेरेटिव का एक ऐसा सेंटेंस आया है ना जहाँ हमें सब्जेक्ट मिल गया। मी कौन सा पर्सन है? First person, first person according to subject Mohan. तो यहाँ पे हमें मिल गया ना he might be allowed, subject verb मिल गया। और जब सब्जेक्ट वर्ब मिल गया तो हम कंजंक्शन लगा सकते हैं। हम तो इन्फिनेटिव तभी लगा रहे थे ना जब हमें सब्जेक्ट नहीं मिल रहा था। हम इन्फिनेटिव लगा के भी जोड़ सकते थे अगर टू होता, टू लेट हिम, बट यहाँ हमने डैट लगाया तो इसको हिम को ही करना होगा सब्जेक्ट को। He might be allowed, he might be allowed. और आपको याद होगा जब मैंने आपको वॉइस पढ़ाया था उसमें बताया था he might be allowed, might word हम परमिशन के लिए भी यूज करते हैं। ही माइट बी अलाउड मतलब उसको अलाउ किया जाना चाहिए। आपको लगेगा ना कि ये मैम अपने अपने मन से अलाउड वर्ड कहाँ से डाल दिया, क्वेश्चन में तो कहीं भी अलाउड वगैरह नहीं है। He might be allowed to go home, let him go home, तो यहाँ उसी सेंस में जा रहा है ना, उसको अलाउ किया जाना चाहिए घर जाने के लिए। तो माइट वर्ड को हम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपके दिमाग में आएगा, आपके दिमाग में आएगा ना कि अरे क्वेश्चन में तो कहीं भी माइट अलाउड नहीं है, आप सेकंड वाले को हटा दोगे बट सेकंड वाला ही आंसर हो। यार आप अप द क्लास यार बड़ी, रुको एक मिनट, कितना है और, अरे इतना है, चलो कुछ कर लो, अब थोड़ा सा बचा हुआ है, कल हम एक्सक्लेमेटरी कर लेंगे और ऑप्टेटिव कर लेंगे। क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन करना ज़रूरी है। I said to him let us go, ये जो लेट वर्ड है ना, मैंने आपको पहले भी जब मैं direct indirect पढ़ा रही थी उस समय भी पढ़ाया था कि ये जो लेट वर्ड है, लेट मी कम इन, ये परमिशन के लिए भी यूज होता है, लेट अस प्ले सजेशन के लिए भी यूज हो सकता है, ठीक है, एक डिफरेंट सेंस में, डिफरेंस में एक लेट ऑर्डर के लिए भी यूज होता है, let the door be closed, अलग अलग सेंस में, ठीक है। तो let us go to the river for swimming, चलो स्विमिंग के लिए चलते हैं। तो यहाँ पे सजेशन का सेंस आ रहा है ना, सजेशन का सेंस आ रहा है, तो यहाँ सजेशन और प्रपोज मतलब सेम ही है। रिक्वेस्ट का सेंस तो नहीं आ रहा है ना, चलो स्विमिंग करने चलते, कोई रिक्वेस्ट तो नहीं। I propose to him that we should go to the river for swimming. I asked him, उसने आस्क तो नहीं किया, ठीक है, आस्क तो नहीं किया, उसने सजेशन दिया। हम्म, टू लगेगा प्रपोज्ड के, I proposed him that we should go to the river for swimming नहीं होगा। मैंने उस व्यक्ति को सजेस्ट नहीं किया, मैंने उस व्यक्ति को किसी चीज के लिए सजेस्ट किया। जैसे बोलते हैं ना, ही सजेस्टेड हिम नहीं होता है, ही सजेस्टेड हिम नहीं होता, हिम को सजेस्ट किया गया किसी काम करने के लिए, स्विमिंग के लिए। ही सजेस्टेड के साथ टू लगता है, वैसे प्रपोज के साथ टू लगाओ, यहाँ पे टू नहीं है, टू लगाओगे, टू लगाओ, अरे आई प्रपोज्ड हिम नहीं होगा, I propose to him, I suggested to him, लगेगा लगेगा, आई प्रपोज टू हिम, मैंने उसको सजेस्ट किया स्विमिंग पे चलते हैं। नेक्स्ट वाला जल्दी से, if you don't keep quiet I shall, क्या है, आई शैल शूट यू, चुप नहीं रहोगे ना तो शूट कर देंगे।
कभी कभी ना calm, if you don't keep quiet, he said to her in a calm voice, बहुत शांतिपूर्वक बोला, चुप चुप। तो यहाँ पे कामली लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, एडवर्ब बना दिया, he said to her calmly. चलो बताओ, he warned her to she if, और एक तो सेंटेंस पास्ट में जा रहा है ना, तो डोंट तो होगा नहीं, इसको भी तो पास्ट होना चाहिए, डिडेंट वगैरह। और यहाँ भी देखो, यहाँ भी शैल है, तो शैल तो फ्यूचर है, पास्ट होना चाहिए, ये भी हट गया। अब calmly he warned her be quiet और एल्स ही विल, अरे हाँ ये ना सब रॉन्ग हो गया। यहाँ पे ना ये ऑप्शन होगा और इसको ठीक करो, शायद ना ऑप्शन रॉन्ग आ गया है, ऑप्शन रॉन्ग आ गया है। हाँ, he warned her calmly that he would shoot. कभी कभी शैल का पास्ट वुड भी होता है, और यहाँ पे ना डिडेंट लगा देना, डिडेंट डिडेंट लगा देना। You said to me let us play now, now now now. हाँ, कभी कभी ऐसा भी होता है। मैंने क्या बोला आपको कि नाउ क्या में बदलता है, नाउ देन में बदलता है, ठीक है। लेकिन हमारी मजबूरी है ना, इन्होंने क्या किया, कभी कभी ना सारे ऑप्शन, वैसे तो हियर देर में बदलना चाहिए, बट कभी कभी सारे ऑप्शन में हियर को हियर छोड़ देंगे, सारे ऑप्शन में ना नाउ को नाउ छोड़ दिया, ऐसा भी आता है। क्या करोगे, ऐसे ही मान के चलोगे। अब प्रपोज के साथ टू तो लगाना ही है, यहाँ पे टू हटा दिया, ये तो वैसे ही हट गया। चलो बताओ, let us play, let us play, let us play, let us play में सजेशन जा रहा है, चलो खेलने चलते हैं, और सजेशन के लिए कुड तो यूज होते ही नहीं, कुड तो यूज नहीं होगा। तो बताओ, you propose to me that we should have played भी नहीं होगा। वी शुड हैव प्लेड मतलब हमें खेलना चाहिए था बट खेला नहीं, बट हमें खेलना चाहिए, सजेशन जा रहा है तो शुड लगा दो। वॉइस चैप्टर में भी पढ़ाया है मैंने। The assistant sir said, sir give me the list of the dealers. जल्दी जल्दी, असिस्टेंट ने पास्ट में बोला तो इसको हटा दो, ये तो प्रेजेंट है ना रिक्वेस्ट, और असिस्टेंट रिक्वेस्टेड टू हिम नहीं होगा। सजेस्टेड के साथ कॉपी में लिख लीजिए, सजेस्टेड के साथ ये सब चीज़ ना थोड़ा सेंटेंस में लिख लीजिए। रिक्वेस्टेड के साथ टू मत लगाना, रिक्वेस्ट करना, किसी को अर्ज करना, इसके साथ टू मत लगाना, ठीक है। आई रिक्वेस्टेड टू हिम नहीं होगा, आई रिक्वेस्टेड हिम होगा, ठीक है। और सजेस्टेड के साथ, सजेस्टेड के साथ, प्रपोज्ड के साथ टू लगाना, टू लगाना। एडवाइस के साथ टू मत लगाना। ये सब आता है narration में आपको कंफ्यूज करने के लिए। एक होता है प्लीडेड, प्लीड का मतलब भी होता है मिन्नत करना। आप बोलोगे कि मैम रिक्वेस्ट का मतलब भी तो आवेदन करना ही होता है, तो आपने रिक्वेस्ट के साथ टू नहीं लगाया था, बट प्लीडेड के साथ टू तो नहीं होगा, लेकिन प्लीडेड के साथ विथ लगाते हैं, और कभी-कभी प्लीडेड के साथ फॉर भी लगाते हैं, ठीक है। ऑप्शन में ये सब का एरर भी दे देते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति से प्लीड कर रहे हो तो विथ लगाना, किसी चीज़ के लिए प्लीड कर रहे हो तो फॉर लगाना। मैंने फिक्स preposition में बताया है। I pleaded with the doctor, I pleaded to the doctor मत लगाना, डॉक्टर एक पर्सन है। I pleaded to the doctor for mercy या, या I pleaded to the जज फॉर मर्सी। उसी तरह आई एक्सप्लेन्ड हिम नहीं होगा, I explained to him about something, explained him मत करना, ठीक है। आई एक्सप्लेन्ड हिम नहीं होगा, आई एक्सप्लेन टू हिम। ये सब वर्ड्स कहीं कहीं पे साइड में लिख लीजिए, यहाँ रॉन्ग करता है। आई रिक्वेस्टेड टू हिम नहीं होगा, I requested him, I urged him, but I suggested to him, I propose to him, advice to him नहीं होगा, simply advised him. I pleaded with the जज for mercy. Very good Rohit Kumar, I have qualified CPO exam just because of you. तो जस्ट बिकॉज ऑफ यू आप मुझे, जस्ट बिकॉज ऑफ मी आप मेरे को मेंस भी निकाल के दिखाओ ना रोहित, मेंस एग्जाम भी निकाल के दिखाओ, ठीक है। तो रिक्वेस्टेड के साथ टू मत लगाना। The assistant requested him to give the list of the dealers, और यहाँ पे ना टू गायब कर दिया, आंसर ये। चलो इतना ही दूर रहने दो। ओके, तो चलो अब हाँ, कल मैंने आपको इंटरोगेटिव सेंटेंस पढ़ाया था। इंटरोगेटिव सेंटेंस आपको याद होगा। एक इंटरोगेटिव सेंटेंस का direct indirect कैसे बनता है, और कल मैंने आपको बताया था इंटरोगेटिव सेंटेंस में कौन कौन सा, एक डब्ल्यू एच फैमिली है और एक इंटरोगेटिव सेंटेंस में, अ, अ, यस नो फैमिली है। यस नो फैमिली होपफुली सबको याद होगा। यस नो फैमिली में इफ और वेदर का यूज़ करते हैं, क्योंकि आपका जवाब हाँ में भी आ सकता है, ना में भी आ सकता है, और जवाब हम जवाब हाँ ना में आ सकता है, इसका मतलब है डाउट है, और डाउट के लिए हम इफ़ या वेदर यूज़ करते हैं। और जब सेंटेंस में और नॉट लगाओ ना तो इफ़ मत लगाना, तब वेदर लगाना। और ये भी बता दिया था कि डब्ल्यू एच फैमिली में no conjunction, W H family में दैट तो यूज़ नहीं करेंगे, इनफैक्ट डब्ल्यू एच फैमिली में कोई कंजंक्शन हम यूज़ ही नहीं करेंगे, क्योंकि यही डब्ल्यू एच वर्ड कंजंक्शन का काम कर जाएगा, ठीक है, ये डब्ल्यू एच कंजंक्शन का काम कर जाएगा, ये किया था। लेकिन ये भी याद रखना कि ये जो डब्ल्यू एच वर्ड है ना, ये डब्ल्यू एच वर्ड है, ये डब्ल्यू एच वर्ड से सिर्फ हम क्वेश्चन नहीं पूछते, कभी कभी ये डब्ल्यू एच वर्ड ना एक्सक्लेमेटरी में भी यूज होता है, जो कि आज हम करने वाले हैं। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस किसको बोलते हैं, यहाँ से, यहाँ से लिख रही हूँ, exclamatory sentence. Exclamatory sentences are विस्मयादि बोधक सेंटेंसेस, ठीक है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस विस्मयादि बोधक सेंटेंसेस होते हैं जहां पे आप sudden feeling, sudden feeling of, um, surprise हो, जहां पे आप अचानक से कोई आश्चर्य वाली फीलिंग, सोरो वाली फीलिंग, हैप्पीनेस, ये सब फीलिंग्स आप डाल रहे हो ना, तो उसको हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बोलते हैं। और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की पहचान क्या है? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की पहचान है ये, ये वाला, ये इसको बोलते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क। जैसे इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इंटरोगेटिव सेंटेंस में दोनों एक साथ क्यों लिख रही हूँ बता रही हूँ, कहाँ पे कंफ्यूज हो गया। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में भी डब्ल्यू एच वर्ड डालते हैं, बट वहां से हम क्वेश्चन पूछते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंस में जो डब्ल्यू एच फैमिली वाला वर्ड है ना, ठीक है, वहाँ पे हम क्वेश्चन पूछते हैं, बट एक्सक्लेमेटरी में भी डब्ल्यू एच यूज करके क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, ठीक है, वहाँ पे हम एक्सक्लेम करते हैं, sudden feeling of joy, surprise करते हैं। जैसे मैंने लिखा what a cold day, what a cold day, what a cold day is it, ठीक है, और फिर मैंने लिखा व्हाट, व्हाट इज इट, ये है क्या, सेंटेंस देखना। प्लेलिस्ट आप ढूंढो ना, आप मेरे उस पर जाओ, यूट्यूब पे जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, मिल जाएगा। अब यहाँ पे सेंटेंस देखना। अब बच्चे हमारे सोचेंगे कि मैम डब्ल्यू एच से तो क्वेश्चन पूछा जाता है, नहीं, यहाँ पे जो व्हाट है ना, यहाँ पे व्हाट से मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे व्हाट को यूज किया है मैंने इंटरोगेटिव सेंटेंस में, ठीक है, यहाँ व्हाट से सेंटेंस से प्रश्न पूछा जा रहा है, बट यहाँ व्हाट से प्रश्न नहीं पूछा जा रहा, यहाँ व्हाट से एक्सक्लेमेशन दिया जा रहा है। What a cold day, oh my God, आज कितना ग-, आज कितनी ठंड है। यहाँ पे आप अपनी सरप्राइज दिखा रहे हो, माय गॉड आज का टेम्परेचर 1.4 डिग्री है, बहुत ठंड है। तो व्हाट से यहाँ, यहाँ व्हाट को एक्सक्लेमेटरी में यूज किया गया और यहाँ व्हाट को इंटरोगेटिव में, ठीक है। लेकिन पहला वाला क्वेश्चन, अ, पहला वाला सेंटेंस रॉन्ग है, क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में इन्वर्जन नहीं होता है। देखो सब्जेक्ट से पहले वर्ब डाल दिया, इन्वर्जन तो प्रश्नवाचक सेंटेंस में होता है ना, बट ठीक है इसमें व्हाट लगा है, बट ये सेंटेंस प्रश्नवाचक नहीं है, ये तो एक्सक्लेमेटरी है। तो यहाँ पे what a cold day is it नहीं होगा, इट इज, इट इज लगाओ, ठीक है। लेकिन ये सही है, यहाँ पे इज इट सही है क्योंकि ये एक्सक्लेमेटरी है, एक्सक्लेमेटरी में तो सब्जेक्ट से पहले वर्ब चाहिए। ओके, हाँ, what a cold day is it नहीं होगा, what a cold day it is होगा, इट इज होगा। ओके, तो बस मुझे यहाँ पे ये बताना है ना कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस भी व्हाट हाउ से शुरू हो सकता है। अब मैंने, अब मैंने एक सेंटेंस लिखा है ऐसे, how fool, how fool he is, how fool he is, is ही मत करना क्योंकि यहाँ पे इन्वर्जन नहीं चाहिए क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। और फिर मैंने लिखा how are you, how are you, how are you में यहाँ हाउ से मैंने सेंटेंस को इंटरोगेटिव बनाया और यहाँ हाउ से सेंटेंस को मैंने एक्सक्लेमेटरी बनाया, और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में इन्वर्जन नहीं होगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आएगा, बट, uh, इंटरोगेटिव में तो इन्वर्जन होगा ना, सब्जेक्ट से पहले वर्ब आएगा। तो यहाँ पे ना, यहाँ पे, यहाँ पे मुझे बस यही पहला स्टेप में मुझे यही बताना था ना कि व्हाट हाउ व्हेन से, हाउ से सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी भी बन सकता है, सेंटेंस इंटरोगेटिव भी बन सकता है। देख लेना, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है तो एक्सक्लेमेटरी है, क्वेश्चन मार्क लगा है तो इंटरोगेटिव है, और क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस में इन्वर्जन होगा और एक्सक्लेमेटरी में नहीं होगा, ठीक है, नहीं होगा। अब देखो स्वच्छ भारत आ गया है। अब मुझे क्या बताना था, एक स्लाइड में और लूंगी। हाँ, अब मुझे क्या डिफरेंस बताना है जिसके बेसिस पे आपको ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। जैसे मैंने लिखा he said, he said how are you, ये तो इंटरोगेटिव सेंटेंस है। और फिर मैंने लिखा ही सेड हाउ फूल। और ये मत समझना कि मैम आ आउच हुर्रे, इसी से सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी बनता है। आ आउच हुर्रे अल्लास ब्रावो। जरूरी नहीं है कि ये सब वर्ड डाल के ही सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी बनता है, कभी-कभी सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी इन वर्ड्स के बगैर भी बन जाता है। देखो how fool he is, oh my God कितना बेवकूफ़ है वो, ये सबसे तो बनता ही है। बट जहाँ भी एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है ना, ये जो एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है तो ये एक्सक्लेमेटरी, ठीक है, ये एक्सक्लेमेटरी है। यस, अभी मैं आपको बा-, आपको बहुत अच्छे से चीज़ें भी बताऊंगी। ऐप लॉन्च हो चुका है, ठीक है, स्टूडेंट्स को ये भी इन्फॉर्म करना है कि यूसी लाइव ऐप लॉन्च हो चुका है, ठीक है, यूसी लाइव ऐप। और वहाँ पे मैं सारे आपको एक वीडियो बना के बता दूंगी, सारे पीडीएफ्स जितने भी ई बुक्स वगैरह है ना, सारा आप वहाँ से खरीद सकते हो। प्लस सिक्सटी इंपॉर्टेंट रूल्स ऑफ जो फ्री सिक्सटी इंपॉर्टेंट रूल्स ऑफ, uh, का भी ग्राम, ग्रामर का वीडियोस वगैरह वहाँ मिल जाएगा। इस ऐप पे ना मैं बहुत सारा चीज़ आने वाले समय में प्लान भी कर रही हूँ, quiz related to cloze test, मतलब बहुत सारा चीज़ होने वाला है, इसका मैं अलग वीडियो बना के बता दूंगी आपको। चलो, यहाँ हाउ से, यहाँ हाउ से क्या हो रहा है, यहाँ हाउ से सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी बन रहा है और यहाँ हाउ से इंटरोगेटिव बन रहा है, ठीक है, इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। अब इसका कैसे बनाना है, उसने पूछा कि कैसे हो तुम, तो पूछा तो क्या लगाओगे, ही आस्क्ड, पहले तो मैं रॉन्ग लिख रही हूँ, he asked that how, you second person है, second person according to object, object कोई भी नहीं, अपने आप को मान लो। He asked that how was I नहीं होगा, I was होगा, I was होगा। और यहाँ पे मैंने लिखा, यहाँ तो प्रश्न नहीं पूछ रहा है ना, यहाँ तो आश्चर्य में बोल रहा है कि ओ my गॉड कितना बेवकूफ़ है ये। अभी मैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में करवाऊंगी कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में ना आस्क्ड की जगह एक्सक्लेम्ड हो जाएगा। अब देख लेना, अगर आप सरप्राइज में कर रहे हो तो ही एक्सक्लेम विद सरप्राइज कर देना, सेंटेंस का सेंस देख के लगाना है। दुखी में बोल रहे हो ही exclaim with sorrow, he exclaim with joy, he exclaim with surprise, but यहाँ सरप्राइज है, अगर मैं एक्सक्लेम भी लिखी तो फिर भी सही है, लेकिन सेंटेंस का सेंस अगर सरप्राइज वाला है तो मैं विद सरप्राइज भी लगा दूं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप लोग रॉन्ग मत लिखना, मैं पहले रॉन्ग लिखूंगी फिर काटूंगी। <laughs> Exclaim with surprise that, that how fool he, how fool I was, oh my God मैं कितना फूल था। हाँ, अब अभी तो दो, हाँ अभी दोनों सेंटेंस रॉन्ग है, ठीक है, दोनों सेंटेंस रॉन्ग है। जो मुझे अंतर बताना है ना उस पर ध्यान देना, दोनों सेंटेंस रॉन्ग है, क्योंकि आपको पता है कि इंटरोगेटिव सेंटेंस में, और ख़ास करके इंटरोगेटिव सेंटेंस में, इंटरोगेटिव सेंटेंस जो होता है जिसमें डब्ल्यू एच फैमिली हो, तो डब्ल्यू एच फैमिली में दैट नहीं लगाना है, ठीक है, डब्ल्यू एच फैमिली में दैट नहीं लगाना है, सिर्फ हाउ लगाना, क्योंकि ये how he conjunction का काम कर जाएगा। कल ही पढ़ा था हमने, ये डब्ल्यू एच वर्ड ही कंजंक्शन का काम कर जाएगा, इसलिए दैट मत लगाना, इंटरोगेटिव में दैट मत लगाना, लेकिन दैट मत लगाना, हाउ लगाना। बट एक्सक्लेमेटरी, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में ना दैट लगाना है, ठीक है, दैट मत लगाना। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में ना हाउ से बोला जा रहा है, हाउ लगा के यहाँ पे बोला जा रहा है my God how cold it is, how fool, मतलब कितना ज़्यादा वो बेवकूफ़ है। यहाँ हाउ से प्रश्न नहीं पूछ रहे हैं, यहाँ हाउ से एक भाव व्यक्त कर रहे हैं सरप्राइज वाला, तो यहाँ पे हाउ मत लगाना, यहाँ पे सिर्फ डैट से काम चलेगा, इस चीज़ को ध्यान रखना है। Okay, that I was I how that, हाँ हाउ हटा देना। He exclaim with surprise that I, I was fool, that I was a fool, या आई वॉज सो फूल, कुछ भी लगा दो। सो फूल अपने से लगा सकते हो, सो लगा के ये बताना जा रहे हो ना कि आप रियली में कितना बेवकूफ़ है वो। आई कहाँ से लगा दिया, अरे रुको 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 रुको, यहाँ पे तो ही लगा है ना, ही एक्सक्लेम विद सरप्राइज, पहले लिख लेने दो। <clears throat> He exclaim with surprise that, that भी लगा दिया, how fool he was, ही रखना, ही रखना, मैंने आई गलती से लगा दिया था क्योंकि ये तो थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन में नो चेंज, नो चेंज। अब मैंने गलत लिखा, मैं इसको सुधारती हूँ। डब्ल्यू एच फैमिली में दैट मत लगाना, हाउ लगाना, बट एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में हाउ मत लगाना, दैट लगाना, दैट, दैट। और यहाँ पे that conjunction आ गया है ना, तो यहाँ पे ये ऐसा नहीं होगा। He exclaim with surprise that he was so fool, he was so fool या ही वॉज अ फूल, कुछ भी लगा दो, कुछ भी लगा दो। ओके, हाँ, हाउ मत लगाना। He exclaim with surprise that he was such a fool या ही वॉज सो फूल या ही वॉज अ फूल, कुछ भी होगा। हाँ, तो मेरे को यही, यही चीज़ मैंने ये सेंटेंस लिख के बताना चाह रही थी ना कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में दैट लगाना, ठीक है, दैट लगाना, और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो हाउ हु आता है ना, how what exclamation वाला आता है, वो मत लगाना, वो मत लगाना, वो मत लगाना, ठीक है। लेकिन इंटरोगेटिव सेंटेंस में हाउ और व्हाट होगा, वही तो कंजंक्शन का काम करेगा, दैट नहीं होगा। वो तो वो तो सेंटेंस देख के आप पता कर लोगे ना कहाँ का डब्ल्यू एच एक्सक्लेमेटरी में यूज़ हो रहा है और कहाँ का डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव में यूज़ हो रहा है। ये लिख लीजिए, अभी मैं सेंटेंसेस आपको करवा रही हूँ। He was such a fool भी हो सकता है, he was so fool that he was a fool, कुछ भी लगा दो। फूल नाउन है ना, वेरी नहीं लगेगा, अगर नाउन के साथ वेरी लगा है तो एक आर्टिकल लगेगा, ही वॉज हो गया। हाँ, तो ये चीज़ याद रखना है, इंटरोगेटिव में दैट नहीं लगाना, एक्सक्लेमेटरी में दैट लगाना। और ऐसे भी जब दैट लगेगा तो डब्ल्यू एच वर्ड नहीं लगेगा, क्योंकि आपने कंजंक्शन में पढ़ रखा है कि कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड के पहले के साथ that conjunction नहीं हो।
तो ये चीज़ मुझे बताना था, indirect narration of exclamatory sentences. Exclamatory sentences क्या होता है? ऐसा सेंटेंसेस जहाँ पे आप sudden feeling of joy, surprise वगैरह बता रहे हैं। अब चलो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर हो। Everybody said how well she sings. अब सेंटेंस देखो, सबने बोला माय गॉड कितना अच्छा गाती है। तो यहाँ जो हाउ है ना, यहाँ ये एग्जाम का आया हुआ सेंटेंस है, यहाँ हाउ एक्सक्लेमेटरी है, यहाँ हाउ से हम क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, ये तो सरप्राइज के सेंस में है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कौन सा होगा? एवरीबडी टोल्ड नहीं होगा क्योंकि एक्सक्लेम किया जा रहा है, तो टोल्ड तो होगा नहीं। और दूसरा ना, सिंग, सिंग का पास्ट सैंग होना चाहिए था, ये भी गलत। यहाँ भी सैंग होना चाहिए था, ये भी गलत। और टोल्ड भी नहीं होगा ना, टोल्ड भी नहीं होगा। एवरीवन एक्सक्लेम्ड, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में दैट लगाना, हाउ हटाना, दैट लगाना। सेशन साथ छोटा ही होने वाला है। The old man of Latur said alas my only son is dead. देखो यहाँ पे ना इन्होंने अलास वर्ड डाल दिया है। अलास हम जब भी बोलते हैं ना सैड में बोलते हैं, सैड जब सैड हो या सौरो में हो, दुख में बोलते हैं। Okay, the old man of Latur exclaimed with sorrow भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे देख लो ऑप्शंस कैसा है और उसी अकॉर्डिंग अपना ऑप्शन डालना है। टोल्ड विथ पेन, सबसे पहले तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है ना, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में तो एक्सक्लेम्ड आएगा, टोल्ड नहीं आएगा, टोल्ड हटा दो। The old man of Latur expressed, sorrowfully narrated. Old man of sorrowfully narrate करना, नरेट करना मतलब किसी भी चीज़ का विवरण करना, कहानी वगैरह को नरेट किया जाता है, ये भी हट गया। नरेट थोड़ी किया होगा, नरेट कहानी कोई नरेट थोड़ी कर रहा। एक्सप्रेस्ड, एक्सप्रेस नहीं होगा, एक्सप्रेस का मतलब है ना फीलिंग्स वगैरह को जाहिर करना, एक्सप्रेस नहीं किया, यहाँ एक्सक्लेम किया, एक्सक्लेम मतलब दुख में, एक्सप्रेस नहीं किया। ओके, और एक्सप्रेस्ड के साथ विथ कभी नहीं आता है। एक्सप्रेस का मतलब होता है किसी चीज को जाहिर करना, किसी चीज को जाहिर करना। एक्सप्रेस्ड वर्ड कभी, he expressed his anger, he express sorrow, इसके साथ विथ आता ही नहीं, बट एक्सक्लेम्ड के साथ आता है। फर्स्ट, फर्स्ट होगा, first. How clever of you to have solve the puzzle so quickly said the mother. Mother ने बोला ओ माय गॉड कितने चालाक हो तुमने, इतने जल्दी पजल सॉल्व कर लिया। सेंटेंस देखिए, उसके बाद मुझे ऑप्शंस बताइए कौन सा करेक्ट होगा। कितने क्लेवर हो तुमने, इतने अच्छे से सॉल्व कर लिया। हाउ क्लेवर ऑफ यू, इस सेंटेंस से क्या पता चल रहा है? मदर ने बोला ओ माय गॉड कितने क्लेवर हो तुमने, पजल को इतने अच्छे से सॉल्व कर लिया। The mother exclaimed with joy that he was clever enough to solve the puzzle so quickly. अब उनमें ऑप्शंस देखो ना, टू हैव सॉल्व्ड, ये इन्फिनेटिव का परफेक्ट है, ये इन्फिनेटिव का परफेक्ट टेंस है। परफेक्ट का मतलब है कि ऑलरेडी काम हो चुका है। और यहाँ यहाँ लगाया है टू सॉल्व, ये इन्फिनेटिव का इनडेफिनिट है। इनडेफिनिट मतलब अभी काम नहीं हुआ है, ठीक है, इनडेफिनिट है। और ये इज क्लेवर इन सॉल्विंग, यहाँ तो जीरन लगाया, जीरन लगाया, and he was so clever to have solve, यहाँ ठीक लगाया ही हु टू हैव, ठीक है, और यहाँ भी टू हैव सॉल्व लगाया। दो ऑप्शन तो वैसे ही हट गया क्योंकि बच्चे ने पजल को सॉल्व कर लिया है, बच्चा पजल को सॉल्व कर लिया है तभी तो मदर ने उसकी तारीफ की ना, इसका मतलब है पजल सॉल्व हो चुका है और यहाँ पे हुआ नहीं है। और यहाँ तो बच्चे की एक्टिविटी बता रहा है, the mother told he was very clever, वो तुम तो बहुत अच्छे हो पजल सॉल्विंग में, ये तो एक जनरल एक्टिविटी बताई जा रही है। और मदर ने टोल्ड, टोल्ड के साथ ना, टोल्ड के साथ एक ऑब्जेक्ट आना चाहिए, द मदर टोल्ड हिम, ऐसा कुछ होगा, टोल्ड ही, ये भी हट गया। अब दो बचा, द मदर एक्सक्लेम्ड और द मदर एक्सप्रेस। एक्सप्रेस का मतलब है किसी चीज़ को जाहिर करना, फीलिंग्स वगैरह, बट यहाँ मदर ने एक्सक्लेम किया, एक्सक्लेम एडमिरिंगली। अब यहाँ बोलोगे मैम एडमिरिंगली कहाँ क्यों आ गया, क्योंकि सेंटेंस का सेंस ना मदर ने तारीफ करते हुए बोला टू हैव सॉल्व, इसका टेंस मत बदलना, ये ऑलरेडी परफेक्ट। नहीं नहीं, बी आंसर नहीं होगा। The mother expressed that he was so clever, that it was very clever of him to have solve the puzzle, second नहीं होगा, ठीक है, ए होगा, ए होगा, एक्सप्रेस नहीं होगा। ही सेड, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। How I wish they would come, अच्छा क्वेश्चन है। How I wish they would come, इसका आंसर बताइए। इस सेंटेंस का मतलब समझना होगा। How I wish, how I wish का ये मतलब नहीं है ना कि मैं कैसे विश करूं। इस सेंटेंस का मतलब है हाउ आई विश, काश ऐसा होता कि वो आते। हाउ आई विश, काश ऐसा होता ना कि वो हमसे मिलने आते। तो वुड है तो कुड में तो, कुड में तो बदलेगा नहीं, दे कुड कम ये तो होगा नहीं। He exclaimed hopefully that they would come. He exclaimed that he would wish them to come. He exclaimed how he wished they would. और exclamatory sentence में जो how होता है ना उसको यूज़ नहीं किया जाता है, एक इंटरोगेटिव सेंटेंस का हाउ यूज़ होता है, तो ये भी हट गया। हाँ, बहुत सारा बच्चा ना थर्ड करेगा, थर्ड करेगा कि he would wish them, he exclaimed, उसने एक्सक्लेम किया कि ही वुड विश देम, कि ही उनको विश करेगा आने के लिए। ऐसा नहीं है, ही, ही को कुछ विश नहीं करना है देम को कि तुम आओ। उसको लग रहा है उसने होपफुली, उसने आशा लगाया, होपफुली होप किया कि काश ऐसा होता कि वो आते आते। Next, she exclaimed I am afraid we are rather late. She exclaimed, और यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, आई फर्स्ट पर्सन है ना, और first person according to subject, subject में शी होना चाहिए ना। अच्छा नहीं, आ, नहीं नहीं यहाँ पे तो आई एम अफ्रेड ये तो किया है, और वी, वी भी फर्स्ट पर्सन है और हाँ यहाँ तो ये शी में बदलेगा और वी भी फर्स्ट पर्सन है लेकिन प्लूरल है तो ये भी इसके अकॉर्डिंग बदलेगा और प्लूरल है तो ये दे, दे में बदलेगा, they. She exclaimed that they were frightened. देखो एक तो अफ्रेड का मतलब ना याद रखना, एक अफ्रेड का मतलब है डरा हुआ, और एक अफ्रेड ना जब हम थोड़ा सा अफसोस जताते हैं ना, जैसे डॉक्टर बोलते हैं ना आई एम अफ्रेड कि मैं उनको बचा नहीं पाया, तो वहाँ अफ्रेड का मतलब ना डरने के सेंस में नहीं है, आई एम अफ्रेड कि मैं पार्टी अटेंड नहीं कर पाऊंगी, मुझे अफसोस है। तो एक अफ्रेड का मतलब डरा हुआ सेंस में है और एक अफसोस, तो वो आई एम अफ्रेड, हमें अफसोस है कि हम लेट हो जाएंगे, ओके, यहाँ अफसोस है, डरने के सेंस में नहीं है। फ्राइटेंड को कर दिया, अफ्रेड को फ्राइटेंड कर दिया, स्केर्ड कर दिया, वरीड कर दिया। ये I wonder what he wants of us, said Quint. जल्दी जल्दी, और सेशंस अच्छे लगे तो लाइक भी कर देना है। सबकी एनर्जी लेवल जब बैच स्टार्ट हुआ था और अब की एनर्जी लेवल देखो, मांगते हो ना फ्री बैच, फ्री बैच, और ये सब पेड बैचेस में नहीं होता है। पेड बैचेस में ना बच्चे एकदम रेगुलरिटी के साथ आते हैं क्योंकि उन्होंने पैसे पे किया है। यूट्यूब पे तो या तो आपको सीरियस पढ़ाई नहीं चाहिए या एंटरटेनमेंट चाहिए। जब आपको फ्री का कोई चीज़ मिलता है ना तो आप उसका इंपॉर्टेंस नहीं समझ पाते हो। हाँ, he Quints and he he wondered what he wanted. यहाँ तो वांट्स को वांट्स छोड़ दिया। अस, अस फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject, but plural है। What he wanted of us भी नहीं होगा, them, them. Four, he said that he wondered, he said that he wondered what the wanted of us नहीं, what he was wondering भी नहीं होगा। फोर्थ होगा, fourth, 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 fourth. What he Quint wondered what he wanted of them, D होगा। The traveler said, what a beautiful sight. The traveler exclaimed that it was an beautiful, कहाँ से होगा? An vowel sound नहीं है, beautiful vowel नहीं है, an तो लगाओ। The traveler exclaimed, the traveler remarked the beautiful नहीं, और साइट तो गायब ही कर दिया। It was a beautiful sight. The girl wondered. अब ये क्या है? हम्म, ये क्या है? ये आपका जैसे स्टूडेंट पूछ रहे थे ना मैम direct से इनडायरेक्ट तो आप बता रहे हो, इनडायरेक्ट से direct भी बता दीजिए। तो ये सेंटेंस इनडायरेक्ट में है, अब इसका आपको direct बनाना है। देख लो, अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे आप फंसोगे कहाँ? देखो आप फंसोगे कहाँ? आप बोलोगे कि ma'am present perfect, present perfect भी तो पास्ट परफेक्ट में बदलता है ना, प्रेजेंट परफेक्ट भी तो पास्ट परफेक्ट में बदलता है, और पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट ऐसा वाला क्वेश्चन एग्जाम में इस बार के प्री एग्जाम में आया है, ठीक है, इस बार के प्री एग्जाम में आया है और हमने क्लास में ऑलरेडी कर लिया था।
पास्ट परफेक्ट भी तो मैम पास्ट परफेक्ट ही रह जाता है। Direct से इनडायरेक्ट बनाते समय प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदलता है और पास्ट परफेक्ट तो पास्ट परफेक्ट ही रह, रह जाता है। और सिंपल पास्ट सिंपल पास्ट भी तो पास्ट परफेक्ट में ही बदलता है। ये तो आपने पढ़ रखा है, यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है। <clears throat> कंफ्यूजन हो सकता है कि प्रेजेंट परफेक्ट भी तो पास्ट परफेक्ट में, पास्ट परफेक्ट भी तो पास्ट परफेक्ट और सिंपल पास्ट भी तो पास्ट परफेक्ट। अगर हमारा क्वेश्चन इनडायरेक्ट में आया है, अगर हमारा क्वेश्चन पास्ट परफेक्ट में आया है, ठीक है, तो direct में किसको चुनेंगे? पास्ट परफेक्ट में आया है तो direct में सिंपल पास्ट वाला ऑप्शन चुनेंगे, पास्ट परफेक्ट वाला चुनेंगे या प्रेजेंट परफेक्ट वाला? क्योंकि सब तो उसी में बदल रहा है, सब तो उसी में बदलता है। आप देखो क्वेश्चन यहाँ पे देखो, the girl wondered where the sparrows had gone. ये हैड गॉन क्या है? ये हमारा direct indirect speech है। इनडायरेक्ट में ये पास्ट परफेक्ट है, पास्ट परफेक्ट है। और आपके दिमाग में आएगा अरे प्रेजेंट परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट भी तो पास्ट परफेक्ट में ही बदलता है, ठीक है। और ये है पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट भी तो पास्ट परफेक्ट में ही रहेगा और यहाँ भी तो प्रेजेंट परफेक्ट है तो ये भी तो पास्ट परफेक्ट में बदलता है। किसको चुनेंगे बताओ? ये तो हट गया। Oh the girl said oh where are the sparrows, ये तो परफेक्ट है ही नहीं, प्रेजेंट परफेक्ट रहेगा तभी तो पास्ट परफेक्ट में बदलेंगे, ये तो हट गया। The girl said oh where the sparrows have gone, पहला वाला ऑप्शन इसलिए छट गया क्योंकि देखो ये सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क है, इस सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क है और क्वेश्चन मार्क सेंटेंस में इन्वर्जन चाहिए ना, बट यहाँ तो नहीं हो रहा है। सब्जेक्ट के पहले वर्ब आना चाहिए बट यहाँ सब्जेक्ट के बाद आ रहा है। ये भी हट गया, पहला दो तो हट गया। अब आपके पास ये बचा द गर्ल सेड वो oh where had the sparrows gone, और the girl said oh where have the sparrows gone. हाँ तो मुझे बताओ कौन सा आंसर हो? <laughs> कुछ तो सी बोल रहे हैं। ऐसे केसेस में ना, ओह गर्ल आके बोली होगी कि ओ माय गॉड कहाँ चले गए स्पैरोज, कहाँ चले गए थे नहीं, ठीक है। गर्ल ने आके वहां पे बोला, मतलब स्पैरोज अभी अभी गए हैं, एक्सक्लेमेटरी ऑप्शन डी है। ओके, जब भी प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट का हम यूज कब करते हैं ना, जब दो दो घटना एक साथ जुड़ा हुआ है, बट ऐसा यहाँ कुछ नहीं है। स्पैरोज कहाँ चले गए, गर्ल्स ने पूछा, गर्ल ने पूछा, ये वाला ऑप्शन, ये प्रेजेंट, प्रेजेंट परफेक्ट रखना, और प्रेजेंट परफेक्ट ही पास्ट परफेक्ट में बदलता है, बट ये तो पास्ट परफेक्ट है, पास्ट परफेक्ट तो सेम ही रह जाएगा, बट यहाँ पे बदलाव होगा क्योंकि चूंकि हमारा सेंटेंस पास में जा रहा है, हैव वाला होगा। It is a cold day today cried the boy, the boy was crying तो नहीं हो, क्राइड होगा।
The boy said that he had caught cold, उसको जुकाम लग गया है। The boy exclaimed that it was cold that day. <laughs> यहाँ पे it was cold today, that day में बदलेगा ना, ये हो। येस्टरडे कहाँ से लगा दी, नहीं हो। फ्लेड के साथ अवे नहीं लगता है। चलो करते हैं, ये हो गया। नेक्स्ट वाला। Oh how foolish I have been in money matters. Oh how foolish, मैं कितना बेवकूफ़, मनी पैसों के मामले में मैं कितना बेवकूफ़ हूँ। He con-, he exclaimed regretfully that he was very foolish in money matters. He expressed with regret. यहाँ पे exclaim किया ना, express मत डालना, express. He exclaimed regretfully that he was very foolish in money matters. He ex-, he confessed to himself that he is भी नहीं हो। और I have been, I have been present perfect है, present perfect क्या में बदलेगा? Past perfect, past perfect. He was, यहाँ पे, यहाँ पे is रहता ना तब हम was करते हैं, बट ये I have been present perfect है ना, past perfect में बदलेगा। Rob-, <coughs> Robin said, hooray, I have topped again. I have topped again. Robin explained, hooray, hooray मतलब joyfully बोला. I have topped. हाँ, Robin exclaimed joyfully that he had topped again. Exclaimed joyfully he had, he would have topped. He would have नहीं होगा, ये तो हट गया। That he had been topped, ये सेंटेंस को पैसिव कर दिया, हैड के बाद बीन लगा के वो खुद टॉप किया है ना, उसको किसी ने जाके करवाया नहीं, तो क्या होगा? Robin exclaimed joyfully that he had topped again. अरे ये तो दोनों ऑप्शन सेम दिख रहा है ना, दोनों ऑप्शन सेम दिख रहा है ना। Robin exclaimed joyfully that he had topped again, मेरे को तो सेम ही दिख रहा है, मतलब ऑप्शन कुछ गड़बड़ा, दोनों हो सकते, दोनों सेम दिख रहा है ना, सेम हो गया, सेम हो गया। हाँ मुझे लगा मुझे ही दिख रहा है। <laughs> और he said bravo, very good, very good वाला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऑसम वाला है। He said bravo, bravo मतलब शाबाश, यू हैव डन वेल। चलो इसका आंसर बताओ, सेम है, आंसर बताना है। क्या है उनको, कहाँ क्या क्या कर दिया मैंने, कहाँ चला गया। विकास को बुलाना एक बार, कहाँ कहाँ फाइल चला गया। एक मिनट, एक मिनट, आ गया, आ गया, कोई बात नहीं, आ गया, आ गया।
ठीक है।
हम्म, चलो बताओ।
हम लाइव जा रहे हो।
हम्म,
कर दिया है।
नहीं अभी भी चल रहा है वो मुझे,
लाइव जा रहा है अभी।
हाँ हाँ
अब बुलाया आपने मुझे।
चलो मेरे को बताओ। He said bravo, you have done well, you have done present perfect है तो पास्ट परफेक्ट में बदलेगा ना, ये तो प्रेजेंट परफेक्ट छोड़ दिया है, ये तो प्रेजेंट परफेक्ट छोड़ दिया है। चलो बताओ, जल्दी जल्दी करते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर दिया, आप डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए। He applauded him to say, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे टू से और यहाँ पे सेइंग, देख लो। He applauded him applauding that, यहाँ तक तो सेम है। He had done well, he had done well, यहाँ पे इन्फिनेटिव लगाया है, इन्फिनेटिव है और यहाँ पे पार्टिसिपल लगाया। क्वेश्चन डी होगा, he applauded him to say, इस सेंटेंस का मीनिंग अलग जा रहा है। उसने उसकी तारीफ की ये बोलने के लिए, अभी बोला नहीं है। टू से, टू से मतलब कि ये बोलो कि तुमने अच्छा किया है, नहीं, उसने उसकी तारीफ की ये बोलते हुए, हिम को ये बोलते हुए कि तुमने बहुत अच्छा किया। डी होगा, डी। नेक्स्ट, हाँ अब आ जाओ ऑप्टेटिव। फाइनली अब हमारा फाइनल ख़त्म होगा, ठीक है, फाइनली अब हमारा ये चैप्टर ख़त्म होगा, ठीक है। अब आ जाओ ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, फटाफट इसको कर लेते हैं, ठीक है। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस किसको बोलते हैं? ऑप्टेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं ना जहाँ पे आप सामने वाले को विशेस दे रहे हो। विश तो आप छोटों को भी कर सकते हो, बड़े बड़े को भी कर सकते हो। ब्लेसिंग्स अक्सर आपको बड़े ही देते हैं, जहाँ पे ब्लेसिंग्स है, जहाँ पे प्रेयर्स है, ऐसे वाले सेंटेंसेस ऑप्टेटिव होते हैं, ऑप्टेटिव होते हैं। ये बोलते हुए कि ना तुमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, ये बोलते हुए। जैसे ऑप्टेटिव सेंटेंस में से शुरू होता है, जैसे मैंने लिखा ही सेड, यहाँ पे लिख रही हूँ, he said may you live, may you live long, आप लंबे समय तक रहो। तो he said may you live long, लंबे समय तक रहो। तो आप यहाँ पे ना सेड की जगह विश्ड भी लगा सकते हो, ही विश्ड या ही ब्लेस्ड, ब्लेस्ड भी लगा सकते हो, या प्रेड भी लगा सकते हो, कुछ भी। ही विश्ड, यहाँ पे दैट लगाओगे, दैट, दैट लगता है। और यू कौन सा पर्सन है, you second person है, second person according to object, object कुछ भी नहीं है, आई को मान लो, आई मे को क्या बना दोगे, might, I might live long. ये सब में ना थ्योरी से ज़्यादा आपको सेंटेंस के प्रैक्टिस से समझ में आएगा। ओके, ये सब में बहुत ज़्यादा थ्योरी वाला नोट्स बनाना नहीं है, आपको सेंटेंस से समझ में आएगा। ही माइट लिव लॉन्ग, हाँ अक्सर मे से शुरू होता है, कभी कभी ना कभी कभी मे नहीं रहता है, एक मिनट, कभी कभी मे नहीं रहता है। जैसे मैंने लिखा he said, he said long, वहाँ पे तो may you live long, may you achieve great success, तो वहाँ तो आप मे लगा रहे हो, लेकिन मैंने लिखा लॉन्ग लिव देयर फ्रेंडशिप, तो यहाँ पे तो मे वर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे तो वो दुआ कर रहे हैं ना, वो विश कर रहे हैं। मे नहीं है तो अपने से लगाओगे, मे नहीं है ना तो अपने से लगाओगे। ही विश्ड, He wished that their friendship लगा दो, देयर फ्रेंडशिप। अब तो यहाँ पे मे नहीं है, बाकी सेंटेंस में तो मे लगा था तो आपने माइट लगाया था, लेकिन यहाँ मे नहीं भी है ना, लेकिन विशेष और ब्लेसिंग वाला ही जा रहा है ना, तो आप अपने से लगा लोगे, their friendship might live long. ठीक है, अब इसके क्वेश्चंस करके ख़त्म करते हैं। सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी कर दीजिए। एनर्जी लेवल ना आपके टीचर की भी कम हो रही है, आपकी एनर्जी लेवल, आपकी जितनी मेरी एनर्जी लेवल कम होगी ना उतना ये बैच धीरे धीरे जाएगा। अरे समुद्र मंथन बैच को वन मंथ सब्सक्रिप्शन ऑन कर दीजिए। हर्ष, अगर मैं कर सकती ना कर देती, अनअकैडमी में मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मैं अपने से सब्सक्रिप्शन कहाँ से ऑन कर दूंगी, मेरा ऐप थोड़ी है वो, ओके, मेरा थोड़ी है। होता क्या है ना कि जब एनर्जी लेवल कम हो जाती है टीचर भी अपना धीरे धीरे पढ़ाने लगते हैं, बच्चों की एनर्जी जब कम होती है। तो सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी कर देना। आप, आप इतना तो आप मुझ पे यूट्यूब पे भरोसा कर सकते हो ना, इतना दिन से आप लोग मेरे से पढ़ रहे हो, तो मैं वो टीचर हूँ ही नहीं ना जो सिर्फ व्यूज़ के लिए आज एक टॉपिक, अरे फ्रेजल वर्ब का ना पहला दिन बहुत व्यूज़ आया, पहला दिन बहुत व्यूज़ आया, पहला दिन बच्चे जोश में आते हैं तो एक दिन फ्रेजल वर्ब पढ़ाया, दूसरा दिन बच्चे कम हो जाते हैं ना तो फ्रेजल वर्ब बंद करो, फ्रेजल वर्ब बंद करो, फिर किसी दिन दूसरा टॉपिक ले आओ। किसी भी टॉपिक का ना पहला एक दो दिन बहुत बहुत व्यूज़ आते हैं, तो पहला फिर ये पढ़ा दिया, फिर ये पढ़ाओ, फिर वोकैब पे आ जाओ, फिर ये पढ़ाओ। इससे क्या होता है ना, खिचड़ी हो जाती है बच्चों को। मतलब ये it's not a proper way of teaching. अगर पढ़ाना है तो पूरे अच्छे से पढ़ाओ डिटेल में, वरना मत पढ़ाओ, नहीं तो कहीं ना कहीं बच्चे ना भटक जाते हैं और उनका टाइम वेस्ट भी हो जाता है, उनका कुछ इंप्रूवमेंट नहीं होता। इसलिए जो स्टार्ट करना है उसको फाइनली एंड करना है। आपने खुद देखा होगा ए टू जेड बैच कितना लेंदी बैच है। ए टू जेड में ना पेशेंस की मेरी टेस्ट हो गई थी, ठीक है। ए टू जेड में ट्वेंटी सिक्स लेटर्स के वर्ड है, ट्वेंटी सिक्स लेटर्स है, और उसी में हम लोगों ने हर का पचास पचास किया है। तो ये जो यूट्यूब चैनल है English with Rani Ma'am, ये और मैं तो कोई यूट्यूबर तो हूँ नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ एक टीचर हूँ, और मेरा मेन इंटेंशन, सोल इंटेंशन है आप लोगों का सिलेक्शन। तो मेरा आपके सिलेक्शन से मुझे अपना रिवॉर्ड मिल जाएगा, और सिलेक्शन देने के लिए ना यूट्यूब पे जो स्टार्ट किया है वो तो पढ़ाना होगा, वो पढ़ाना होगा, नहीं तो बच्चों का नहीं होगा सिलेक्शन। जो स्टार्ट किया है वो पढ़ाना है, ठीक है। तो ख़त्म करेंगे, भले थोड़ा सा टाइम लग जाए, भले थोड़ा सा टाइम लग जाए, बट वो एंड हो जाएगा। ये बैच जब एंड हो जाएगा तो मेरे अंदर एक कॉम्प्लेसेंसी रहेगी ना, self satisfaction. A to Z batch finally मैंने grammar पढ़ा दिया, मैंने कोई भेदभाव नहीं किया है अपने स्टूडेंट्स के साथ। तो देख लीजिएगा, बाद में भी देखना है देख लीजिएगा। बार बार टॉपिक्स आप दे, आपने देखा होगा बार बार मैं टॉपिक्स को फ्लक्चुएट नहीं करती हूँ। फ्लक्चुएट करना मतलब व्यूज़ बढ़ाना, वो हमें नहीं करना है। हम लोग का चैनल ग्रो, हम लोग का चैनल जो वन मिलियन हुआ है जस्ट बिकॉज ऑफ स्टूडेंट्स ने सिलेक्शन दिया है और कंटेंट की वजह से। My mother said to me, wish you a happy and prosperous life.
यूसी लाइफ में बैच शुरू हो जाएगा, जिस दिन अन अकेडमी छोड़ दिया यूसी लाइफ पे बैच शुरू हो जाएगा। इसलिए ना मत बोलना कि मैम यूसी लाइफ पे बैच शुरू कर दो। अन अकेडमी छोड़ दिया यूसी लाइफ एक्टिव हो जाएगा। अब आप बोलोगे मैम छोड़ दो अन अकेडमी। मेक का पीडीएफ नहीं दिया है ना, मैं अपने टीम को बोलूँगी, रुको रुको आपके सामने बोलती हूँ। विकास, मेक वाला फ्रेजल वर्ब का पीडीएफ डाल देना। बोल दिया, बोल दिया, आपके सामने बोल दिया, भूल गए थे। My mother said to me, wish you a happy and prosperous life. My mother told me that I should, told नहीं किया, मदर ने विश किया ना। My mother wish that I should be living, living तो होगा नहीं, लिव होगा, इंजॉय करो। <laughs> My mother wish me a happy and prosperous life, enjoy नहीं करो। बोल दिया मैंने, बोल दिया। हर दिन मैं बोलती हूँ ना अपनी टीम को कि आज मैं ना जल्दी ख़त्म करूँगी, वो बोलते हैं मैम ऐसे ही बोलते रहते हो, आपको तो जब आना होगा टाइम से तभी ख़त्म करोगे। I said, very good question, I said goodbye my beloved friends. अपने बिलवेड फ्रेंड्स को उसने गुड बाय किया। अच्छा क्वेश्चन है। नहीं नहीं, मेक का पीडीएफ वो, वो अभी डाल दे रहे, बोल रहे हैं अभी तुरंत टेलीग्राम पे डाल देंगे। कमेंट बॉक्स में ऊपर टेलीग्राम का लिंक पिन किया हुआ है, जुड़ जाना। क्या बात है, इतना टाइम लग रहा है। हमारे इंडिया से बाहर भी जो बच्चे इस चैनल को देखते हैं वो भी लाइक कर देंगे। आपको याद होगा जब मैंने, अच्छा मैंने एक छोटा सा, आप स्टूडेंट को ना पढ़ने का मन नहीं होता, टीचर को ज़बरदस्ती पढ़ाना रहता है, तो मैंने अपनी टीम को बोला ना ये वी वन और वी टू से बहुत एरर आता है, V one V two V three से बहुत एरर आता है, तो कभी-कभी लेंदी टॉपिक बच्चे नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो एक छोटा सा वीडियो बना दो V one V two V three का। मैंने फोर्टी फाइव या fifty V one V two जो एग्जाम्स में आता है वो मैंने अलग से एक वीडियो डाला है, ठीक है, आप उसको देख लेना, आप उसको देख लेना। कभी-कभी ना आप लोग को तो ज़बरदस्ती इंटरेस्ट में पढ़ाना होता है, वहाँ मैंने पढ़ाया है बिड। एक बिड का मतलब होता है बोली लगाना है, और बोली लगाने का तीनों फॉर्म सेम होता है, बिड बिड बिड। और एक बिड का मतलब है ऑर्डर करना या बाय के सेंस में। अ, एक बिड का मतलब बताया था ना बाय या ऑर्डर करने के सेंस में, तो उसका मैंने बेड बताया था या बिडन बताया। वी वन वी टू में पढ़ाया था, वी वन वी टू में पढ़ाया था। हाँ, ज़बरदस्ती पढ़ाना होता है आप लोग को, लेंदी लेंदी देख के मैम कुछ छोटा सा कर दो ना, जल्दी से याद हो जाए। तो यहाँ पे गुड बाय कर रहा है, बिडेड तो कोई वर्ड होता ही नहीं है, ठीक है, बिडेड कोई नहीं वर्ड होता, बिड का तीनों फॉर्म सेम होता है। अगर इसका बाय के सेंस में हो तो बिड होगा। तो चलो बताओ, I wished my beloved friends goodbye, yes bade वाला होगा यहाँ, bade, I bade my friends, यहाँ गुड बाय का सेंस है ना, ऑर्डर का सेंस है, गुड बाय गुड बाय। हाँ, इंस्टा पे भी देखते हो, इंस्टा पे भी मैं बोलती हूँ ना कि इनको इंस्टा पे उलझा दो। इंस्टा, मैं तो अपने इंस्टा हैंडल नहीं करती हूँ, ऑफिशियल टीम हैंडल करता है। इनको इंस्टा पे भी ना इतना उलझा दो कि ये पढ़ते रहें। वैसे मेरे इंस्टा पे आते भी नहीं होंगे, मैम आपके इंस्टा पे क्या रखा है, आपके इंस्टा पे ना कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है, सिर्फ नाउन प्रोनाउन वो क्या आप डाला है। बट कुछ बच्चे आते हैं तो इंस्टा पे भी वो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, कुछ आके पढ़ के ही जाते हैं। ओके।
पीडीएफ डल गई है ना, डाल दिया होगा, डाल दिया होगा, पीडीएफ आ गया है ना। <laughs> अच्छी बात है। May you live long and prosper, said the old lady to her son. अब आपके पास पीडीएफ आ गया, अब आपके मन की शांति हो गई है, अब आप अच्छे से रख देना पीडीएफ, अच्छे से सजा के रख देना, जब मन करे किसी दिन निकाल के पढ़ लीजिएगा। चलो, may you live long and prosper, लंबे समय तक रहो। और यहाँ इन्होंने क्या किया है ना, लिव वर्ब है, लिव वर्ब है, तो कोशिश करना है कि पार्ट ऑफ स्पीच ना बदले, कभी कभी बदल भी देते हैं, और प्रॉस्पर भी वर्ब है, बट यहाँ पे क्या किया है ना, इन्होंने लिव को लाइफ में बदल दिया है, नाउन में बदल दिया है। प्रॉस्पर वर्ब है, इसको प्रॉस्पेरिटी, इसको भी नाउन में बदल दिया, हट गया हट गया, ये माइट, ये आंसर। और यहाँ भी लाइफ और प्रॉप, कभी कभी पार्ट ऑफ स्पीच बदल भी देते हैं, बट बदलने की ज़रूरत नहीं है जब यहाँ पे वर्ब को वर्ब ही रखा है, ठीक है। Live long and prosper, see you. कुछ नहीं है ज़्यादा ना, पीडीएफ पीडीएफ के चक्कर में मत रहो, इंट्रीपिड सीकर सीकर, ये पीडीएफ बहुत लोग की लाइफ बर्बाद कर देता है। चुपचाप तुरंत पढ़ो और प्रैक्टिस करो। पीडीएफ देख देख के ना बहुत टेंशन होता है। Many many happy returns of your birthday, जल्दी जल्दी, many many happy returns of your birthday. We prayed, pray तो नहीं किया, हैप्पी बर्थडे प्रे नहीं करते, वी सेड नहीं, ग्रीट नहीं करते, we greet, we wished him many many happy returns of his birthday. ना ना, रिवीजन विजन नहीं है, दस बार एक ही चीज़ रिवीजन करो। The teacher said to Mahesh, congratulations, wish you success in life. The teacher wished congratulations, the teacher said congratulations, ये तो सेड नहीं हो। और कॉन्ग्रेचुलेशंस वर्ड को, जैसे कॉन्ग्रेचुलेशंस, ब्रावो, अल्लास, आ, आउच, ये सब वर्ड को ना हम यूज़ नहीं करते हैं। ये सब वर्ड से सिर्फ हमें मूड पता चलता है किस सेंस में यूज़ कर, तो फिर से मत करना। चलो बताओ, the teacher said, said congratulations कहाँ से होगा? The teacher congratulated Mahesh and said wish नहीं होगा, एंड विश्ड हिम, कॉन्ग्रेचुलेट करके विश। अनअकैडमी का एक बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है, तो जो बच्चे एडमिशन्स लेना चाहते हैं वो फटाफट एडमिशन ले ले। कल लास्ट डे है, कल ट्वेंटी एट जनवरी है ना, तो कल ऑफर का लास्ट डे है। ये ट्वेंटी सिक्स जनवरी रिपब्लिक डे का ऑफर चल रहा था, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट अनअकैडमी पे चल रहा था। तो आपको क्या करना है, अनअकैडमी का ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और ये कोड यूज़ करना है, Rani ten, R A N I one zero code use करोगे तो कल तक के लिए ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है। ओके, अट्ठाईस जनवरी लास्ट है। और अभी मेरे तीन तीन बैचेस चल रहे हैं, मेंस का चल रहा है, समुद्र मंथन चल रहा है, प्री का भी बैच चल रहा है, फाउंडेशन बैच। तीनों बैच में अलग अलग एडमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अलग अलग एडमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एक ही फ़ी में आपको सारा मिल जाएगा। और सिर्फ इंग्लिश ही नहीं मिलेगा, इसमें मैथ्स, रीजनिंग, जीएस सब मिल जाएगा। इसी फीस में सिर्फ इंग्लिश का फीस नहीं है। कोई भी दिक्कत हो इस नंबर पे कॉल कर लेना।
और thanks to all my students जिसने बोला मैम हमें वन वर्ड का कंटेंट जो आपने दिया है ना बहुत पसंद आया है। वैसे ही अप्रिशिएट करते रहिए ताकि मैं और भी अच्छा अच्छा कंटेंट आपको देते रहूँ। हाँ, अब मुझे स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स का ये भी कहना था कि मैम आपने बहुत नॉमिनल फ़ीस पे बहुत सारा चीज़ हमें दे दिया है। नॉमिनल फ़ीस है ninety nine rupees, ninety nine rupees सब लोग अफोर्ड कर सकते हैं। एक दो दिन कोई बर्गर नहीं खाएगा, एक, एक दिन वैसे तो पिज्ज़ा नाइन्टी नाइन में आता भी नहीं है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। एक दो दिन बर्गर नहीं खाओगे ना तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ बच जाएगा आपका, ले सकते हो। तो अभी चार ई बुक्स लॉन्च हो गया, ठीक है। और ये ई बुक्स बच्चों ने वन वर्ड को खास करके बहुत पसंद किया है, वैसे इडियम्स वगैरह भी सब है ही। आ, चार ई बुक्स आपके पास पब्लिश हो गया है। एक टॉपिक वाइज एरर का है, ठीक है, टॉपिक वाइज एरर का ई बुक है। अकेला वन वर्ड का लेना है तो थर्टी वन रुपीज़, ठीक है, अकेला वन वर्ड का थर्टी वन, अकेला इडियम का थर्टी वन और अकेला वन वर्ड का, अकेला फिक्स प्रेपोजिशन का ट्वेंटी वन, ठीक है, अगर अकेला अकेला लेना। लेकिन मैं चाहूँगी कि आप कॉम्बो में लो ताकि आपके पास बहुत ज़्यादा कंटेंट आ जाए। टॉपिक वाइज एरर का, इडियम्स का, वन वर्ड का और फिक्स प्रेपोजिशन पूरा केवल ओनली रुपीज़ नाइन्टी नाइन में, ठीक है। थ्री डिजिट्स भी नहीं है। <laughs> टू फिफ्टी का के एफ सी का बर्गर आता है, लोकल बर्गर खा लेंगे नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, ठीक है। तो ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ क्या है, लेकिन जब ये पढ़ना शुरू करोगे ना, क्योंकि बच्चे हमें खुद बोल रहे हैं कि मैम इतना आ, आपने वही इडियम्स दिया है ना जो जनरली एग्जाम्स में आते हैं, और अब हम जब मॉक बना रहे हैं ना तो सारे इडियम्स हमारे सही हो जा रहे हैं। वन वर्ड, वन वर्ड तो खैर अभी तुरंत दिया ही है, खास करके इडियम्स के लिए बोल रहे हैं, ये तो अभी तुरंत हुआ है, तो ये नहीं बोलूँगी कि सब वन वर्ड मैच हो जा रहा है, मतलब वन मॉक में आ जा रहा है, और ये सब सब मैम अब बन जा रहा है। जनरली हमारा ये रॉन्ग होता है, तो बहुत नॉमिनल फीस में है, ओके, बहुत नॉमिनल फीस में है। आ, ये, ये बुक आप हमारे यूसी लाइव ऐप से ले सकते हैं। आपको क्या करना है ना, इसलिए मैं बार बार बोल रही हूँ कि यूसी लाइव ऐप को डाउनलोड कर लो, गूगल प्ले स्टोर पे जाओ, ये मेरा ऐप है यूसी लाइव ऐप, यहाँ से आप ई बुक को परचेज कर लेना, ठीक है। यहाँ से आप आराम से परचेज कर सकते हो। अगर कोई दिक्कत हो तो नंबर मैं आपको प्रोवाइड कर देती हूँ। और यूसी लाइव ऐप पे ना मैं पीडीएफ्स वगैरह भी अब जो भी यूट्यूब पे पढ़ाऊंगी, टेलीग्राम पे भी डाल दूंगी, यूसी लाइव पे भी डाल दूंगी। कई, कई बार बच्चे टेलीग्राम से नहीं जुड़ पा रहे हैं, वैसे टेलीग्राम का लिंक मैंने डाल दिया है। अगर ई बुक खरीदने में कुछ भी दिक्कत होती है, आप एक बार पढ़ोगे ना और फिर मॉक्स बनाओगे, जहाँ भी आप मॉक्स बनाओगे आप देखोगे कि आपका सब इडियम्स मैच करेगा। मैंने एग्जाम में आए हुए कुछ नहीं भी आए हटके, जो NDA CDS में जो हटके आता है वो सब सब डाल दिया है इसमें, ओके। तो आपको कहीं से दिक्कत नहीं होने वाली। ई बुक खरीदने में कोई भी दिक्कत हो रही है, ये नंबर पे बात कर लेना, double nine five eight three five eight three. ये थोड़ा बिजी रहता है, एक दो बार कॉल करना, मैसेज ड्रॉप करना, वो आपको हेल्प कर देंगे, ठीक है।
आ, ये सब है। <laughs> गलत जगह पे पेमेंट क्यों होगा? अरे गलत जगह पे पेमेंट क्यों हो जाएगा? <laughs> मतलब नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लिए इतना ज़्यादा डरे हुए हो। यहाँ लोगों के, मैं समझ सकती हूँ कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ का भी बहुत महत्व है, लेकिन नहीं होगा। आप इस नंबर पे कॉल कर लेना, गलत जगह पे नहीं होगा, नहीं होगा। <laughs> ये आपको हेल्प करेंगे, एक दो बार कॉल कर लेना, नहीं उठे मैसेज ड्रॉप कर देना, <laughs> गलत जगह पे तो नहीं हो जाएगा। अब बात आती है अनअकैडमी का, तो रिपब्लिक डे बता ही दिया, बीस परसेंट ऑफर चल रहा है कल तक के लिए, ले लीजिएगा एडमिशन। और ये हमारे एम टी एस का बैच है, और अनअकैडमी पे एडमिशन लेने के लिए ना एक बार उस नंबर पे कॉल ज़रूर कर लीजिएगा, वो सही नंबर है, ठीक है, सही नंबर है, आप वहीं पे कॉल करिएगा, क्योंकि कुछ बैचेस में बच्चे एडमिशन ले ले रहे हैं जहाँ मैं नहीं हूँ, यहाँ पे मैं बिल्कुल नहीं हूँ, यहाँ पे भी मैं बिल्कुल नहीं हूँ, सिलेक्शन का संकल्प बैच में भी नहीं हूँ, और मैं SSC नॉन टेक्निकल कैटेगरी में हूँ, ठीक है, SSC नॉन टेक्निकल कैटेगरी में मैं मिल जाऊँगी, मेरे तीन साल के सारे बैचेस मिल जाएंगे, प्रैक्टिस, वोकैब, इडियम्स, फ्रेजेस, मतलब बहुत ज़्यादा बैच है, आपको कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बैच उठा उठा के प्रैक्टिस कर लेना। और यहाँ पे आपको one stop solution for your preparation है अनअकैडमी, आपको नोट्स भी मिलेगा SSC का, नोट्स कहाँ कैसे कहाँ पे मिलेगा वो सब बता देंगे, एक कॉम्पिटिटर देंगे, वहाँ उसके साथ कॉम्पीट करना, क्विज खेलना, आज का डाउट फीचर भी है, डाउट भेजना, ठीक है, मिल जाएगा। फ्रेजल वर्ब डालूंगी सिद्धार्थ, फ्रेजल वर्ब भी ई बुक बनेगा इधर, फ्रेजल वर्ब पहले ख़त्म कर लो ना, पहले ख़त्म कर लेते, ठीक है। तो चलो थैंक यू एवरीवन, अब क्लास को एंड किया जाता है। कल, कल मैं नहीं ले पाऊंगी ना, क्योंकि कल मेरी ग्यारह बजे से भी क्लास होती है, अनअकैडमी का स्पेशल क्लास ग्यारह बजे से है, इसीलिए मैं सैटरडे को यूट्यूब नहीं रखती हूँ, ठीक है। कल आ जाइएगा, मैं लिंक शेयर कर दूंगी। कल का क्लास बहुत अच्छा होने वाला है। सारे आपको जिस बच्चों को पैसेज, क्लोज टेस्ट, PQRS में दिक्कत होती है, आप सैटरडे संडे आके तो देखिए, हर सैटरडे संडे आके आप देखते रहिए, आपका हो जाएगा। सब लोग बोलो मैम को प्रैक्टिस बैच लाने के लिए, मैम को बोलने की ज़रूरत नहीं है, आपको कब कब क्या चीज़ की ज़रूरत है ना, आपका बिना बोले मैं करवा दूंगी, आपको टेंशन नहीं लेना है, ओके, सबको बोलने की ज़रूरत ही नहीं है।